सुरेन्द्र मोहन पाठक हजार हाथ, विमल उनतीस। पार्ट दो। आगे बढ़ो। पुलिस इस बाबत अभी कोई सुराग नहीं पा सकी है। है कि वो उस बनती इमारत की तेरहवीं मंजिल पर क्या कर रहा था। कातिल उसके साथ ही वहां पहुंचा कोई शख्स था या बाद में आया था। कत्ल की कोई वजह भी अभी तक वो नहीं सोच पाए हैं। आगे। कल पुलिस को गुमनाम टिप मिली थी कि कश्मीर गेट हसन मंजिल के पोर्शन नंबर सात में रहता काशीनाथ नाम का कोई शख्स जो कि मकतूल का दोस्त था कत्ल के केस पर काफी रोशनी डाल सकता था। पुलिस शाम को ही उस पर चढ़ दौड़ी थी। पहाड़गंज थाने का सब इंस्पेक्टर जनकराज जो कि मेरा दोस्त है, वो मेरे ही बैच का था। हम दोनों पुलिस में इकट्ठे भर्ती हुए थे। कल आधी रात के बाद काशीनाथ के यहाँ पहुंचा था। बाजरिया काशीनाथ, लाश की शनाख्त हो चुकी है और काशीनाथ फोकस में आ चुका है। वो कैसे? उसके घर में जनकराज को कोई क्लू मिला था जो कि काशीनाथ की तरफ उंगली उठाता था। वो क्लू क्या है वो मैं अभी नहीं जान पाया क्योंकि आज सुबह जनकराज से मेरी बात नहीं हो सकी। सुबह सवेरे ही वो न अपने घर पर था और न थाने में। वैसे थाने से मुझे ये खबर लगी है कि काशीनाथ की बाकी की पिछली रात थाने में गुजरी थी। क्यों? जनकराज उसके घर की तलाशी लेना चाहता था जो कि काशीनाथ को सर्च वारंट के बिना मंजूर नहीं थी। सर्च वारंट जारी कराने की कोशिश हो रही है। उस दौरान काशीनाथ अपने घर में भांजी न मार सके, कोई चीज इधर से उधर न कर सके, इसलिए उसे जबरन थाने बिठाया गया है। और लाश का पोस्टमार्टम हो गया है। अड़तीस कैलिबर की एक गोली सीधी उसके दिल से गुजरी बताई जाती है, जो कि उसकी तत्काल मृत्यु की वजह बनी थी। इतनी तत्काल मृत्यु की वजह बनी थी कि पोस्टमार्टम वाला डॉक्टर कहता है कि वो धराशायी होने से पहले ही मर चुका होगा, यानी कि वो फर्श पर जैसा गिरा होगा वैसा ही पड़ा रहा होगा, गिरने के बाद कोई हिलडुल संभव नहीं रही होगी। जी हाँ। और पोस्टमार्टम के जरिए कत्ल का जो वक्त निर्धारित हुआ है वो साढ़े आठ से साढ़े दस के बीच का है। लेकिन एक खास जानकारी के आधार पर डॉक्टर ने कत्ल के वक्त को साढ़े नौ बजे पर पिनपॉइंट किया है।
यानी कि कत्ल ठीक साढ़े नौ बजे हुआ था। पाँच मिनट इधर या उधर, इससे ज्यादा नहीं। ऐसा कैसे हुआ? ये पक्की जानकारी हासिल हुई होने की वजह से हुआ कि मरने से पहले मरने वाले ने अपना आखिरी भोजन शाम साढ़े सात बजे के करीब खाया था। इस बात का चश्मदीद गवाह पुलिस को उपलब्ध है। वो कौन हुआ? खुद काशीनाथ। उसने इस बात की तस्दीक की है कि लगभग साढ़े सात बजे युवराज होटल का एक वेटर उसके सामने पंत के लिए खाना तंदूरी चिकन, मटर पनीर, नान लाया था, जिसमें से चिकन की एक बोटी उसने भी खाई थी। पोस्टमार्टम के दौरान मकतूल के पेट में चिकन और मटर के जो अवशेष पाए गए थे, उनसे ही यह नतीजा निकाला गया है कि वो सब खाने के दो घंटे बाद पंत की मौत हुई थी। काशीनाथ अपने बारे में क्या कहता है? वो कहता है कि कत्ल से उसका कोई लेना देना नहीं। उसके बयान के मुताबिक वो सात पैंतीस पर पंत से अलग हुआ था, जबकि वो खाना खाकर सो जाने की तैयारी में था। सोना कैंसल करके वो शख्स कत्ल होने के लिए झंडेवालान कैसे पहुंच गया, इस बाबत उसे न कोई जानकारी है और न वो कोई अंदाजा पेश कर सकता है। हूँ। बकौल काशीनाथ, कश्मीरी गेट से एक टैक्सी पर सवार होकर वो निजामुद्दीन पहुंचा था, जहां की आठ से लेकर दस बजे तक वो अपने एक फ्रेंड के साथ था। ठीक पौने ग्यारह बजे वो वापस अपनी चाल में लौट आया था, जहां कि वो तत्काल बिस्तर के हवाले हो गया था और आधी रात के बाद किसी वक्त पुलिस के जगाए ही उठा था। इस लिहाज से वो तो कातिल नहीं हो सकता। अभी आठ से दस वाली उसकी एलीबाई की पड़ताल नहीं हुई है। इसलिए नहीं हुई है क्योंकि वो अपने फ्रेंड का नाम पता नहीं बताता। लेकिन अंत पंत तो उसे फ्रेंड का नाम बीच में लाना ही पड़ेगा, वरना वो अपने आप को कभी गुनाह साबित नहीं कर पाएगा। मुझे उससे हमदर्दी है क्योंकि बेगुनाह तो वो अपने आप को कैसे भी साबित नहीं कर पाएगा। जी। मर्डर वेपन बरामद हुआ? नहीं। सूरज निकलने के बाद पुलिस ने मौका वारदात को फिर टटोला था, लेकिन वहां से 38 कैलिबर की गोली चलाने वाली कोई गन बरामद नहीं हुई थी। वो तो जरूर बरामद होनी चाहिए।
पुलिस का ख्याल है कि कत्ल के बाद कातिल आलाइकल अपने साथ ले गया था। हो सकता है वो काशीनाथ के घर से बरामद हो। नहीं हो सकता। वजह? कत्ल में इस्तेमाल हुई वो रिवाल्वर मौका वारदात पर ही है। आपको कैसे मालूम? मेरा मतलब है, वही होनी चाहिए। लेकिन पुलिस ने वहाँ की तलाशी ठीक से नहीं ली। एक खास जगह को नजरअंदाज कर दिया। कौन सी जगह? वहाँ इमारत के पहलू में खोद कर बनाया गया एक टेम्परेरी लेकिन बहुत बड़ा, बहुत गहरा चौबच्चा है, जो कि पानी स्टोर करने के काम आता है। बड़ी इमारतों के साइट पर पानी की किल्लत ऐसे ही दूर की जाती है कि एक चौबच्चा खोद लिया जाता है, जिसमें मोटर द्वारा जमीन से निकाला गया पानी हर वक्त भरा रहता है। बाद में तामीर मुकम्मल हो जाने के बाद उस चौबच्चे को भर दिया जाता है। ऐसा चौबच्चा वहाँ इरोज अपार्टमेंट वाले साइट पर भी है? हाँ, पानी से पूरा भरा हुआ। निरंतर सीमेंट और मिट्टी घुलती रहने से जिसका पानी गंदला हुआ हुआ है। पानी साफ न होने की वजह से उस गहरे चौबच्चे की तलहटी में नहीं झांका जा सकता। तुम अपने उस दोस्त सब इंस्पेक्टर को ये टिप दो कि शायद मर्डर वेपन उस चौबच्चे की तलहटी पर पड़ा हो। पड़ा है? मैंने कहा है शायद। शायद पड़ा हो। मुझे लगा कि आप निश्चित रूप से कह रहे हैं कि रिवाल्वर वही है। विमल ने घूर कर उसे देखा। लूथरा तत्काल बौखलाकर परे देखने लगा। मैं जनकराज को टिप कैसे दूंगा? फिर वो धीरे से बोला, मेरे से सवाल नहीं होगा कि मुझे ये बात कैसे सूझी थी? मुझे ये ही कैसे सूझा था कि मौका वारदात पर गंदले पानी का कोई चौबच्चा था। सोचो कोई तरकीब। इतने गुरु आदमी हो, इतने पहुंचे हुए सब इंस्पेक्टर रह चुके हो कि सोहल पर हाथ डालने में कामयाब हो गए थे। अब ये नन्ही सी तरकीब मुझे सिखानी पड़ेगी। मैं मैं कुछ करूंगा। शाबाश। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। दस बजे पुलिस के लावलश्कर के साथ और मायाराम के साथ जनकराज जब कश्मीरी गेट पहुंचा तो लूथरा वहां पहले मौजूद था। तुम? जनकराज उसे देखकर हैरानी से बोला, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
जो काम करने आए हो लूथरा मीठे स्वर में बोला, उससे निपट लो, फिर बताता हूँ। तुम तो ऐसे कह रहे हो जैसे तुम्हें मालूम था कि मैं यहाँ आने वाला हूँ। है तो यही बात। क्या किस्सा है? बोला न, फारिग हो लो, फिर बताता हूँ। जनकराज ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। फिर वो मायाराम की तरफ घूमा, खोलो। मायाराम ने अपने पोर्शन के दरवाजे पर लगा ताला खोला। उसके साथ पुलिसिए भीतर दाखिल हो गए। लूथरा दरवाजे पर ही ठिठका खड़ा रहा। सबसे पहले जनकराज जूतों की तरफ आकर्षित हुआ। ये जूते आपके हैं? वो बोला। जनाब मायाराम भुनभुनाया, मैंने कल रात ही आपको बताया था कि। जवाब दीजिए। हाँ, मेरे हैं। कल आप इन्हें पहने हुए थे? इसका भी जवाब मैं पहले आपको दे चुका हूँ। मेरे पास एक ही जोड़ी जूते हैं। यानी कि कल रात जब आप यहाँ से निकले थे तो आप जूते पहने हुए थे। जाहिर है। और आपका कहना है कि कहीं जाने या वहां से लौटे वक्त आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट से नहीं गुजरे थे? हाँ। जनकराज ने सावधानी से दोनों जूते उठाए और उन्हें उल्टा करके मायाराम के सामने किया। पॉन्ट। जरा जूते के तले पर गौर कीजिए। वो बोला, सोल पर भी और हील पर भी। क्या गौर करूं? इन पर सीमेंट की बारीक परत चढ़ी मालूम हो रही है। कुछ सुरमई सा लगा तो हुआ है, लेकिन ये सीमेंट है, मैं नहीं जानता। हम जानते हैं। ये सीमेंट है। तो क्या हुआ? जूतों पर चढ़ी सीमेंट की परत इस बात की चुगली करती है कि कल रात इन्हें पहने आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट से गुजरे थे। बिल्कुल नहीं। मैं तो आप झंडेवालान की उस बनती इमारत पर गए थे जहां की लाश पाई गई थी। आप मौका वारदात पर गए थे। क्या कह रहे हैं आप? मायाराम घबरा कर बोला। वरना आप बताइए कि ये सीमेंट की परत आपके जूतों पर कैसे चढ़ी, कहाँ से चढ़ी? वो तो किसी और जगह से। मायाराम एकाएक बोलता बोलता ठिठक गया। कहाँ से? जरा इन्हें सीधा कीजिए। क्या चाहते हैं?
बड़े व्यग्र भाव से मायाराम ने खुद सब इंस्पेक्टर के जूते थामे हाथ की कलाई को घुमाया। ये जूते मेरे नहीं हैं। तत्काल वो बोला। क्या? जनकराज अचकचा कर बोला। ये जूते मेरे नहीं हैं। तो ये पैंतरा सोचा है आपने इस इस फंदे से बच निकलने का? ये कोई पैंतरा नहीं है। ये हकीकत है कि ये जूते मेरे नहीं हैं। कल तो आपने पूरे विश्वास के साथ इन्हें अपने जूते या था। ये तक कहा था कि किसी और के जूतों का आपके घर में भला क्या काम? इंस्पेक्टर साहब, जूते क्योंकि मेरे घर में पड़े थे, मेरे जूतों जैसे थे, मेरे नाप के थे, इसलिए मैंने सहज ही सोच लिया था कि वो मेरे ही जूते थे। तब मैंने उन्हें इतने गौर से नहीं देखा था जितने से कि अब देख रहा हूँ। तब कोई वजह भी नहीं थी गौर से देखने की। इन्हें गौर से मैंने अभी देखा है तो मुझे पता चला है कि ये मेरे जूतों जैसे हैं, लेकिन मेरे जूते नहीं हैं। अभी क्यों गौर से देखा है? क्योंकि अब आप इन जूतों को मेरे खिलाफ सबूत तौर पर इस्तेमाल करने पर आमादा है। इसीलिए अब आपको ये झूठ बोलना सूझा है कि ये जूते आपके नहीं हैं। मैं ईश्वर की कसम खा कर कहता हूँ ये जूते मेरे नहीं हैं। तो आपके जूते कहाँ हैं? यहीं कहीं होंगे। खास जूतों की तलाश में दोनों कमरों की तलाशी ली गई। जूतों का कोई दूसरा जोड़ा कहीं से बरामद न हुआ। अब क्या कहते हैं आप? जनकराज उसे घूरता हुआ बोला। जरूर मेरे जूते वही शख्स ले गया था जिसने कि ये जूते यहाँ रखे थे। कौन शख्स? क्या पता कौन शख्स? कब किया होगा उसने ऐसा? क्या मतलब? आप कहते हैं कि आपके पास एक ही जोड़ी जूते हैं, जो कि जाहिर है कि पिछली रात यहाँ से निकलते वक्त आप पहने हुए होंगे। वो तो है। आपके पहने पहने तो कोई जूते तब्दील कर नहीं सकता। कैसे कर सकता है? वही तो मैं कह रहा हूँ। अब बताइए, यहाँ से निकलने और वापस लौटने के बीच आपने कहीं और जूते उतारे थे?
मायाराम ने तत्काल जवाब न दिया। जूते क्या निजामुद्दीन में उस सीमा नाम की कालगर्ल के साथ उसने तो तन के सारे कपड़े भी उतारे थे। अब क्या ये बात उसे पुलिस को बतानी चाहिए थी? नहीं, अभी नहीं। मैंने जूते कहीं उतारे थे, वो बोला, लेकिन वहां ये नहीं बदले जा सकते थे। क्यों? क्योंकि वापस पहनने के लिए जब जूते मेरे हाथ में आते तो मुझे जरूर एहसास होता कि वो मेरे जूते नहीं थे। ऐसा कोई एहसास मुझे नहीं हुआ था। इससे साबित होता है कि वहां मैंने अपने ही जूते उतारने के बाद वापस पहने थे। तो फिर जूतों की अदला बदली कब हुई? कहाँ हुई? जाहिर है कि यहाँ हुई। कब? मेरे सो जाने के बाद। आपके सो जाने के बाद कोई यहाँ घुसा और जूते तब्दील कर गया? हाँ। आप दरवाजे को भीतर से बंद करके नहीं सोते? बंद करके सोता हूँ, लेकिन हो सकता है कि पिछली रात मैं दरवाजा बंद करना भूल गया हूँ। ऐसा हुआ होता तो आधी रात के बाद जब हम यहाँ ये तो हमें दरवाजा खुला मिलता। ऐसा नहीं था। दरवाजा खटखटाने से पहले हमने उसे धकेल कर देखा था तो पाया था कि दरवाजा मजबूती से भीतर से बंद था। आपने भीतर से चिटकनी खोलकर दरवाजा खोला था और हमें भीतर दाखिल होने दिया था। चिटकनी सरकाए जाने की आवाज तक हमने बंद दरवाजे के पार खड़े खड़े सुनी थी। याद आया? मायाराम का सिर स्वयमेव सहमति में हिला। अब क्या कहते हैं आप? मैं क्या कहूँ? मायाराम असहाय भाव से बोला, जूते कब तब्दील हुए, कैसे तब्दील हुए, ये मैं नहीं जानता, लेकिन ये हकीकत है और इसे मेरे से बेहतर कोई नहीं जान सकता कि ये जूते मेरे नहीं हैं। ये मेरे जूतों जैसे हैं, उसी नाप के हैं, लेकिन मेरे नहीं हैं। बैसाखियों के बारे में क्या ख्याल है? ये तो आपकी है या इन्हें भी कोई तब्दील कर गया? बैसाखियां तो मेरी है। यूं आनन फानन जवाब न दीजिए, वरना आप फिर कहेंगे कि उन्हें आपने पहले ठीक से नहीं देखा था। बैसाखियां मेरी हैं। पास जाके अच्छी तरह से ठोक बजा के देखिए और फिर जवाब दीजिए। मायाराम ने करीब जाकर बैसाखियों का मुआयना किया और फिर बोला, मेरी है। कल रात यहाँ से आपकी गैरहाजिरी के वक्फे में ये आपके साथ थी? जाहिर है मैं इनका मोहताज हूँ, इनके बिना घर से नहीं निकल सकता।
जहाँ आप गए थे, जहाँ आपके पैरों में मौजूद आपके जूते गए थे, वहाँ ये भी गई होंगी? जाहिर है। आपकी जानकारी के लिए इनके तले की तरफ भी उसी सीमेंट की परत मौजूद है जो कि आपके जूतों पर चढ़ी हुई है। नहीं, मायाराम घबरा कर बोला। ये हकीकत है। आप कहना क्या चाहते हैं? कहना नहीं चाहता, पूछना चाहता हूँ। आप अब भी इस बात से इनकार करते हैं कि कल रात आपके पाव झंडेवालान के उस कंस्ट्रक्शन साइट पर पड़े थे जो कि मौका वारदात है, जहां कि आपके दोस्त हरिदत्त पंत की लाश पाई गई थी? हाँ, करता हूँ। सौ बार इनकार करता हूँ। हजार बार इनकार करता हूँ। आप एक आज़ाद मुल्क के आज़ाद शहरी हैं। आपके कहीं आने जाने पर कोई पाबंदी आयद नहीं होती। लिहाजा ये कबूल कर लेने में क्या हर्ज है कि आप झंडेवालान गए थे? कोई हर्ज नहीं है। तो फिर? मैं गया होता तो जरूर कबूल कर लेता। जब मैं गया ही नहीं तो कैसे कबूल कर लूं? फिर लगे पुराना राग अलापने, जनकराज चिढ़ कर बोला। मायाराम खामोश रहा। आप बात को समझने की कोशिश कीजिए। जनकराज फिर नर्म पड़ा और उसे समझता हुआ बोला, कत्ल करने वाला एक ही होता है, लेकिन शक के दायरे में एक से ज्यादा लोग भी आ जाते हैं। जो लोग शक के दायरे में आते हैं, उनका फर्ज बनता है कि वो अपनी पोजीशन साफ करें। जो ऐसा कर पाते हैं, उनकी तरफ से पुलिस की तवज्जो हट जाती है, जो नहीं कर पाते उनके लिए प्रॉब्लम बन जाती है। मौजूदा केस में आप दूसरी किस्म के लोगों में आते हैं। आप अपनी पोजीशन साफ नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए आपकी तरफ से हमारी तवज्जो नहीं हट सकती। आप आप मुझ पर कत्ल का इल्जाम लगा रहे हैं? अभी नहीं। अभी नहीं? सिर्फ इतने से ही आपको कातिल करार नहीं दिया जा सकता कि आप मौका वारदात पर मौजूद थे। मैं नहीं मौजूद था। सुनते रहिए, बीच में मत टोकिए। मैं आपके फायदे की बात कहने की कोशिश कर रहा हूँ। कहिए। मौका वारदात पर आपकी मौजूदगी कत्ल से पहले हो सकती है, कत्ल के दौरान हो सकती है, कत्ल के बाद हो सकती है। अगर आप कत्ल से पहले या कत्ल के बाद वहां गए थे तो आपकी कोई छोटी मोटी सफाई ही आपके शक से बरी करा सकती है। आप वहां कत्ल के दौरान मौजूद थे तो मामला गंभीर है। फिर तो हमें ये मानकर चलना होगा कि या तो आप ही कातिल हैं या फिर आप कत्ल के गवाह हैं।
अब बताइए कि आप कब वहां गए थे? कभी भी नहीं। मैं फिर फिर और फिर कहता हूं कि मैं यहां से निकलकर निजामुद्दीन जाने के अलावा और कहीं नहीं गया था। आप अपनी ये जिद नहीं छोड़ेंगे, जनकराज उखड़ कर बोला। ये जिद नहीं, हकीकत है। आप झंडेवालान नहीं गए थे तो इस बात का कोई माकूल जवाब दीजिए कि आपके जूतों को, आपकी बैसाखियों को सीमेंट की धूल कहाँ से लगी? कहीं से नहीं लगी। ये मुझे फंसाने के लिए मेरे साथ चली गई किसी की घिनौनी चाल है। किसकी? नाम लीजिए किसी ऐसे शख्स का। मायाराम खामोश हो गया। वो सोहल का नाम नहीं ले सकता था। सोहल का नाम लेने का मतलब ब्लैकमेल की कहानी को उजागर करना होता। फिर वो कत्ल के इल्जाम में तो फंसता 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 ब्लैकमेल के इल्जाम में हाथ के हाथ फंस जाता। किसी की चाल है, जनकराज गुर्राया, तो ये चाल उसने कैसे चली? मैं नहीं जानता। जान जाएंगे, जल्दी ही जान जाएंगे। अभी तो शुरुआत है, अभी आगे आगे देखिए क्या होता है। जनकराज ने आखिरी फिक्रा ऐसे ढंग से बोला था कि मायाराम का कलेजा लरज गया। फिर तलाशी का सिलसिला शुरू हुआ। दीवान के बक्से में से कैनवस का थैला बरामद हुआ। थैले में से ब्रीफकेस जैसा ट्रंक बरामद हुआ। ट्रंक में से नोट बरामद हुए जो कि गिने जाने पर सात लाख के पाए गए। मायाराम के छक्के छूट गए। उसका दिल तो नोटों की झलक मिलने से पहले ट्रंक देखकर ही अपनी जगह से उखड़ने लगा था। ये ट्रंक आपका है? जनकराज उसे घूरता हुआ बोला, इसमें मौजूद रकम आपकी है? नहीं। मायाराम बदहवास भाव से बोला। आप किसी की अमानत के तौर पर ये ट्रंक यहाँ रखे हुए हैं? नहीं। तो फिर ये यहाँ क्या कर रहा है? मुझे नहीं मालूम। अब आप कहेंगे कि ये भी आपको फंसाने के लिए आपके साथ चली गई किसी की घिनौनी चाल है। मेरा इस ट्रक से कोई वास्ता नहीं। मैं नहीं जानता कि ये यहाँ कैसे पहुंचा। आप नहीं जानते तो कौन जानता है? मायाराम से जवाब देते न बना। जनक एकाएक लूथरा दबे स्वर में बोला। जनकराज ने उसकी तरफ निगाह उठाई। क्या है? वो उखड़े स्वर में बोला। इधर आओ। क्यों? आओ तो। चेहरे पर अनिच्छा के भाव लिए जनकराज लूथरा के करीब पहुंचा। तुमने इस ट्रंक को नहीं पहचाना? लूथरा फुसफुसाया।
नहीं तो। जनकराज बोला, कोई खासियत है इसमें? बहुत बड़ी खासियत है। क्या? ये वही ट्रंक है जो कि सुमन वर्मा नाम की एक लड़की अशरफ नाम के एक टैक्सी ड्राइवर की टैक्सी से भूल गई थी, जिसे कि ड्राइवर ने पूरी ईमानदारी से थाने में जमा करा दिया था। ट्रंक की सुपुर्दगी की खबर भी अखबारों में छपी थी और तब खबर के साथ इस ट्रंक की फोटो भी छपी थी। अच्छा, हाँ, शायद ये कोई मिलता जुलता ट्रंक हो। हो सकता है, लेकिन इतना बड़ा संयोग नहीं हो सकता कि दोनों ट्रंकों में एन सात लाख रुपए की ही रकम हो। हूँ। ये आदमी नहीं बताएगा कि ये ट्रंक इसके पास कैसे पहुंच गया, लेकिन इस बात को दूसरे सिरे से भी पकड़ा जा सकता है। दूसरा सिरा? सुमन वर्मा, जो कि गुमशुदा ट्रंक को अपना बताकर कनाट प्लेस थाने से ले गई थी। सुपुर्दगी की रपट में उसका नाम पता सब दर्ज होगा। तुम्हें सुमन वर्मा से पूछना चाहिए कि जो ट्रंक उसके थाने से क्लेम किया था वो अब कहाँ था। जनकराज का सिर सहमति में हिला। एक बात और, लूथरा पूर्ववत दबे स्वर में बोला। वो भी बोलो। अखबार में छपा है कि कत्ल के वक्त को साढ़े नौ पर इस शख्स की गवाही के आधार पर पिनपॉइंट किया गया है। इस आदमी के पास शाम आठ से दस बजे के टाइम की बड़ी पुख्ता एलिबाई मौजूद मालूम होती है। अगर ये आठ से दस तक निजामुद्दीन में अपनी उपस्थिति स्थापित कर सकता है तो फिर साढ़े नौ बजे झंडेवालान में इसने कत्ल किया नहीं हो सकता। तुम कहना क्या चाहते हो? ये कहता है कि मरने वाले ने, हरिदत्त पंत ने, अपना शाम का खाना साढ़े सात बजे खाया था। जनक, क्या सबूत है इस बात का? खाने वाला तो मर गया। अब इस बाबत ये कुछ भी कहें, तुम आंख बंद करके मान लोगे? जनकराज मुंह से कुछ न बोला, लेकिन उसका चेहरा और गंभीर हो गया। तुम्हें उस होटल से इस बाबत पूछताछ करनी चाहिए जहां से मकतूल ने खाना मंगवाया था। युवराज होटल से मंगवाया था। जनकराज ने तत्काल एक हवलदार को अपने करीब बुलाया और उसे आवश्यक निर्देश देकर युवराज होटल दौड़ाया। अब फिर वो फिर लूथरा की तरफ आकर्षित हुआ, तुम बोलो कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? रिजक कमाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या? नौकरी तो मेरी छूट गई। अब कुछ तो मैंने करना था, इसलिए मैंने वो काम पकड़ा जिसमें मेरा पुलिस की नौकरी का तजुर्बा काम आ सकता था। क्या काम पकड़ा?
मैंने प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन का काम पकड़ा है। दिल्ली शहर में आए दिन कत्ल होते हैं। उनमें से कई ऐसे होते हैं जिन पर पड़ा रहस्य का पर्दा आसानी से नहीं उठता या फिर उठता ही नहीं। ऐसे केसों की मैं अपनी प्राइवेट तफ्तीश करता हूँ और फिर तफ्तीश का नतीजा अखबार वालों को बेचता हूँ। ऐसी एक्सक्लूसिव इन्वेस्टिगेशन की अखबार वाले बड़ी अच्छी पेमेंट करते हैं। कमाल है, ये तो बड़ा अनोखा धंधा पकड़ा तुमने। पापी पेट की खातिर, पेट की खातिर कुछ भी करना पड़ता है। मुझे नहीं मालूम था कि तो तुम इस मर्डर केस में भी दिलचस्पी ले रहे हो। खामोशी से, बिना पुलिस की कोई लाइन क्रॉस किए। अब तक कोई खास बात जानी? जानी तो सही एक खास बात। क्या? मौका वारदात से मर्डर वेपन बरामद नहीं हुआ है। वो रिवाल्वर बरामद नहीं हुई है जिससे कि कत्ल हुआ था। मैंने खुद उसकी तलाश में तेरहवीं मंजिल के सारे फ्लोर को खंगाला था। वो वहां नहीं थी। वो वहां से नीचे आ गिरी हो सकती है। किसी फ्लोर पर अभी दीवारें वगैरह तो बनी नहीं है, इसलिए इतनी अक्ल मेरे में है। ये बात मुझे सूझी थी कि रिवाल्वर कातिल के हाथ से निकलकर फर्श पर से छिटक कर तेरह मंजिल नीचे कहीं जा गिरी हो सकती थी। मैंने नीचे मैदान में चारों तरफ उसकी तलाश करवाई थी। रिवाल्वर कहीं नहीं थी। मेरा तो ख्याल है कि कत्ल के बाद रिवाल्वर को कातिल अपने साथ ले गया था। इमारत के एक पहलू में एक बहुत बड़ा पानी का चौबच्चा है। मुझे खबर है उसकी, लेकिन वो इमारत की बुनियाद के बहुत परे है। तेरहवीं मंजिल के फर्श से छिटक कर रिवाल्वर उस चौबच्चे में जाकर नहीं गिर सकती। अपने आप नहीं गिर सकती, लेकिन उसमें फेंकी तो जा सकती है। तेरहवीं मंजिल से या नीचे आकर। चौबच्चे के पास से गुजरते वक्त जनकराज सोचने लगा। कंस्ट्रक्शन का काम खत्म हो जाने पर वैसे चौबच्चा भर दिए जाते हैं, जमीन के हमवार कर दिए जाते हैं। कातिल ने ये सोचकर रिवाल्वर उसमें फेंकी हो सकती है कि वो हमेशा उसी में दफन पड़ी रह सकती थी। हूँ। तभी युवराज होटल रवाना हुआ हवलदार वापस लौटा। उसके साथ एक कोई बीस साल का लड़का था।
ये वो वेटर है, हवलदार बोला, जो कल शाम हरिदत्त पंत के लिए खाना लाया था। हूँ। जनकराज ने एक क्षण घूर कर लड़के को देखा और फिर सख्ती से बोला, क्या नाम तेरा? नंदू। लड़का दबे स्वर में बोला। कल शाम तूने होटल से हरिदत्त पंत के कमरे में खाना पहुंचाया था? हाँ साहब। कितने बजे? यही कोई साढ़े सात बजे। क्या मंगाया था पंत ने? तंदूरी चिकन, मटर पनीर, नान। उस वक्त पंत के पास कोई और भी मौजूद था? हाँ साहब, था। कौन? उसने मायाराम की तरफ इशारा कर दिया। पंत ने तेरे सामने खाना खाया था? नहीं साहब। तू खाना छोड़ के चला गया था? हाँ साहब। बाद में जब तू बर्तन उठाने आया था, उस वक्त पंत क्या कर रहा था? मैं बाद में आया ही नहीं था। बर्तन उठाने कोई और वेटर आया था? नहीं साहब। यानी कि बर्तन अभी भी वहीं पड़े हैं? नहीं साहब। क्या बता है? बर्तन वहां से उठाए भी नहीं, वो वहां पड़े भी नहीं, ये कैसे हो सकता है? साहब, बर्तन थे ही नहीं। क्या? पंत साहब के हुक्म पर मैं खाना कार्डबोर्ड के डिब्बे में पैक करा के लाया था। पैक करा के? हाँ साहब। वो क्या है कि पहले उन्होंने खाने का आर्डर दिया, फिर शायद उनका खाना खाने से मन हट गया, इसलिए उन्होंने होटल में कहलवा भेजा कि खाना पैक करा के लाया जाए। तब मैंने खुद चिकन, मटर पनीर और नान को अलग अलग थैलियों में बंद किया था। उन थैलियों को होटल के छपे हुए एक कार्डबोर्ड के डिब्बे में रखा था और डिब्बा पंत साहब के कमरे में पहुंचाया था। ये झूठ बोलता है। मायाराम एकाएक चिल्लाकर बोला, ये खाना ट्रे में लाया था। ये मेरे सामने खाना ट्रे में लाया था। इतनी सी बात पर मैं झूठ क्यों बोलूंगा साहब? नंदू बड़ी मासूमियत से बोला। ये खाना ट्रे में लाया था। मैंने खुद ट्रे में से उठाकर चिकन की एक बोटी खाई थी। अगर खाना डिब्बे में बंद होता तो मुझे क्यों कर मालूम होता कि भीतर क्या था? पंत साहब ने मेरे सामने आपके लिए डिब्बा खोला था और उसमें मौजूद चिकन आपको पेश किया था। तब थैली हाथ डालकर आपने चिकन की एक बोटी निकाली थी। तब पंत साहब ने डिब्बा वापस बंद कर लिया था। झूठ, बिल्कुल झूठ। मैंने ट्रे में से बोटी उठाई थी, खाना ट्रे में आया था। है?
खाना डिब्बे में बंद था। नंदू जिदभरे स्वर में बोला, अरे कमीने, क्यों इतनी सी बात के लिए झूठ बोलता? साहब देखिए, ये मुझे गली दे रहे हैं। भाग जा, जनकराज बोला। नंदू सरपट वहां से भगा। खाना पैक करने का मकसद ये भी हो सकता है, लूथरा धीरे से बोला कि उसको कहीं और जाकर उसे खाने का इरादा था। खाना उसने बाद में कभी अपने कमरे में ही खाना था तो वो बाद में मंगा सकता था। पैक करा के ठंडा होने के लिए उसे अपने पास रखे रहना क्या जरूरी था? जनकराज ने सहमति में सर हिलाया। अब फर्ज करो कि खाना उसने कहीं और मसलन कंस्ट्रक्शन साइट पर ही साढ़े आठ बजे खाया तो इसका मतलब है कि कत्ल साढ़े दस बजे के आसपास हुआ। ये टाइम भी कत्ल के वक्त के रेंज में आता है। जनकराज बोला, क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट द्वारा खाने को और उसको खाने के टाइम को मद्देनजर रखे बिना जो टाइम निर्धारित किया गया था वो साढ़े आठ से साढ़े दस के बीच का है। मुमकिन है इस शख्स के पास साढ़े दस की कोई एलीबाई न हो। साढ़े दस बजे आप कहाँ थे? जनकराज ने मायाराम से पूछा। टैक्सी में था, मायाराम व्याकुल भाव से बोला। जिस पर कि आप निज़ामुद्दीन से यहाँ आ रहे थे? हाँ। कब रवाना हुए थे? कब पहुंचे थे? दस बजे रवाना हुआ था, पौने ग्यारह बजे पहुंचा था। इतनी रात गए निजामुद्दीन से कश्मीरी गेट पहुंचने में पौना घंटा तो नहीं लगता। मुझे इतना ही टाइम लगा था। मैंने रवाना होते वक्त भी घड़ी देखी थी और पहुंचने पर भी घड़ी देखी थी। बीच में कहीं ट्रैफिक जाम मिला था? ध्यान नहीं। क्यों ध्यान नहीं? वो वो क्या है कि मैं नशे में था, टैक्सी में ऊँघ गया था। नशे में थे तो आपसे घड़ी में टाइम देखने में भी गलती हुई हो सकती है। नहीं, इतना नशे में नहीं था मैं। रात के वक्त सड़कें खाली होती है। मेरा अंदाजा ये कहता है कि रात के वक्त टैक्सी पर सवार होकर निजामुद्दीन से कश्मीरी गेट पहुंचने में आपको आधे घंटे से ज्यादा वक्त नहीं लगना चाहिए था। पौना घंटा आपको इसलिए लगा क्योंकि आप सीधे कश्मीरी गेट न पहुंचे। रास्ते में आप पहले झंडेवालान गए जहां की।
मैं झंडेवालान नहीं गया, नहीं गया, नहीं गया। मायाराम तड़प कर बोला, है भगवान, ये कैसी साजिश रची जा रही है मेरे खिलाफ। ड्रामेबाजी छोड़िए। जनकराज डपट कर बोला, चीखने चिल्लाने से आप अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर पाएंगे। वो टैक्सी ड्राइवर एकाएक मायाराम यूं बोला जैसे कोई भूली बात याद आ गई हो। वो टैक्सी ड्राइवर मेरा गवाह है कि मैं निजामुद्दीन से सीधा यहाँ आया था। कौन टैक्सी ड्राइवर? आप जानते हैं उसे? जानता नहीं हूँ, लेकिन उसने मुझे अपना नाम बताया था, अपने पक्के टैक्सी स्टैंड का पता बताया था, मुझे उसकी टैक्सी का नंबर तक याद है। नाम बोलिए, पता बोलिए, नंबर बोलिए, मायाराम ने बोला। जनकराज ने एक हवलदार को करीब बुलाया और उसे आदेश दिया, इंक्वायरी से सुजान सिंह पार्क के टैक्सी स्टैंड का टेलीफोन नंबर पता कर, वहां मुबारक अली नाम के टैक्सी ड्राइवर का पता कर, मिले तो उसे इधर आने को बोल, तब तक मैं झंडेवालान का चक्कर लगा कर आता हूँ। जी जनाब। Asterisk asterisk asterisk. नंदू वापस युवराज होटल पहुंचा। होटल का हाल उस घड़ी लगभग खाली था। कोने की एक मेज पर दीवार की ओर मुंह किए एक व्यक्ति बैठा था जो कि पाइप के कश लगाता चाय चुसक रहा था। नंदू उसके करीब पहुंचा। विमल ने सिर उठाया, उसने एक निगाह नंदू के दमकते चेहरे पर डाली और फिर बोला, क्या हुआ? सब बढ़िया हुआ साहब। नंदू बोला, मैं ऐन वही बोला जो आप बोले कि मैं बोलूं। गुड। वो लंगड़ा बहुत तड़पा साहब, बहुत चीखा चिल्लाया, लेकिन पुलिस के बड़े साहब ने मेरी ही बात पर एतबार किया। बेटा, पुलिस वाले बड़े जालिम होते हैं, सख्ती पर उतर आए तो बहुत जुल्म ढाते हैं। इसलिए अब अपने बयान से मुरा तो नतीजा बहुत बुरा होगा तेरे लिए। मैं नहीं मुकरने वाला, मैं नहीं हिलने वाला अपने बयान से। पक्की बात? हाँ साहब, जो बोल दिया सो बोल दिया। गुड। चाय बहुत उम्दा पिलाई तुमने। विमल ने एक पाँच सौ का नोट उसकी तरफ बढ़ाया, शुक्रिया साहब। नंदू विस्फारित नेत्रों से बोला, एक बड़े वाला गांधी तो आप मुझे पहले ही दे चुके हैं। पॉन्ट। वो तुम्हारे सहयोग का इनाम था। विमल मुस्कराता हुआ बोला, ये उम्दा चाय की कीमत है। शुक्रिया साहब। नंदू विमल के घुटने छूता हुआ बोला, शुक्रिया। जीता रह बेटा।
विमल अपने स्थान से उठा और पाइप के कश लगाता वहां से रुखसत हो गया। चैप्टर चार। जनकराज झंडेवालान पहुंचा। काफी हील हुज्जत के बाद वो लूथरा को भी साथ लाने के लिए तैयार हो गया था। उस घड़ी साइट पर कंस्ट्रक्शन वर्कर पहुंचे हुए थे और तामीर का कम तेजी से चल रहा था। पुलिस को आया पाकर साइट पर मौजूद ओवरसियर खुद ही वहां दौड़ा चला आया। जनकराज ने उसे अपनी आमद का मंतव्य बताया। तत्काल चौबच्चे को खंगाला गया। नतीजतन रिवाल्वर बारामद हो गई। जनकराज ने हैरानी से लूथरा की तरफ देखा। तुम्ही ने बरामद की। लूथरा धीरे से बोला, तुम्ही ने अपनी सूझबूझ लगाई तो तुम्हें सूझा कि रिवाल्वर यहाँ हो सकती थी। मेरा इसमें कोई रोल नहीं। पक्की बात, जनकराज बोला। हाँ। फिर तो शुक्रिया। पुलिस की फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी झंडेवालान में ही थी। रिवाल्वर के साथ जनकराज वहां पहुंचा। लेबोरेटरी में रिवाल्वर को सबसे पहले फिंगरप्रिंट्स के लिए चेक किया गया। रिवाल्वर के दस्ते पर और उसके ट्रिगर पर फिंगरप्रिंट्स मौजूद पाए गए जिनको वहां से उतारा गया और उनकी एक प्रतिलिपि जनकराज को सौंपी गई। पोस्टमार्टम द्वारा मकतूल के जिस्म से निकाली गई गोली पहले ही वहां पहुंच चुकी थी। लिहाजा चुटकियों में यह भी स्थापित हो गया कि वही मर्डर वेपन था। उस 38 कैलिबर की स्मिथ एंड वेसन रिवाल्वर से ही घातक गोली चलाई गई थी जिस पर से कि उसका सीरियल नंबर रेती से घिसकर मिटा दिया हुआ था। यानी कि सीरियल नंबर के जरिए रिवाल्वर के मालिक तक पहुंच पाने की कोई संभावना नहीं थी। लेकिन रिवाल्वर पर मौजूद फिंगरप्रिंट्स एक महत्वपूर्ण क्लू था जिसके जरिए देर सवेर कातिल तक पहुंचा जा सकता था। रिवाल्वर और फिंगरप्रिंट्स की प्रतिलिपि के साथ जनकराज वापस कश्मीरी गेट पहुंचा। तब तक मुबारक अली वहां पहुंच चुका था। मायाराम खुश था कि वो टैक्सी ड्राइवर आनन फानन उपलब्ध हो गया था, हमेशा के लिए कहीं गायब नहीं हो गया था। ये है वो टैक्सी ड्राइवर जनकराज ने मायाराम से पूछा जो कल रात तुम्हें निजामुद्दीन से यहाँ तक लाया था। हाँ। मायाराम व्यग्र भाव से बोला, आप इसी से पूछिए कि। हौसला रखो। पूछते हैं, पूछते हैं। मायाराम खामोश हो गया। जनकराज मुबारक अली की ओर आकर्षित हुआ। क्या नाम है तेरा? वो डपट कर बोला। मुबारक अली। टैक्सी चलाता है? हाँ।
इन्हें जनकराज ने मायाराम की तरफ संकेत किया, पहचानता है? हाँ, मुबारक अली बोला, ये कल मेरी टैक्सी पर बैठे थे। कहाँ से? निजामुद्दीन से। कहाँ के लिए? कश्मीरी गेट के लिए। इधर ही उतारा, इस चाल के सामने। सुन लिया। मायाराम विजेता के से स्वर में बोला। आप जरा खामोश रहिए। मायाराम ने होंठ भींच लिए। निजामुद्दीन से कब बिठाई सवारी? जनकराज ने फिर पूछा। यही कोई दस बजे। मुबारक अली बोला। इधर कब पहुंचा? यही कोई पौने ग्यारह बजे। मायाराम मुंह से कुछ न बोला, लेकिन चेहरे पर चमक आ गई। शुक्र था कि कोई तो बात थी जो उसे उल्टी नहीं पड़ रही थी। निजामुद्दीन से इधर पहुंचने में पौना घंटा क्यों लगा? क्या कहीं जाम लगा मिला था? नको तो सीधा नहीं आया, रूट बदला, इसलिए जास्ती टेम लगा। रूट बदला यानी कि रास्ते में कहीं और गया? हाँ। कहाँ? झंडे वालान। मायाराम जैसे आसमान से गिरा। ये झूठ बोलता है, वो चिल्लाया, मैं झंडे वाला नहीं गया। आप खामोश रहिए, जनकराज बोला। मैं खामोश नहीं रह सकता। आप सब लोग मिलकर मुझे फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। आप सब मेरे खिलाफ हैं। मैं खामोश नहीं रह सकता। चिल्ला चिल्लाकर आप अपनी बेगुनाही साबित कर लेंगे, लेकिन अभी चुप कीजिए। मैं अपनी सफाई का पूरा पूरा मौका दूंगा। बेचैनी से पहलू बदलता, तिलमिलाता मायाराम चुप हुआ। झंडेवालान ये कहाँ गए थे? जनकराज ने पूछा। एक बनती बिल्डिंग के प्लाट में, मुबारक अली बोला। क्या किया इन्होंने वहां? मालूम नहीं। किसी से मिला? मालूम नहीं। तो क्या किया? मेरे को पीछू रुकने को बोलकर टैक्सी से उतरे, बैसाखियों के सहारे चलते पांच सात मिनट को कहीं गए और फिर वापस लौट आए। उस दौरान तूने कोई गोली चलने की आवाज सुनी?
गोली चलने की आवाज कैसी होती है बाप? सैकड़ों गोलियां खुद चला चुका मुबारक अली बड़ी मासूमियत से बोला। कोई ठाए की आवाज सुनी? नहीं। गोली तेरहवीं मंजिल पर चली थी। लूथरा धीरे से बोला, इतनी ऊंचाई पर चली गोली की आवाज हो सकता है नीचे तक न पहुंची हो। जनकराज ने सहमति में सिर हिलाया और फिर मुबारक अली से संबोधित हुआ, हाँ तो तू कह रहा था। मैंने कोई ठान्य की आवाज नहीं सुनी थी। मुबारक अली बोला। पाँच सात मिनट बाद ये वापस टैक्सी में जाकर बैठे और तू इन्हें लेकर यहाँ पहुंच गया? हाँ। और कुछ? और आप बोलो। बाहर जाकर अपनी टैक्सी में बैठ। इजाजत मिले तो जाना। ठीक। मुबारक अली वहां से रुखसत हो गया। अब क्या कहते हो? जनकराज बोला। वो झूठ बोल रहा है। मायाराम आवेशपूर्ण स्वर में बोला, वो किसी का सिखाया पढ़ाया झूठ बोल रहा है। किसका? मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो सरासर झूठ बोल रहा है। और अब मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि कल रात इसी ने थे, इसी ने मेरी बैसाखियों को सीमेंट लगाया था और इसी ने नोटों से भरा ट्रंक मेरे दीवान में रखा था। कैसे? मायाराम ने बताया। मैंने मान ली आपकी बात। जनकराज बोला, पीछे टैक्सी में रह गई बैसाखियां ये उठा कर लाया था, इसलिए ये उनको सीमेंट लगा सकता था। मैंने मान लिया कि आपको पानी लेने भेजकर ये जूते भी बदल सकता था और दीवान में नोटों से भरा ट्रक भी प्लांट कर सकता था। मेरा सवाल ये है कि जिस ट्रंक को सुमन वर्मा नाम की लड़की कनाट प्लेस थाने से क्लेम करके अपने साथ ले गई थी, वो इसके एक मामूली टैक्सी ड्राइवर के कब्जे में कैसे आया? इंस्पेक्टर साहब, अभी ये स्थापित होना बाकी है कि ये वो ही ट्रंक है। ये वो ही ट्रंक है। ये वो ही ट्रंक है, इस बात की तस्दीक महज वक्त की बात है। फिलहाल मैं यही मान के चल रहा हूं कि ये वो ही ट्रंक है। अब बताइए कि एक मामूली टैक्सी ड्राइवर के काबू में वो ट्रंक कैसे आया? आया तो इतनी बड़ी रकम खुद हजम कर जाने की जगह वो इसे आपके यहाँ आपके दीवान में क्यों डाल गया? कोई तो वजह होगी। आप बयान कीजिए वो वजह। वजह यही है कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है। मुझे फंसाने की कोशिश की जा रही है। कौन कर रहा है ये कोशिश?
मायाराम से फिर जवाब देते न बना। मैं आपकी उंगलियों के निशान लेना चाहता हूँ। आपको कोई एतराज है? मुझे सख्त एतराज है। सोच लीजिए। पहले आपने सर्च पर एतराज किया था तो सर्च महज थोड़ी देर के लिए टल गई थी और आपको रात थाने में गुजारनी पड़ी थी। अब उंगलियों के निशान देने पर एतराज जताएँगे तो अंजाम और भी बुरा होगा। मायाराम ने बोलने के लिए मुँह खोला लेकिन फिर होंठ भींच लिए। थाने में ठाठ से रात गुजारी। जनकराज चेतावनी भरे स्वर में बोला, हवालात में या जेल में ऐसे ठाठ मुमकिन न होंगे। क्यों लेना चाहते हैं आप मेरी उंगलियों के निशान? मायाराम कठिन स्वर में बोला, कोई खास वजह नहीं, ये एक रूटीन है। ठीक है। क्या ठीक है? वही जो आप कहते हैं। मैं उंगलियों के निशान देने के लिए तैयार हूँ। गुड। जनकराज के संकेत पर एक हवलदार ने मायाराम की दसों उंगलियों के निशान एक कागज पर उतारे और कागज जनकराज को थमाया। जनकराज कागज लेकर बाहर गलियारे की तरफ बढ़ा तो लूथरा भी उसके साथ हो लिया। जनकराज ने कोई ऐतराज न किया। गलियारे में पहुंचकर जनकराज ने एक मैग्नीफाइंग ग्लास के जरिए फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी से मिले उंगलियों के निशानों से नए निशानी का मिलान किया। मिलते हैं। आखिरकार वो बोला, जरा तुम भी देखो, तुम्हें इन कामों का मेरे से ज्यादा तजुर्बा है। लूथरा ने मैग्नीफाइंग ग्लास संभाला और फिंगरप्रिंट्स के दोनों सेटों का मुआयना किया। बिल्कुल मिलते हैं। फिर उसने भी तस्दीक की। गुड। जनकराज संतोषपूर्ण स्वर में बोला, ये तो ओपन एंड शट सबूत हुआ इसके खिलाफ, बिल्कुल हुआ। मर्डर वेपन पर किसी दूसरी उंगलियों के निशान नहीं बनाया जा सकते। देखें इसका क्या जवाब देता है ये आदमी। जनकराज ने सहमति से सिर हिलाया। दोनों वापस लौटे। जनकराज ने रुमाल में लिपटी रिवाल्वर अपनी वर्दी की जेब से बरामद की और रुमाल को खोलकर मायाराम के सामने किया। आप इस रिवाल्वर को पहचानते हैं? उसने पूछा। नहीं, मायाराम बोला।
इतनी जल्दी जवाब न दीजिए। जरा सब्र से, गौर से इसे देखिए और फिर जवाब दीजिए। मायाराम को रिवाल्वर की तरफ हाथ बढ़ाता पाकर वो चेतावनी भरे स्वर में बोला, न न, छूना नहीं, ऐसे ही देखिए। मायाराम झुककर बड़े गौर से रिवाल्वर का मुआयना करने लगा। आपकी बीनाई तो ठीक है ना? जनकराज बोला। नजदीक की जरा खराब है। चश्मा इस्तेमाल करते हैं? हाँ। लगा लीजिए। मायाराम ने नजदीक पड़ी मेज के एक दराज में से अपने रीडिंग ग्लासेस बरामद किए और उन्हें लगाकर फिर रिवाल्वर का मुआयना करने लगा। नहीं। फिर वो बोला, मैं इसे नहीं पहचानता। ये आपकी नहीं? जिस चीज को मैं पहचानता तक नहीं, वो मेरी कैसे हो सकती है? ठीक। क्या खासियत है इस रिवाल्वर में? क्यों ये मुझे दिखाई जा रही है? ये मर्डर वेपन है। क्या आलाय कत्ल है ये? ये वो रिवाल्वर है जिससे चली घातक गोली ने आपके दोस्त हरिदत्त पंत के प्राण लिए। कहाँ से मिली? वहीं से मिली जहां की आपने फेंकी। मैंने? मैंने फेंकी? हाँ। झूठ, सरासर झूठ। मैंने इस रिवाल्वर की कभी शक्ल तक नहीं देखी। न सिर्फ शक्ल देखी, आपने इसे इस्तेमाल किया, आपने इसे मकतूल पर चलाया। बिल्कुल झूठ। इस पर आपकी उंगलियों के निशान है। मायाराम पर जैसे गाज गिरी। क्या? वो बदहवास स्वर में बोला। रिवाल्वर पर से उठाए गए उंगलियों के निशानों से मिलान के लिए ही अभी आपकी उंगलियों के निशान लिए गए थे। ये बात दिन की तरह स्पष्ट है कि रिवाल्वर की मूठ पर और उसके ट्रिगर पर बने उंगलियों के निशान आपके हैं। ये ये कैसे हो सकता है? आप बताइए। आप सच कह रहे हैं कि इस पर मेरी उंगलियों के निशान हैं? कसम उठवा लीजिए। लेकिन ये कैसे हो सकता है? वैसे ही हो सकता है जैसे कि हुआ है। आपने ये रिवाल्वर थामी, पंत पर गोली चलाई, वो मर गया, आपके उंगलियों के निशान रिवाल्वर पर चस्पा हो गए। इजी। मायाराम खामोश रहा। रिवाल्वर आपने ऐसी जगह फेंकी थी कि आपको यकीन था कि वो बरामद नहीं होने वाली थी, इसलिए आपने उस पर से निशान मिटाने ही भी कोशिश न की। क कहाँ से बरामद हुई? वहीं से जहां आपने फेंकी थी।
जनकराज ने बताया। हे भगवान! मायाराम जैसे विलाप करता हुआ बोला, ये क्या गोरख धंधा है। जब मैं वहां गया ही नहीं तो मैं वहां रिवाल्वर कैसे फेंक सकता था? गए बिना तो नहीं फेंक सकते थे। इसी से साबित होता है कि आप गए थे। मैं नहीं गया था। मैं एकाएक मायाराम खामोश हो गया। क्या हुआ? जनकराज बोला। पॉन्ट। इंस्पेक्टर साहब मायाराम इस बार बोला तो उसके स्वर में एक नया विश्वास था। आप देख रहे हैं कि मैं लंगड़ा हूँ। देख रहा हूँ। बैसाखियों के बिना मैं कुछ ही कदम उठा सकता हूँ। बैसाखियों के साथ भी मैं दिक्कत से ही चल पाता हूँ। ये बात आप कबूल करते हैं या आपकी निगाह में इसमें भी कोई नुक्स है? मुझे कबूल है आपकी बात। क्या कहना चाहते हैं? कत्ल आप एक बनती इमारत की तेरहवीं मंजिल पर हुआ बता रहे हैं? हाँ। कहना क्या चाहते हैं आप? मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं अपाहिज आदमी बैसाखियों के सहारे एक बनती इमारत की बनती सीढ़ियों के रास्ते तेरह मंजिल नहीं चढ़ सकता। मैं एक मंजिल भी नहीं चढ़ सकता। जनकराज सकपकाया। कोशिश करे तो चढ़ सकते हैं। फिर वो जिदभरे स्वर में बोला, ये न भूलिए कि बैसाखियों के सहारे इतनी मंजिलें चढ़ चुकने के बाद बैसाखियों के ही सहारे इतनी मंजिलें मैंने उतरनी भी है। आप ऐसा कर सकते हैं। पाँच सात मिनट में। क्या मतलब? जरा याद कीजिए कि उस टैक्सी ड्राइवर मुबारक अली ने अपने बयान में क्या कहा था। क्या कहा था? उसने कहा था कि मैं उसे पीछे रुकने को बोलकर टैक्सी से उतरा था, बैसाखियों के सहारे चलता पाँच सात मिनट को कहीं गया था और फिर वापस लौट आया था। तो आपने अभी उसे बाहर रुकने का हुक्म दिया था। अगर उसने हुक्मदूली नहीं की तो उसकी मजाल नहीं हो सकती। तो उसे अभी वापस बुलाकर आप इस बात की फिर तस्दीक कर सकते हैं कि उसने कहा था कि मैं सिर्फ पाँच या बड़ी हद सात मिनट उसकी टैक्सी में से गैरहाजिर रहा था। तो तो ये इंस्पेक्टर साहब कि इतने थोड़े वक्फे में तो कोई हट्टा कट्टा तंदुरुस्त आदमी तेरह मंजिल सीढ़ियां चढ़ के नीचे नहीं आ सकता। मैं तो फिर अपाहिज हूँ, बैसाखियों का मोहताज हूँ।
अब जनकराज बिल्कुल ही गड़बड़ा गया। किसी मदद के लिए उसने लूथरा की तरफ देखा तो उसने अनभिज्ञता जाते हुए कंधे उचकाए। कुछ तो आपने किया ही होगा उस बाबत। जनकराज पूरी ढिठाई से बोला, जब इतने सबूत आपके खिलाफ हैं तो। कोई सबूत मेरे खिलाफ नहीं है। सब गढ़ी हुई बातें हैं और सारे गवाह झूठे हैं जो कि मेरे खिलाफ सिखाए पढ़ाए गए हैं। किसने किया होगा ऐसा? आप मालूम कीजिए। आखिर इन्हीं कामों ही आपको तनख्वाह मिलती है। मेरा काम मुजरिम हो बेगुनाह साबित करना नहीं है। तो क्या बेगुनाह को मुजरिम साबित साबित करना है? लफाजी मत झाड़ो, जुबानदराजी मत करो। तुम्हारे खिलाफ सबसे बड़ा सबूत ये है कि मर्डर वेपन पर तुम्हारी उंगलियों के निशान है। उसमें भी कोई भेद है। क्या भेद है? यही तो समझ में नहीं आ रहा। किसी ने तुम्हें रिवाल्वर जरन थमाई और गोली चलाने पर मजबूर किया? नहीं, हरगिज नहीं। तो फिर? इंस्पेक्टर साहब, मेरा यकीन कीजिए, मैं बिल्कुल हूँ। मुझे किसी साजिश के तहत, किसी बहुत बड़ी साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। कौन कर रहा है ऐसा? कोई नाम तो लेते नहीं आप। मायाराम के मुंह से बोल न फूटा। मैंने पुलिस में कोई कल से नौकरी शुरू नहीं की। बहुत मुजरिमों से वास्ता पड़ चुका है मेरा। हर मुजरिम तफ्तीश के शुरुआती दौर में यही दुहाई देता है कि वो बेगुनाह है। मैं सच कहता हूं कि हर कोई सच ही कहता है। कत्ल की कोई वजह भी तो होती है, कोई उद्देश्य भी तो होता है। होता है। मेरे पास क्या उद्देश्य है कत्ल का? मैंने कत्ल किया, और वो भी इतने पेचीदा तरीके से। वो कुतुब मीनार जैसी इमारत चढ़ने की जगह मैं मकतूल को कहीं भी मार गिराता तो क्या फर्क पड़ जाता। अभी तफ्तीश जारी है। तफ्तीश के खत्म होने तक कत्ल की कोई वजह भी सामने आ जाएगी। इंस्पेक्टर साहब, आप गरीब मार कर रहे हैं। हरगिज नहीं, मैं वैसा पुलिस वाला नहीं हूं, लेकिन सुनिए, एक मिनट सुनिए। तब जनकराज लहजा नर्म पड़ गया और वो उसे समझाता हुआ बोला, बहस के लिए मैं मान लेता हूं कि आप सच कह रहे हैं। शुक्रिया।
बहस के लिए। सच में ही नहीं। ओ। मैं मान लेता हूँ कि कत्ल के बाद पुलिस को आपके बारे किसी ने गलत टिप दी थी। मैं मान लेता हूँ कि आप कंस्ट्रक्शन साइट पर नहीं गए, किसी ने आपके जूते बदलकर, आपकी बैसाखियों पर सीमेंट की परत चढ़ाकर ये स्थापित करने की कोशिश की कि आप वहाँ गए थे। ये ट्रंक भी मैं कबूल करता हूँ कि यहाँ प्लांट किया जा सकता है। मैं भी मान लेता हूँ कि वो टैक्सी ड्राइवर मुबारक अली झूठ बोल रहा है कि वो आपको झंडेवालान लेकर गया था। मैं आगे भी मान लेता हूँ कि युवराज होटल का वो वेटर नंदू भी झूठ बोल रहा था और ये कि आप ही की बात सच है कि पंत ने साढ़े सात बजे खाना मंगाया था जो कि आपके कथनानुसार ट्रे में लाया गया था और वो पंत ने हाथ के हाथ खा लिया था। ओके? हिचकिचाते हुए मायाराम ने सहमति में सिर हिलाया। मैं एक मिनट के लिए ये बात भी नजरअंदाज कर देता हूँ कि मर्डर वेपन बरामद हो गया है और उस पर आपकी उंगलियों के निशान है। कमाल है। मायाराम ने बोला। कोई कमाल नहीं है। मैं जहाँ पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ पहले मुझे वहाँ पहुँचने दीजिए। बेहतर। आपकी इस गवाही को कि मकतूल ने आखिरी खाना साढ़े सात बजे के करीब खाया था, निर्विवाद रूप से कबूल कर लेने के बाद मुझे पोस्टमार्टम का ये नतीजा भी कबूल करना होगा कि कत्ल साढ़े नौ बजे के करीब हुआ। तो आप कहते हैं कि आप आठ बजे से दस बजे तक निजामुद्दीन में किसी दोस्त के साथ थे, लेकिन आप उस दोस्त का नाम जुबान पर लाने को तैयार नहीं। जब मैं इतनी बातें आपके हक में मान रहा हूँ तो अब आपका फर्ज नहीं बनता कि आप स्थापित करके दिखाएँ कि आप शाम आठ बजे तक वाकई निजामुद्दीन में किसी दोस्त के साथ थे। अव्वल मायाराम का सिर अपने आप सहमति में हिला। गुड। अब बोलिए आठ से दस बजे के बीच निजामुद्दीन आप कहाँ थे? मायाराम हिचकिचाया। अब कह भी चुकिए। मैं एक कालगल की सोबत में था। तौबा। इतनी सी बात का इतना बड़ा बतंगड़। दिल्ली शहर में किसी कालगर्ल की सोबत करना क्या बहुत बड़ी बात है। वो वो खास कालगर्ल है। क्या खासियत है उसमें? वो दो घंटे के पंद्रह हजार रुपए चार्ज करती है। तो क्या हुआ?
मेरी मामूली हैसियत को देखते हुए आपको ये बात खटक सकती थी कि मैं, जो कि अपनी आमदनी का कोई जरिया भी नहीं बताता था, पंद्रह हजार लेने वाली कॉलगर्ल कैसे अफोर्ड कर सकता था। फिर आप इस बात को लेकर भी मेरे पर नए दबाव बनाने लगते कि मेरे पास ऐसी शाहखर्ची के लिए रुपया कहाँ से आता था। अस, इस वजह से आप इस बारे में खामोश थे? हाँ। चलिए, इस बाबत मैंने आपको अभयदान दिया। मैं आपकी आमदनी के जरिए के बारे में आपसे कोई सवाल नहीं करूंगा। मैं नहीं पूछूंगा कॉलगर्ल्स पर खर्च करने के लिए रुपया आप डाका डाल के लाएं या किसी का गला काट के लाएं। शुक्रिया। अब नाम बोलिए उस कॉलगर्ल का, सीमा। पता बोलिए। मायाराम ने निजामुद्दीन का एक पता बोला। वहां टेलीफोन है? है। उसका नंबर बोलिए। मायाराम ने बोला। मैं उस कॉलगर्ल से निजामुद्दीन जाके मिल सकता हूँ, लेकिन अपने मौजूदा मूड में आप फिर मेरे पर ही इल्ज़ाम लगाने लगेंगे कि मैंने उस लड़की को आपके खिलाफ सिखा पढ़ा लिया था। आप ऐसा न सोचे, इसलिए मैं उसे फोन करके यहाँ बुला रहा हूँ ताकि उसने जो कहना है आपके सामने कहे। फोन कहाँ है? बाहर रिसेप्शन पर। जनकराज वहां से निकला और लंबे डग भरता रिसेप्शन की ओर बढ़ चला। Asterisk asterisk asterisk. लूथरा नजदीकी डाकखाने में पहुंचा। जनकराज के पीछे पीछे वो भी वहां से खिसक आया था। डाकखाने के पीसीओ से उसने लोटस क्लब का नंबर डायल किया। कॉल लगी तो वो बोला, मैं लूथरा बोल रहा हूँ। होल्ड करो। उसे कुशवाहा की आवाज सुनाई दी। लूथरा रिसीवर कान से लगाए ठिठका खड़ा रहा। हल्लो। फिर उसे विमल की आवाज सुनाई दी। कौन साहब? फिर भी उसने पूछा। हाँ। क्या बात है? यहाँ एक घुंडी पैदा हो गई है। क्या? बैसाखियों का मोहताज कोई लंगड़ा आदमी तेरह मंजिल सीढ़ियां कैसे चढ़ सकता है? वो भी लिमिटेड टाइम में जिसमें कि तेरह मंजिल सीढ़ियां चढ़ के वापस भी उतरना है। हूँ। कई क्षण दूसरी ओर से कोई आवाज न आई तो वो व्यग्र भाव से बोला, हल्लो। एक मिनट चुप रहो। सारी। वो रिसीवर कान से लगाए खड़ा रहा। चाली। आखिरकार दूसरी तरफ से आवाज आई। जी।
इमारत के एक पहलू में लिफ्ट की तरह चलने वाली एक ट्राली फिट है, जिसमें कि कंस्ट्रक्शन मटेरियल जैसे सीमेंट, रेत, रोड़ी, ईंटें वगैरह ऊपर ढोया जाता है। वो ट्राली कोई खास बड़ी नहीं होती, लेकिन कोई एक आदमी उसमें खड़ा होकर बड़े आराम से नीचे से ऊपर पहुँच सकता है। ओ, वो ट्राली दो मिनट में नीचे से ऊपर तेरहवीं मंजिल तक पहुँच सकती है और दो मिनट में वापस आ सकती है। हाँ, आने जाने में सर्फ हुए वक्त के बावजूद टाइम बचता है। जी हाँ, कम से कम तीन मिनट का वक्त तो बचता ही है, जो कि एक गोली चलाने के लिए काफी वक्त है। बिल्कुल है। उस ट्राली में सवार होने की वजह से ही उसके जूतों को और बैसाखियों को सीमेंट लगा। ट्राली का कभी भी जाके मुआयना किया जाएगा तो उसकी तलहटी में सीमेंट बिखरा पाया जाएगा। आप ठीक कह रहे हैं। कोई और शंका? कोई नहीं। मैं ये बात आगे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को पास ऑन करता हूँ। गुड। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। तलाशी में जो अगली आइटम बरामद हुई, पुलिसियों को उसकी बरामदगी इतनी सनसनीखेज न लगी जितनी कि उसकी बरामदगी की जगह ने उनको हैरान किया। पोर्शन की मिनी किचन में पड़े एक आटे के कनस्तर में से छह लाख रुपए से ऊपर के नोट बरामद हुए। नोट कनस्तर में इस ढंग से रखे गए थे कि आधा आंटा उनके नीचे था और आधा उनके ऊपर था। क्या कहते हैं आप इन नोटों के बारे में? जनकराज बोला। मायाराम बगले झांकने लगा। उसे याद नहीं आ रहा था कि एक साथ इतनी सारी मुसीबतें उस पर पहले कब पड़ी थी। आटे का कनस्तर गुल्लक है आपकी? मायाराम ने बेचैनी से पहलू बदला। जनाब, मैं आपसे मुखातिब हूँ। मैंने बोला ही था। मायाराम दबे स्वर में बोला कि पुराना कमाया कुछ रुपया था मेरे पास। ये वो रुपया है? हाँ। कमाई का जरिया जायज था या नाजायज? जायज, एकदम जायज। मसलन क्या? वो वो काश्त की कुछ जमीन बेची थी। कहाँ? हिमाचल में। रकम आटे के कनस्तर में किस लिए? इधर चोरी चकारी बहुत है, ऐसे वैसे लोग ही बसे हुए हैं इधर, इसलिए। जबकि आप खुद ऐसे वैसे लोगों में शुमार नहीं।
अब मैं क्या कहूँ? पैसा बैंक में जमा करने पर एतबार नहीं आपका, जबकि आप रकम को जायज तरीकों से कमाई भी बता रहे हैं। मैं आजकल में सोच ही रहा था बैंक जाके खाता खुलवाने की। इस रकम के बारे में आपने ये दावा नहीं किया कि इसे भी कोई आपको फंसाने के लिए आपके घर में प्लांट कर गया था। मैं झूठ क्यों बोलूं? ये मेरी खरी कमाई है जो आपने अपने गांव की पुश्तैनी जमीन बेचकर खड़ी की है। जी हाँ। हिमाचल फ्रांस या स्विट्जरलैंड के करीब नहीं पड़ता। आप समझते हैं न कि जो कुछ आप कर रहे हैं उसकी तस्दीक की जा सकती है। इंस्पेक्टर साहब बोलिए। अभी आपने मुझे अभयदान दिया था कि आप मेरी आमदनी के जरिए के बारे में मेरे से कोई सवाल नहीं करेंगे, आप नहीं पूछेंगे कि रुपया मैं डाका डालकर लाया या किसी का गला काट कर लाया। अब क्या आप हाथ के हाथ ही अपनी जुबान से फिर रहे हैं? जनकराज हड़बड़ाया। नेत्र सिकोड़े कितनी ही देर वो मायाराम को घूरता रहा। बड़े उस्ताद आदमी हैं आप। फिर वो बोला, कोई बात भूलते नहीं। मालिक हो जनाब, कुछ भी कह सकते हो। चलिए, मैं नहीं पूछता कि ये रकम आपके पास कहाँ से आई, लेकिन मुझे ये पूछने का अख्तियार तो है, या वो भी नहीं है, कि इस रकम को आपने इतने खुफिया तरीके से आटे के स्तर में क्यों छुपा रखा है। वजह मैंने बताई ही है। हिफाजत के लिए, खास हिफाजत के लिए। हाँ, लेकिन इससे बड़ी रकम को तो आपने ऐसे स्पेशल ट्रीटमेंट के काबिल न समझा। उसे यूं ही दीवान के बक्से में डाल दिया, या शायद वक्ती तौर पर आपने ऐसा किया था, बाद में आप उसे भी कोई ऐसे ही खुफिया जगह अलाट करते। साहब, वो बात नहीं है। तो क्या बात है? जनाब, इतनी बड़ी रकम का दीवान में से बरामद होना अपने आप में सबूत है कि इसे मैंने यहाँ नहीं रखा। जब मैं एक रकम को हिफाजत से रखने के लिए कोई खुफिया जरिया तलाश कर सकता था तो दूसरी रकम को भी वैसे ही क्यों नहीं रख सकता था? आप रखते, पहला मौका हाथ आते ही रखते, लेकिन पहला मौका आपके हाथ आया नहीं। पहले ही यहाँ पुलिस पहुंच गई। कल आधी रात के बाद से कहाँ आपको मौका लगा है बक्से वाली रकम को अपने मनमाफिक ठिकाने लगाने का। हे भगवान, हे भगवान!
तभी आंखों पर धूप का चश्मा लगाए चिंगम चबाती एक ऐसी कड़क सुंदरी ने वहां कदम रखा कि चाल के उस मैले कुचैले कमरे में जगमग जगमग हो गई। पोशाक के नाम पर वो एक टाइट जीन और स्कीवी पहने थी जिसमें से उसके कसे हुए जिस्म की एक लकीर नुमाया हो रही थी। वेल, बिना किसी व्यक्ति विशेष पर निगाह डाले वो बड़ी अदा से बोली, आप सीमा है। जनकराज एक कदम आगे बढ़कर आदरपूर्ण स्वर में बोला, हाँ, मैं सीमा हूँ। मैं जनकराज, सब इंस्पेक्टर, पहाड़गंज थाने से। मैंने आपको फोन किया था। Well here I am. Thank you. Police से कोऑपरेट करना मेरा फर्ज है। Thanks again. अब बताइए क्या बात है, क्यों बुलाया गया है मुझे यहाँ? आप यहाँ मौजूद किसी शख्स को जानती पहचानती है? सीमा ने एक सरसरी निगाह तमाम पुलिसियों पर, मायाराम पर, लूथरा पर दौड़ाई और फिर इनकार से सिर हिलाया। मायाराम ने तत्काल बोलने का उपक्रम किया, लेकिन जनकराज ने उसे ऐसी कहर भारी निगाहों से देखा कि स्वयं में भी उसके होंठ भिंज गए। यहाँ रोशनी कम है, जनकराज बोला, ऊपर से आप गागल्स लगाए हैं, जरा चश्मा उतार कर देखिए। सीमा ने बड़ी अदा से चश्मे को अपने माथे पर चढ़ा लिया और पहले जैसी निगाह फिर बाएं से दाएं और दाएं से बाएं दौड़ाई। मायाराम आशापूर्ण निगाहों से निरंतर उसे देख रहा था। सीमा का सिर फिर इनकार में हिला। कोई पहचानी सूरत आपको यहाँ दिखाई नहीं दे रही ने? जनकराज ने पूछा। न, सीमा बोली। इनके बारे में जनकराज ने मायाराम की तरफ इशारा किया, क्या ख्याल है आपका? कैसा ख्याल? आप इन्हें जानती हैं? जब मैंने दो बार जता दिया कि मैं यहाँ मौजूद कोई सूरत नहीं पहचानती तो मैं खास इन्हें कैसे जानती हो सकती हूँ? ठीक है, कौन ये? बताइए जनाब, कौन है आप? मैं वो शख्स हूँ, मायाराम व्यग्र भाव से बोला, जो कल आठ बजे निजामुद्दीन वाले फ्लैट में तुम्हारे साथ था, मेरे साथ थे। वो हैरानी से बोली, किस लिए? तुम्हें मालूम है किस लिए? क्यों इतने लोगों के सामने मेरा मुंह खुलवाना चाहती है? बड़ा बदतमीज आदमी है ये, खामखा मेरे गले पड़ रहा है।
यू यू डर्टी रास्कल, मुट्ठिया। कल जो मेरे से पंद्रह हजार रुपए लिए थे वो भूल गई, मायाराम तीखे स्वर में बोला, जो दो घंटे मेरे साथ तफरी की थी वो भूल गई। बेडरूम में जो कलाबाजियां मेरे साथ खाई थी वो भूल गई। यू यू डर्टी रास्कल, मुट्ठियां भींचे, आंखों से अंगारे बरसाती सीमा उसकी तरफ बढ़ी, you rotten scoundrel. You. Janakraj तत्काल दोनों के बीच में न आ गया होता तो शायद वो उसे रौंदती हुई गुजर जाती। इजी। जनकराज अनुनयपूर्ण स्वर में बोला, इजी प्लीज। कौन है ये आदमी जो मेरे पर कुत्ते की तरह भौंक रहा है? शांत हो जाइए प्लीज। आपने इसलिए मुझे यहाँ बुलाया है कि ये टके का आदमी मुझे बेइज्जत करे, मेरे पर उल्टे सीधे इल्जाम लगाए। क्या समझता है ये कर से उठा मुर्दा अपने आप को? मायाराम का चेहरा अपमान से जल उठा। Madam please, I beg of you, ये अब मुंह नहीं खोलेंगे। श्योर? यस। वो शांत हुई। बात बोलने लायक नहीं है, जनकराज बोला, लेकिन क्योंकि ये एक गंभीर पुलिस इंक्वायरी से ताल्लुक रखती है इसलिए कहना पड़ रहा है। ये साहब कहते हैं कि कल शाम आठ से दस बजे तक निजामुद्दीन में आपकी सोबत में थे। गलत कहते हैं। सीमा बोली, न थे, न हो सकते हैं। अभी मेरे इतने बुरे दिन नहीं आए कि मैं ऐसे एक्सीडेंटल केसों की सोबत करने लगूं। मायाराम फिर तिलमिलाया। तत्काल जनकराज ने उसे खामोश रहने की चेतावनी दी। शक्ल तो देखो इस मेरी सोबत करने वाले की, कोई कल है सीधी इसकी, एक कल है सीधी। मायाराम तड़प कर बोला, मैंने तेरी फीस भरी थी, ठहर जा कमीने। सीमा फिर मायाराम पर झपटी। जनकराज ने फिर उसे रास्ते में रोका। इस आदमी को यहां से दफा करो वरना। इन्हें यहां से दफा नहीं किया जा सकता। जनकराज बोला, ये घर इनका है, तो फिर मुझे इजाजत दीजिए। एक मिनट, सिर्फ एक मिनट और रुकिए।
ऑल राइट। एक मिनट। तो आपका कहना ये है कि आप इन साहब को नहीं जानती, कल शाम ये आपके साथ नहीं थे? करेक्ट है? कल शाम आठ से दस तक आप कहाँ थी? एक फ्रेंड के साथ थी। कहाँ? निजामुद्दीन में? नहीं, कनाट प्लेस में। कनाट प्लेस में कहाँ? लोटस क्लब में। फ्रेंड का कोई नाम? कुशवाहा। कौन कुशवाहा? जो आजकल उस क्लब का संचालक। वही। वो आपका फ्रेंड है? हाँ। वो इस बात की तस्दीक करेगा कि कल शाम आप उसके साथ थी? क्यों नहीं करेगा? ये क्या कोई सीक्रेट है? या मेरा उसके साथ होना कोई गैरकानूनी हरकत है? यानी कि तस्दीक करेगा? खुद पता कर लीजिए। बड़े स्टाइल से उसने अपने हैंडबैग में से कीमती सेलुलर फोन निकला, उस पर एक नंबर पंच किया और फोन जनकराज की ओर बढ़ा दिया। जनकराज ने हिचकिचाते हुए फोन थामा और बोला, हल्लो। यस। आवाज आई। मैं पहाड़गंज थाने से सब इंस्पेक्टर जनकराज बोल रहा हूँ। बोलिए। आप सीमा नाम की किसी लड़की को जानते हैं? कौन सीमा? सीमा सिकंद? जनकराज ने फोन वाला हाथ नीचे झुकाकर सीमा से पूछा, आपका सरनेम क्या है? सिकंद। सीमा बोली। वही। जनकराज फिर सेलुलर में बोला। हाँ। जवाब मिला, बाखूबी जानता हूँ। आखिरी बार आप कब मिले थे उससे? कल शाम ही मिला था। किस वक्त? यही कोई आठ बजे। कहा? लोटस क्लब में। कब तक वो आपके साथ रही थी? ग्यारह तक तो शर्तिया रही थी। टाइम ऊपर भी हो गया हो तो कोई बड़ी बात नहीं। शुक्रिया कुशवाहा साहब। शुक्रिया तो हुआ भाई, लेकिन इस पूछताछ की कोई वजह तो बताओ। वजह कोई खास नहीं है, बस ये समझ लीजिए कि ये एक रूटीन पुलिस इंक्वायरी थी। कमाल है। अरे भाई, इतना तो बता दो कि उसमें हम पास हुए या फेल। पास। जनकराज ने फोन सीमा को वापस कर दिया। हो गई तसल्ली? वो व्यंगपूर्ण स्वर में बोली। जी हाँ, हो गई। अब मैं जा सकती हूँ? हाँ। शौक से।
निगाहों से मायाराम पर भाले बर्छियां बरसाती सीमा वहां रुखसत हुई। अब क्या कहते हैं आप? पीछे जनकराम मायाराम से बोला। मैं क्या कहूँ? मायाराम रुआ से स्वर में बोला, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि ये सब क्या हो रहा है। क्यों सारी दुनिया ही एकाएक मेरे खिलाफ हो गई है? कोई और सबूत जो आप अपनी बेगुनाही में पेश करना चाहते हो? मायाराम का सिर इनकार में हिला। तो फिर मैं आपको हरिदत्त पंत नाम के शख्स के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार करता हूँ। आप ऐसा नहीं कर सकते। मायाराम बौखलाकर बोला। क्यों नहीं कर सकता? अब क्या कसर रह गई? अभी आपके पास इस बात का कोई जवाब नहीं है कि मैं लंगड़ा अपाहिज इमारत की तेरहवीं मंजिल पर कत्ल करने के लिए कैसे पहुंचा। उसका जवाब भी मिल जाएगा। हम आपको बुक करके मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करेंगे, आपका लंबा रिमांड लेंगे, फिर आप खुद ही गा गा कर बताएंगे कि आप तेरहवीं मंजिल तक कैसे पहुंचे थे। ट्राली के जरिए पहुंचे थे। लूथरा बोला। ट्राली? कैसी ट्राली? लूथरा ने बताया। तत्काल जनकराज के चेहरे पर रौनक आई। बढ़िया, वो बोला, बहुत कांटे की बात बहुत मौके पर बताई। मैंने कहाँ बताई? लूथरा बोला, तुमने खुद अपनी तफ्तीश से जानी। ट्राली की बाबत जनकराज एक विजेता के से स्वर में मायाराम से संबोधित हुआ, जो अभी कहा गया वो आपने सुना? मायाराम से जवाब देते न बना। वो गैस निकले गुब्बारे की तरह पिचक गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। मायाराम को अपने थाने के लॉकअप में बंद करवा कर जनकराज कनाट प्लेस थाने पहुंचा। लूथरा तब भी पुछल्ले की तरह उसके साथ लगा हुआ था, अलबत्ता उसके साथ किसी थाने में उसने कदम नहीं रखा था। कनाट प्लेस थाने से जनकराज ने ट्रंक की शिनाख्त कराई, उससे संबंधित कहानी जानी और वहां से सुमन वर्मा का मॉडल टाउन का पता हासिल किया। शाम चार बजे वो मॉडल टाउन पहुंचा। उस वक्त प्रदीप भी वहां था और नीलम पिछली रात के लिए सिडेटिव के असर से मुक्ति पा चुकी थी। पुलिस को वहां पहुंचा पाकर नीलम का दम निकल गया। पुलिस के रूबरू होने से पहले सुमन नीलम की बाह पकड़कर जबरन उसे बेडरूम में ले गई और सख्ती से बोली, एक बात याद रखना दीदी, कल रात आप झंडे वाला नहीं गई थी, वहां आपके किए कुछ नहीं हुआ था। पुलिस जितनी मर्जी पूछताछ कर ले, जितनी मर्जी दबाव डाले ले, आपने अपने जुबानी कबूल नहीं करना है कि कल रात आपने घर से बाहर कदम भी रखा था।
लेकिन नीलम ने प्रतिवाद करना चाहा। कोई लेकिन नहीं। जैसा मैं कहती हूँ वैसा कीजिए। आपको सूरज की कसम। कसम न दे, सुमन। मैंने दे दी। तेरा क्या होगा? मेरा कुछ नहीं होगा। होगा तो जो होगा, देखा जाएगा। लेकिन तू तू ऐसा क्यों कर रही है? क्योंकि मैं समझती हूँ कि नन्हे सूरज को आपकी ज्यादा जरूरत है। लेकिन ये कुर्बानी ये कुर्बानी नहीं, वक्त की जरूरत है, लेकिन ये ना भूलिए कि आज की तारीख में अगर मैं जिंदा हूँ तो भाई साहब की वजह से, वरना अपनी माँ और छोटी बहन के बलात्कारियों के हाथों मौत के बाद ही कब की मर खप गई होती। समझ लीजिए कि मेरी जिंदगी आप लोगों की अमानत थी जो मैं अब आपको लौटा रही हूँ। नीलम खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला। और जरूरी नहीं कि मेरा कोई गंभीर अंजाम हो। किसी ब्लैकमेलर पर आत्मरक्षा के लिए गोली चलाना कानून द्वारा जायज भी ठहराया जा सकता है। ऐसे मेरे साथ भी तो हो सकता है। हो सकता है। लेकिन आपको अगर चंद रोज भी जेल पड़ गए तो वो सूरज पर भारी गुजरेंगे। वो दूध पीता बच्चा है। उसे माँ की, माँ के दूध की जरूरत है। ये जरूरत मैं पूरी नहीं कर सकती। लेकिन अब छोड़ दीजिए ये लेकिन वेकिन और मेरा कहना मानिए। ऐसी कोई रात नहीं होती जिसका सवेरा नहीं होता। हमारे सामने मुसीबत की जो काली रात इस वक्त खड़ी है, इसका भी सवेरा होगा। देख लीजिएगा, सब ठीक हो जाएगा। सब ठीक हो जाएगा। नीलम होंठों में बुदबुदाई। आइए चलिए अब, वो पुलिस वाले शक करेंगे कि पता नहीं हम क्या खुसर पुसर कर रही हैं। नीलम उसके साथ होली। दोनों ड्राइंग रूम में पहुंची। जनकराज ने अपना परिचय दिया और उपस्थित व्यक्तियों का परिचय हासिल किया। मैं उस ट्रंक की बाबत पूछताछ करने आया हूँ। फिर वो सुमन से संबोधित हुआ जो पहले आप एक टैक्सी में भूल गई थी और फिर आपने उसे कनाट प्लेस थाने से कलेक्ट किया था, जिसमें कि सात लाख रुपए की रकम थी। क्या पूछना चाहते हैं आप उस बाबत? सुमन दिलेरी से बोली। वो ट्रंक अब कहाँ है? कहाँ है क्या मतलब? थाने में ट्रक में मौजूद रकम को गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन का माल बताया गया था। कहाँ है से मेरा मतलब है कि वो माल, रकम वाला वो ट्रंक गैलेक्सी में वापस पहुंच चुका है या अभी यहीं आपके पास है?
सुमन ने तत्काल उत्तर न दिया। उसका दिल गवाही दे रहा था कि उस सवाल में कोई फंदा था। वो जो भी जवाब चुनती वो उसे फंसाने वाला होता। मैं आपको अंधेरे में नहीं रखना चाहता। जनकराज बोला, मैं आप लोगों की कोई अनड्यू एडवांटेज नहीं लेना चाहता, इसलिए ये बताना अपना फर्ज समझता हूँ कि मुझे मालूम है कि वो ट्रंक कहाँ है। मालूम है तो पूछते क्यों है? ये जानने के लिए कि जहाँ से वो ट्रंक आखिरकार बरामद हुआ है, वो वहाँ पहुँचा कैसे? कहाँ से बरामद हुआ है? कश्मीरी गेट के इलाके की हसन मंजिल नाम की एक चाल में रहने वाले एक ऐसे शख्स के घर से बरामद हुआ है, जो लंगड़ा है, अपाहिज है, बैसाखियों के सहारे चलता है और जो अपना नाम काशीनाथ बताता है। नीलम के मुँह से सिसकारी निकली। लगता है उस अपाहिज के जिक्र से आपके जेहन में कोई घंटी अजी है। नीलम ने जवाब न दिया। ट्रंक वहां कैसे पहुंच गया? सुमन बोली, आप बताइए, आखिर वो आपके कब्जे में था? मेरे कब्जे में? बिल्कुल। कनाट प्लेस थाने से आपने क्लेम किया था। अब या तो वो गैलेक्सी के ऑफिस पहुंचा होगा या आपके साथ यहाँ लौटा होगा। आप बताइए क्या हुआ था? जवाब ये सोच कर दीजिएगा कि गैलेक्सी के ऑफिस पहुंच जाने के बाद उस ट्रंक का किसी काशीनाथ के घर से बरामद होना नामुमकिन था। सुमन ने जवाब न दिया। ये भी ध्यान रखिएगा कि गैलेक्सी से दरियाफ्त किया जा सकता है कि ट्रंक वहां पहुंचा था या नहीं। वो लोग हाँ में जवाब देना अफोर्ड नहीं कर सकेंगे क्योंकि, जैसा कि मैंने पहले ही कहा, गैलेक्सी से ट्रंक काशीनाथ के घर नहीं पहुंच सकता। वो ट्रंक मैं अपने साथ लाई थी। क्यों? क्योंकि यहाँ उस रकम की जरूरत थी। किसको? मुझको। नीलम बोली। कौन शख्स? वो काशीनाथ। काशीनाथ? ये नाम मैंने अभी आपकी जुबानी ही सुना है। यानी कि असल में उसका कोई और नाम है? हाँ। क्या? मायाराम। मायाराम बावा। और ये मायाराम उर्फ काशीनाथ आपको ब्लैकमेल कर रहा था? हाँ। किस बिना पर? वो मैं नहीं बता सकती। क्यों नहीं बता सकती?
बस नहीं बता सकती, या यूं कहिए कि बताना जरूरी नहीं समझती। क्या जरूरी है या क्या नहीं जरूरी है, इसका फैसला हम करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता। वो बात मेरी जाती जिंदगी से ताल्लुक रखती है। मैं अपनी जाती जिंदगी का कोई अंधेरा पहलू आप लोगों के सामने उजागर नहीं करना चाहती। ब्लैकमेल में दो जानों का दखल होता है, एक जिसको ब्लैकमेल किया जाता है और दूसरा जो ब्लैकमेल करता है। जो बात आप अपनी जुबान पर नहीं लाना चाहती, वो ब्लैकमेलर से भी जानी जा सकती है। जान लीजिए। किसने रोका है? आप समझती हैं कि ब्लैकमेलर कुछ नहीं बताएगा? मेरे ख्याल से तो नहीं बताएगा। बताएगा तो एक जुर्म का इकबाल करेगा। ऐसा खामखा कौन करता है? आपको बताने से क्या ऐतराज है? बताया तो। मैं अपनी जाती जिंदगी का कोई अंधेरा पहलू आप लोगों के सामने उजागर नहीं करना चाहती। ऐसा था तो ब्लैकमेल का जिक्र ही क्यों किया? मजबूरन किया। क्या मजबूरी थी? मैं जानती हूँ कि आप महज ट्रंक की वजह से यहाँ नहीं आए हैं। ट्रंक मायाराम के पास कैसे पहुँचा, इसका जवाब जान लेना भी आप लोगों के लिए कोई बड़ी बात नहीं। असल में आप उस कत्ल की वजह से यहाँ आए हैं जो कि झंडेवालान की एक बनती इमारत की तेरहवीं मंजिल पर हुआ। लिहाजा वो ट्रंक उस कत्ल की वजह है। यही समझ लीजिए। क्या किस्सा है? मेरे से सात लाख की रकम की मांग की गई थी। मेरे पास ऐसी रकम नहीं थी। मेरे पति गैलेक्सी में अकाउंटेंट की नौकरी करते हैं। उनके सदके मैंने चुपचाप गैलेक्सी से सात लाख रुपए उधार मांगे थे। मुझे ब्लैकमेलर का हुक्म था कि वो रकम मैं खुद पहुंचाने की जगह किसी और के जरिए पहुंचाऊं। नतीजतन मैंने ये काम सुमन को सौंपा। परसों सुमन ब्लैकमेलर को सौंपने के लिए ही ट्रंक लेकर निकली थी, लेकिन हालत कुछ ऐसे बन गए कि ट्रंक ब्लैकमेलर तक तो पहुंचा नहीं, टैक्सी में रह गया और फिर थाने पहुंच गया आईसी। लेकिन यूं ब्लैकमेलर की डिमांड तो खत्म हो नहीं गई थी, इसलिए ट्रंक गैलेक्सी जाने की जगह वापस यहाँ पहुंच गया। मैं बीच में टोकने की माफी चाहता हूँ, लेकिन ये जो कुछ आप कह रही हैं, आप इसे साबित कर सकती हैं।
इत्तफाक से कर सकती हूँ। कैसे? ब्लैकमेलर ने अपनी पिछली मांग एक चिट्ठी में लिख कर भेजी थी। वो चिट्ठी मेरे पास है। दिखाइए। नीलम ने बेडरूम से चिट्ठी लाकर जनकराज को सौंपी। जनकराज ने बड़े गौर से वो चिट्ठी पढ़ी। रकम के हवाले में इसमें पांच को काट के साथ किया गया है। जनकराज बोला, जो कि ब्लैकमेलर के लालच का नतीजा है। नीलम बोली, ऐसा ब्लैकमेलर ने किया होगा? और कौन करेगा? उसने अपनी मांग पहले ही सात लाख क्यों न राखी? बाद में इरादा बना होगा जरा और लंबी लार टपकाने का। एक लफ्ज के दम पर टाइपिंग के बारे में कुछ कहना मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि शब्द सात जो पांच को काट कर ऊपर टाइप किया गया है, टाइपराइटर से टाइप किया गया है। लूथरा ने भी आगे झुककर चिट्ठी का मुआयना किया। इसका क्या मतलब हुआ? जनकराज बोला। मुझे क्या मालूम, नीलम बोली। लगता है पांच लाख की मांग वाली चिट्ठी किसी और ने टाइप की थी और मांग की रकम को बढ़ाने के लिए पांच की जगह सात किसी और ने किसी और टाइपराइटर पर टाइप किया था। नीलम खामोश रही। जब आपको चिट्ठी मिली थी तो इस पर क्या दर्ज था? पांच या सात? नीलम हिचकिचाई। ओह, कम ऑन। जनकराज बोला, जब आप इतनी बड़ी बात कबूल कर सकती हैं कि आपको ब्लैकमेल किया जा रहा था तो उसके मुकाबले में तो ये मामूली बात है। मुझे ध्यान नहीं। नीलम बोली। ध्यान कीजिए। इसमें ध्यान करने वाली क्या बात है? सुमन बोली, जब ट्रंक में सात लाख रुपए हैं तो जाहिर है कि चिट्ठी में पांच को काट के साथ इसे भेजने से पहले ही कर दिया गया होगा। हूँ। तो ट्रंक डिलीवर करने के लिए आप गई थी? हाँ। चिट्ठी में दर्ज है डिलीवरी के बाबत अगला कदम आपको फोन पर बताया जाने वाला था। क्या बताया गया था आपको? जरा तफसील से बयान कीजिए। सुमन ने किया। इस लिहाज से जनकराज बोला, ये तो नहीं कहा जा सकता था कि ट्रंक आप टैक्सी में भूल गई थी। आप तो उसे जानबूझकर टैक्सी में छोड़कर चल दी थी। किसी वजह से ब्लैकमेलर ही उसे टैक्सी में से क्लेम नहीं कर पाया था। ट्रंक क्योंकि थाने पहुंच गया था इसलिए उसे क्लेम करने के लिए यही कहना मुनासिब था कि मैं उसे टैक्सी में भूल गई थी।
बहरहाल ट्रंक वापस यहाँ पहुँच गया। अब इसकी दूसरी मर्तबा यहाँ से रवानगी का किस्सा बयान कीजिए। रकम की डिलीवरी के लिए नीलम बोली ब्लैकमेलर ने मुझे नए निर्देश जारी किए थे। कैसे? ऐसी ही एक और चिट्ठी लिखकर? नहीं। तो टेलीफोन किया होगा? नहीं। तो फिर? उसने अपना आदमी यहाँ भेजा था जो मेरे से रूबरू बात करके गया था। कौन आदमी? क्या बोला वो? बोला, मायाराम का निर्देश था कि मैं रकम के साथ झंडेवालान की उस इमारत की तेरहवीं मंजिल पर पहुंचूं, आप पहुंचे? पहुंचाएं। सुमन जल्दी से बोली, रकम पहुंचाने का काम मेरे जिम्मे था। पहले की तरह, जैसा कि चिट्ठी में दर्ज है। लेकिन ये तो अभी कह रही थी कि रकम के साथ इन्हें पहुंचने के लिए कहा गया था। वो यूं ही कुछ लफ्जों की हेराफेरी थी। असल में ये यही कहना चाहती थी कि इन्होंने रकम को वहां पहुंचाने का इंतजाम करना था। यानी कि रकम लेकर आप वहां गई थी? हाँ। कैसे? टैक्सी पर। बाहर दो दो कारें मौजूद हैं। वो क्या आप लोगों की? उसका साथी, जोड़ीदार, हरिदत्त पंत। नहीं। यानी कि मकतूल? हाँ, हमारी है। तो? मुझे कार चलाने नहीं आती। ओ, तो आप टैक्सी से झंडेवालान गई? हाँ। उस टैक्सी ड्राइवर को तलाश किया जा सकता है, शौक से कीजिए। अगर आप झंडेवालान गई होने के बाबत झूठ बोल रही हैं तो आप क्यों कान देते हैं मेरे झूठ की तरफ? जब सच झूठ परखने का जरिया उस टैक्सी ड्राइवर की सूरत में आपको दिखाई दे रहा है तो पहले सच को परख ही क्यों नहीं लेते? समझ लीजिए कि परख लिया। आपका इतना कॉन्फिडेंस से इस बात का जिक्र करना ही सबूत है कि आप टैक्सी पर सवार हुई थी और झंडेवालान गई थी। अब आगे बढ़िए। निर्देश के मुताबिक मैं बनती इमारत की तेरहवीं मंजिल पर पहुंची। वहां लंगड़े की जगह मुझे उसका साथी मिला। मैं लंगड़े की बाबत पूछा तो वो बोला, उस्ताद ने रकम कलेक्ट करने के लिए उसे भेजा था। मुझे यकीन न आया। क्यों? क्यों यकीन न आया?
क्योंकि अगर लंगड़े ने अपने जोड़ीदार का ऐसा भरोसा करना होता तो वो तभी ट्रंक न ले गया होता जबकि वो ट्रंक की बाबत लंगड़े का मैसेज लेकर यहाँ आया था। ठीक। फिर क्या हुआ? मैंने उसे रकम सौंपने से इनकार कर दिया तो उसने अपना असली रंग दिखा दिया। वो मुझे धमकाने लगा कि मैंने ट्रंक उसे न सौंपा तो वो मुझे जान से मार डालेगा। इस इरादे से वो मेरी तरफ बढ़ा तो मैं दहशत खा गई। अपनी जान और माल की रक्षा के लिए मैंने रिवाल्वर निकल ली। रिवाल्वर निकल ली? जनकराज हैरानी से बोल, आपके पास रिवाल्वर कहाँ से आई? यहाँ एक रिवाल्वर मौजूद थी जो कि इस कोठी के भूतपूर्व मालिक पिपलोनिया साहब की मिल्कियत थी, रजिस्टर्ड, लाइसेंसशुदा। हाँ, नीलम बोली। मेरे पति मिस्टर पिपलोनिया के कानूनी वारिस थे इसलिए। रिवाल्वर की कहानी में फिर सुनूंगा, बहरहाल इन्हें अपनी बात मुकम्मल करने दीजिए। तो आप हथियारबंद होके यहाँ से गई थी? हाँ, सुमन बोली। क्यों? वजह आप खुद समझ सकते हैं। मैं एक नौजवान कुमारी लड़की हूँ जिसे कि एक मोटी रकम के साथ रात के वक्त एक सुनसान जगह पर बुलाया जा रहा था। रिवाल्वर यहाँ उपलब्ध थी। अपनी हिफाजत के लिए मुझे उसे साथ ले जाना सूझना क्या बड़ी बात थी? कोई बड़ी बात नहीं थी। तो आपने रिवाल्वर उस शख्स पर तान दी? हाँ, लेकिन उस पर तो रिवाल्वर की धमकी का कोई असर ही नहीं हुआ। वो तो एक शैतान की तरह क्रूर हंसी हंसता मेरी तरफ बढ़ता ही चला आया। तब मुझे वो सिर्फ रकम की फिराक में ही न लगा। मुझे लगा कि वो मेरी इज्जत लूटने का भी इरादा रखता था। लिहाजा अपनी रक्षा करने के लिए मुझे उस पर गोली चलानी पड़ी। कितनी बार गोली चलाई आपने? सिर्फ एक बार। एक ही गोली ने उसका काम कर दिया था और वो औंधे मुंह मेरे सामने फर्श पर ढेर हो गया था। प्रदीप सकपकाया, उसके चेहरे पर गहन व्यग्रता के भाव आए। आप कुछ कहना चाहते हैं? जनकराज बोला। प्रदीप एक क्षण खामोश रहा, फिर उसने इनकार में सिर हिलाया। आपने जनकराज फिर सुमन की ओर आकर्षित हुआ उसे गोली लगती देखी थी? देखी तो नहीं थी, सुमन बोली। वहां अंधेरा था और अंधेरे में ऐसा कुछ देख पाना संभव नहीं था, लेकिन गोली तो उसे यकीनन लगी थी। कैसे मालूम?
मेरे गोली चलाते ही उसने कलेजा पकड़ लिया था और फिर औंधे मुंह मेरे सामने फर्श पर गिरा था। आपने पहले कभी गोली चलाई? नहीं। तो फिर पहली ही बार इतनी एक्यूरेसी से ऐन निशाने पर गोली आप कैसे चला पाई? इत्तफाक से यूं चल गई गोली। सुमन लापरवाही से बोली। लेकिन इंस्पेक्टर साहब एकाएक नीलम बोली पड़ी, गोली इसने नहीं, मैंने चलाई थी।
बाहरी शक्तियों से निर्देशित होने वाले लोग हैं।
दीदी। सुमन तीखे स्वर में बोली। और मुझे रिवाल्वर हैंडल करने का खूब तजुर्बा है। दीदी चुप करो, तू मुझे चुप नहीं करा सकती। थोड़ी देर के लिए मैं तेरी बातों में आ गई थी, लेकिन मेरी अंतरात्मा को ये गवारा नहीं कि मेरा गुनाह तू अपने सिर ले। दीदी, आपको सूरज की कसम जो आपने एक भी और लफ्ज जुबान से निकाला, इस घड़ी मुझे कोई कसम खामोश नहीं कर सकती। मैं यूं खुदगर्जी का दामन नहीं थाम सकती। मेरे मर्द ने तेरा ख्याल रखने की जिम्मेदारी मुझे सौंपी है, मैं उस जिम्मेदारी से मुंह नहीं मोड़ सकती। मैं उस शख्स की बीवी हूँ जो कहता है, बाह जीना दी पकड़िए, सिर दीजे बाह न छड़िए। मैंने तेरी बाह पकड़ी है, मेरा सिर कट जाए, मैं तेरी बाह नहीं छोड़ सकती। दीदी होश में आओ। होश में ही तो आई हूँ। तेरी बातों में आकर मैं पहले होश खो बैठी थी, लेकिन अब मैं होश में आ गई हूँ। इसलिए तू मुझे चुप न करा, बल्कि खुद चुप होके बैठ। क्या माजरा है? जनकराज उलझनपूर्ण स्वर में बोला। इंस्पेक्टर साहब, ये लड़की झूठ बोल रही है। ये मुझे बचाने के लिए कत्ल का इल्जाम अपने सिर लेने की कोशिश कर रही है। हकीकत ये है कि ट्रंक के साथ मैं झंडेवालान गई थी। पंत के जरिए मुझे जो संदेशा मिला था वो ये था कि ट्रंक के साथ मैंने मैंने उस बनती इमारत की तेरहवीं मंजिल पर पहुंचना था जहां की मायाराम मुझे मिलता। मैं वहां पहुंची थी तो वहां मायाराम की जगह पंत मौजूद था जिसने कि ट्रंक मेरे से जबरदस्ती छीनने की कोशिश की थी। उसका मेरी इज्जत पर हाथ डालने का भी इरादा था। तब मैंने पिपलोनिया साहब वाली रिवाल्वर से, जिसे कि मैं साथ लेके गई थी, उस पर गोली चलाई थी और वो मेरे सामने कलेजा थामकर फर्श पर गिरा था। औंधे मुंह? हाँ। आपको ठीक से याद है कि वो औंधे मुंह फर्श पर गिरा था? हाँ। वो हौलनाक नज़ारा क्या मैं इतनी जल्दी भूल सकती हूँ? गिरने के बाद उसके जिस्म में कोई हिलडुल हुई थी?
नहीं, बिल्कुल नहीं। वो जैसे गिरा था वैसे ही गिरा पड़ा रहा था। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी इस बात की तस्दीक करती है। गोली उसकी छाती में एन उसके दिल पर लगी थी और उसकी तत्काल मृत्यु हो गई थी। यानी कि धराशायी होने से पहले ही वो मर चुका था। यानी कि धराशायी होने के बाद उसके जिस्म में कोई हिलडुल मुमकिन नहीं थी। ले, प्रदीप के मुंह से निकला। आप फिर कुछ कहना चाहते हैं? जनकराज उसे घूरता हुआ बोल। इंस्पेक्टर साहब, प्रदीप धीरे से बोला, जब हर किसी पर अपनी कांशंस का दबाव हावी है तो मेरे ख्याल से मुझे भी अपनी कॉन्शियस की आवाज़ सुननी चाहिए और कुछ कहना चाहिए। क्या? क्या कहना चाहते हैं आप? कल रात इन दोनों के यहाँ लौटने के और इस कत्ल की खबर पाने के बाद मैं भी झंडेवालान गया था। आप भी गए थे? जी हाँ। क्यों? क्योंकि जैसे वाकयात लौटकर इन दोनों ने बयान किए थे, उनसे मुझे लगा था कि जरूरी नहीं था कि वो शख्स मर ही गया था, वो सिर्फ घायल भी हो सकता था। अगर वो गंभीर रूप से घायल होता तो जल्दी डॉक्टरी इमदाद मिलने से बच सकता था। अगर वो इतना गंभीर घायल न हुआ होता तो वो खुद ही वहां से उठकर चल दिया हो सकता था। वहां क्या हुआ था, इस बात की तस्दीक करने के लिए मैं वहां गया था। मैं क्वालिफाइड डॉक्टर हूँ। अगर वो शख्स मरा नहीं था तो मैं उसके किसी काम आ सकता था। काफी महान ख्यालात है आपके। क्या देखा अपने वहां? अब जबकि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तक उपलब्ध है तो आपको मालूम ही है कि मैंने क्या देखा होगा। वो मरा पड़ा था? हाँ, लेकिन मैंने लाश को औंधे मुंह पड़ा नहीं देखा था। मैंने उसे प्रदीप एक एक शब्द पर जोर देता हुआ बोला। अपने एक पहलू के बल फर्श पर लुढ़का पड़ा देखा था। अपने डॉक्टरी आजमाने के लिए आप ही ने उसे एक पहलू के बल लुढ़का दिया होगा। Never, I never touched him. मैंने फासले से ही उसका मुआयना किया था। अंधेरे में फासले से क्या दिखाई दिया होगा? मेरे विजिट बैग में टार्च हमेशा रहती है। वो टार्च तब भी मेरे पास थी। मैंने टार्च की रोशनी में उसका मुआयना किया था और अपने उसे एक पहलू के बल लुढ़का पड़ा पाया था। हाँ, औंधे मुंह नहीं?
नहीं। लेकिन आपके सामने वो नीलम की तरफ घूमा, वो औंधे मुंह फर्श पर गिरा था और फिर नहीं हिला था। हाँ। आप भी वो सुमन की ओर घूमा इस बात की तस्दीक करती हैं। हाँ, सुमन बोली। वो रिवॉल्वर कहाँ है जो आप किन्हीं पिपलोनिया साहब की बताती हैं? मेरे पास है। नीलम बोली। आप समझती हैं न कि जो कहानी अभी आपने बयान की है उसकी रूह में रिवॉल्वर मर्डर वेपन का दर्जा रखती है। मैंने अपनी इज्जत बचाने के लिए गोली चलाई थी। किसी भी वजह से चलाई थी, लेकिन चलाई थी और उससे कोई मरा था, इस लिहाज से मौत की वजह बनने वाला हथियार मर्डर वेपन ही तो कहलाएगा। नीलम खामोश रही। जवाब दीजिए। जनकराज जिदभरे स्वर में बोला। कहलाएगा। नीलम धीरे से बोली। क्या? मर्डर वेपन जो कि इस वक्त यहाँ मौजूद है आपके कब्जे में? हाँ, लेकिन मर्डर वेपन पर तो पुलिस पहले ही काबिज हो चुकी है। मर्डर वेपन हमारे पास है और उसकी बाबत जो साबित किया जाना जरूरी है वो पहले ही साबित किया जा चुका है। लेकिन वो तो वो तो यहाँ, वो घर में है। वहां है जहां की कल की वारदात के बाद घर लौटकर अपने उसे रखा था। हाँ, वो अभी भी वहीं होगा। होना तो चाहिए। जाके देखिए, है तो लेके आइए। चेहरे पर भारी सस्पेंस के भाव लिए नीलम उठी और भारी कदमों से वहां से वहां से रुखसत हो गई। पीछे मुकम्मल सन्नाटा छाया रहा। वो लौटी तो रिवाल्वर उसके हाथ में थी जिसे कि उसने खामोशी से जनकराज के हवाले कर दिया। जनकराज रिवाल्वर का मुआयना करने लगा। तो फिर वो बोला, ये है वो रिवाल्वर जिससे अपने गोली चलाई थी? हाँ। नीलम बोली। जब आप इसे साथ लेकर गई थी तो ये पूरी भरी हुई थी? हाँ। इस घड़ी इसमें पांच गोलियां मौजूद हैं। एक मैंने चलाई थी। घर में और गोलियां मौजूद हैं? हाँ, है। फिर भी आपने एक खाली जगह भरने की कोशिश न की? मुझे सूझा तक नहीं था। जो और गोलियां घर में मौजूद हैं वो लेकर आइए।
नीलम फिर वापस बेडरूम में गई और गोलियों का डिब्बा लेकर आई। उस घड़ी जनकराज रिवाल्वर में मौजूद गोलियाँ निकालकर अपनी हथेली पर रखे उनका मुआयना कर रहा था। उसने एक गोली लूथरा को थमाई और बड़े अर्थपूर्ण ढंग से उसकी तरफ देखा। लूथरा भी गोली का मुआयना करने लगा। फिर दोनों ने मिलकर डिब्बे में मौजूद गोलियों का भी मुआयना किया। आखिरकार उन्होंने डिब्बा, रिवाल्वर और गोलियाँ मेज पर एक तरफ रख दी। पहले ये रिवाल्वर कब इस्तेमाल की गई थी? जनकराज बोला। मालूम नहीं। नीलम बोली। यानी कि जब से मैं रिवाल्वर, ये गोलियाँ आपके हवाले हुई हैं, तब से इस्तेमाल नहीं की गई है? नहीं। कोई खास बात है। बहुत खास बात है। क्या? ये कि आप बहुत खुशकिस्मत है, जी। नीली छतरी वाले को आप पर ऐसी मेहर है कि आपका उल्टा काम भी सीधा होता है। क्या मतलब? मैडम, आपने कोई कत्ल नहीं किया। जी। इसलिए किसी कत्ल का कोई इल्जाम वो सुमन से बोला अपने सर लेना आपके लिए जरूरी नहीं। सुमन भी भौचक्की सी उसका मुंह देखने लगी। लेकिन प्रदीप बोला, वो आदमी, वो आदमी जो वहां मरा पड़ा मैंने खुद अपनी आंखों से देखा था। वो इनकी चलाई गोली से नहीं मरा था। लेकिन नीलम आवेशपूर्ण स्वर में बोली, गोली चलाते ही मैंने खुद उसे अपने सामने गिरते देखा था। अगर मेरी चलाई गोली उसे नहीं लगी थी तो। यानी कि सुमन बोली, इनका निशाना, निशाने का कोई दखल नहीं। तो फिर क्या माजरा है? प्रदीप बोला। ये खाली कारतूस हैं, जनकराज बोला, इनमें गोलियां हैं ही नहीं। ये देखिए। उसने मेज पर से एक गोली उठाकर उसकी केप उमेठी और भीतर की कैविटी उन्हें दिखाई। ये तमाम की तमाम गोलियां जनकराज बोला, डिब्बे वाली भी और रिवाल्वर वाली भी महज पटाखे हैं जो चलाए जाने पर सिर्फ आवाज और धुआं कर सकते हैं। मैडम, भले ही आप घर से ही कत्ल का इरादा लेकर रवाना हुई होती, लेकिन आप कत्ल करने में सक्षम नहीं थी। You were not equipped to kill too. तो फिर वो नीलम बोली, मेरे घोड़ा खींचने के बाद वो पछाड़ खाकर मेरे सामने क्यों कर गिरा? क्योंकि उसे नहीं मालूम था कि आपकी रिवाल्वर में भरी गोलियां नकली थी। अपने घोड़ा खींचा था तो वो समझा था कि इत्तफाक से आपका निशाना चूक गया था, लेकिन निशाना बार बार नहीं चूकने वाला था, इसलिए उसने।
जाहिर किया कि आपकी चलाई पहली ही गोली उसे लग गई थी ताकि आप और कोई गोली चलाना जरूरी न समझती। ये बात दीगर है कि आप सारी गोलियां भी उस पर चला देती तो उसका कुछ बिगड़ने वाला नहीं था। मैडम, उस चालाक आदमी की अतिरिक्त होशियारी ने आपकी जान बचाई। अगर वो पहली ही गोली लग जाने पर गिर के मर जाने का अभिनय न करता तो पाँच सेकंड में उसे मालूम हो जाता कि आपका निशाना नहीं चूक रहा था, आपकी चलाई गोलियां नकली थी। फिर कोई बड़ी बात नहीं कि वो सब कुछ वहां होता जिसका कि आपको अंदेशा था। नीलम के शरीर ने जोर से झुरझुरी ली। लेकिन प्रदीप बोला, कत्ल तो हुआ, वो आदमी तो मरा, इनके मारे नहीं मरा। इन दोनों के वहां से रुखसत हो जाने के बाद वहां कोई और पहुंचा जिसने कि तब उठकर खड़े होते उस शख्स को गोली मार दी, असली गोली मार दी जो उसके दिल में से गुजरी, जो उसकी तत्काल मृत्यु की वजह बनी और जिसकी वजह से लाश एक पहलू के बल फर्श पर जाकर गिरी। ओ, लिहाजा मेरा ही दावा ठीक है कि मर्डर वेपन पुलिस की कस्टडी में है। ये रिवॉल्वर मर्डर वेपन नहीं, इससे न कोई कत्ल हुआ है, न हो सकता था। नीलम और सुमन दोनों ने साफ साफ चैन की सांस ली। आपकी जानकारी के लिए मर्डर वेपन ही नहीं, मर्डरर भी पुलिस के कब्जे में है। मर्डरर भी? नीलम के मुंह से निकला, जिसके खिलाफ कि मैंने इतनी मेहनत से इतना मजबूत केस खड़ा किया है। आप लोगों के ड्रामेटिक इकबालिज्म ने तो मेरे केस की हवा ही निकाल दी थी। किसके खिलाफ केस खड़ा किया है आपने? प्रदीप उत्सुक भाव से बोला। उस शख्स के खिलाफ जो कि इस वक्त पहाड़गंज थाने की हवालात के सींखचों के पीछे बंद है। कौन? नीलम बोली। वही जो अपना नाम काशीनाथ बताता है, लेकिन जिसे आप मायाराम के नाम से जानती है। वो वो गिरफ्तार है? जी हाँ, अपने जोड़ीदार हरिदत्त पंत के कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार है। मेरे पास उसके खिलाफ बड़े पुख्ता सबूत हैं, लेकिन कत्ल का कोई उद्देश्य मेरी निगाह नहीं था। मुझे खुशी है कि अब कत्ल का उद्देश्य भी मेरी समझ में आ गया है। क्या उद्देश्य है कत्ल का?
यही कि उसका जोड़ीदार पंत नाम का वो आदमी उसके काबू में नहीं रहा था और अपनी खिचड़ी अलग पकाने की सोचने लगा था। ब्लैकमेल में हिस्से की जगह वो पूरे माल पर काबिज होने के ख्वाब देखने लगा था। मैडम, मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आपके पास वो अपने उस्ताद के भेजे नहीं पहुँचा था, बल्कि उस्ताद की जानकारी के बिना खुद यहाँ चला आया था। किसी से हिस्सा न बंटाना पड़े तो सात लाख कोई छोटी मोटी रकम नहीं होती। आपने वो रकम चुपचाप उसे सौंप दी होती तो वो यकीनन उसे खुद डकार जाता और फिर या तो इस बात से मुकर जाता कि उसने आपसे कोई रकम हासिल की थी या फिर ऐसा गायब होता कि उस्ताद को ढूंढे न मिलता। ओ, लेकिन जाहिर है कि किसी तरीके से उस्ताद को उसके नापाक इरादों की भनक लग गई और उसने उसे उसकी बदनीयती की सजा दे डाली। भनक कैसे लग गई? मालूम नहीं, लेकिन मालूम हो जाएगा कैसे? वो खुद बताएगा। नहीं बताएगा तो खता खाएगा। एक बार कोई बंदा पुलिस के काबू में आ जाए और फिर गा गा कर सब कुछ खुद ही न बताए, ऐसा कहीं होता है। ओ, अब जरा ट्रंक पर वापस लौटिए। आप ट्रंक अपने साथ लेके गई थी? ये भी कोई पूछने ही बात है। वो ट्रंक ही तो डिलीवर करने में गई थी। ट्रंक आपके साथ वापस लौटा होगा। नहीं। वजह? उस आदमी से उलझते वक्त घबराहट में वो मेरे हाथ से निकल गया था और फिर मुझे ढूंढे नहीं मिला था। सच पूछिए तो सुमन बोला, हमने उसे ज्यादा तलाश भी नहीं किया था क्योंकि हमें वहां से निकल भागने की जल्दी थी। वो कोई सुई तो नहीं था, एक खास बड़ा अदद था, उसे तलाश करने में क्या दिक्कत थी? अंधेरे में वो हमें नहीं दिखाई दिया था। नीलम बोली, फिर मुझे ये भी अंदेशा था कि वो वहां के फ्लोर से लुढ़क कर नीचे कहीं जा गिरा था। तेरह मंजिल नीचे या रास्ते में ही कहीं। उस बाबत पड़ताल करने का टाइम हमारे पास नहीं था। हैरानी की बात है कि आपने इतनी बड़ी रकम से इतनी आसानी से किनारा कर लिया। घबराहट में ऐसा हुआ हो सकता है। प्रदीप बोला, आप ये न भूलिए कि इनकी निगाह में वहां एक कत्ल होके हटा था। मैं मुतमिन तो नहीं इस बात से, लेकिन चलिए मान लेता हूँ। मैडम। जनकराज बोला, वो नीलम की तरफ घुमा, आप जरा ब्लैकमेल वाली बात पर फिर से आइए। नीलम ने प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। ये सिलसिला कब से जारी था?
यही कोई एक महीने से। अब तक कितना पैसा वो आपसे झटक चुका था? मैं इसका जवाब दूंगी तो आप सवाल करेंगे कि वो रकम मेरे पास कहाँ से आई? नहीं करूंगा। वादा। नौ लाख। एक मुश्त। तीन किश्तों में। तीन तीन लाख की तीन किश्तों में? नहीं। पहली मांग दो लाख की थी, फिर तीन लाख की, फिर चार लाख की। और अब पांच लाख की, जो कि किसी करिश्माई तरीके से बढ़कर सात लाख की हो गई। यही समझ लीजिए। आगे ये सिलसिला कब तक चलता? वो कहता था कि इस बार वाली किश्त आखिरी थी। आपको उसकी बात पर यकीन था? सीधे से तो यकीन नहीं था, लेकिन उसकी अपनी कोई प्रॉब्लम हो सकती थी जिसकी वजह से वो मेरा पीछा छोड़ सकता था। ऐसे छोड़ता तो नहीं कोई पीछा। नीलम खामोश रही। ब्लैकमेल की बुनियाद क्या थी? ये सवाल आप पहले भी पूछ चुके हैं। मेरा जी जवाब पहले था, वो ही अब है। इस बाबत मैं आपको कुछ नहीं बता सकती। हर्ज क्या है? है कोई हर्ज? अच्छा, इतना तो बताइए कि आप उस शख्स से, ब्लैकमेलर से पहले से वाकिफ थी या ब्लैकमेलिंग की शुरुआत से ही वाकफियत हुई थी? नीलम एक क्षण हिचकिचाई और फिर बोली, पहले से वाकिफ थी। यानी कि वो आपकी गुज़श्ता जिंदगी के किसी अंधेरे पहलू का जामिन है। नीलम खामोश रही। ऐसा क्या किया था कभी आपने जिसकी खबर आम हो जाने की आपको इतनी दहशत है कि आप किसी की जुबान को दौलत का ताला लगाने को तैयार थी? आप ये कोशिश बंद कीजिए। इस बाबत मैं कुछ नहीं बताने वाली। कहीं आप पहले भी तो कत्ल नहीं कर चुकी? एक क्या, कई कर चुकी हूँ। ये सवाल पूछने से बाज नहीं आएंगे तो आपका भी कर सकती हूँ। जनकराज हड़बड़ाया। आप मजाक कर रही हैं। वो बोला। नीलम परे देखने लगी। आप भूल रही हैं कि जो शख्स आपको ब्लैकमेल कर रहा था वो गिरफ्तार है। जो बात आप अपनी जुबान पर नहीं लाना चाहती वो उससे भी कुबुलवाई जा सकती है।
मेरा सारी दुनिया पर जोर नहीं, मेरा सिर्फ अपने पर जोर है, जो कि आप आजमा रही हैं। हाँ, अमूमन पुलिस की हमदर्दी ब्लैकमेल के शिकार के साथ होती है। आप पुलिस को अपनी तरफ नहीं देखना चाहती? मुझे किसी की हमदर्दी की जरूरत नहीं। आपकी बातों से, आपके तेवरों से, आपके मिजाज से जाहिर होता है कि आप बड़े स्ट्रांग कैरेक्टर वाली महिला है। फिर भी आप एक लंगड़े अपाहिज शख्स से दब गई, उससे मुतवातर ब्लैकमेल होती रही तो वजह तो कोई करारी ही होगी। मेरे लिए जो वजह मेरे लिए करारी है वो जरूरी नहीं कि कायदे कानून के लिए भी करारी हो। अब छोड़ न। एकाएक लूथरा उसे कोहनी मारता हुआ दबे स्वर में बोला। जनकराज सकपकाया, फिर उसने सहमति में सिर हिलाया और फिर एकाएक वो उठ खड़ा हुआ। नीलम ने चैन की सांस ली। सहयोग का शुक्रिया। जनकराज बोला, जाने से पहले एक बात मैं आप लोगों को बताकर जाना चाहता हूँ। मैं यहाँ सिर्फ ट्रंक के बाबत पूछताछ करने आया था। कत्ल का आप लोगों से कोई वास्ता हो सकता था, इसका मुझे सपने में ख्याल नहीं था और तो और मुझे ये तक ख्याल नहीं था कि ट्रंक की कत्ल के साथ कोई जुगलबंदी हो सकती थी। आप देवियों ने पुलिस को यहाँ पहुँचे देखा तो कूद कर इस नतीजे पर पहुँच गईं कि पुलिस को कत्ल से आपके वास्ते के खबर लग चुकी थी। नतीजतन आपकी वाणी ऐसी मुखर हुई कि जानकारी की गंगा जमुना बह निकली। मुझे खुशी है कि ऐसा हुआ। मुझे और भी खुशी होती अगर ये सिलसिला थोड़ा और आगे चलता और आप ब्लैकमेल की वजह भी बयान कर देती, लेकिन अफसोस कि आप बड़बोलेपन की उस हद तक न पहुंची। कोई कुछ न बोला। खैर, कोई बात नहीं। जो जानकारी हासिल हुई मैं उससे भी संतुष्ट हूँ। जैसे ट्रंक वाली बात का एक दूसरा सिरा था जिसे मैंने पकड़ा था और पकड़कर यहाँ तक पहुँचा था, वैसे ही ब्लैकमेल वाली बात का भी एक दूसरा सिरा है जिसे पकड़कर अब मैं ब्लैकमेलर तक पहुंचूंगा जो कि पूरी तरह से मेरी मुट्ठी में है। मैं देखता हूँ उस बाबत वो क्या राग अलापता है। बहरहाल सहयोग का शुक्रिया। पुलिसिए वहां से रुखसत हो गए। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। हाशमी लौट आया है, मुबारक अली बोला। विमल ने सिर उठाकर मुबारक अली की तरफ देखा। जो खोज खबर वो लाया है, मुबारक अली बोला, वो उसकी जुबानी सुनेगा या मैं अर्ज करूं?
विमल उस वक्त लोटस क्लब में कुशवाहा के ऑफिस में मौजूद था। कुशवाहा थोड़ी ही देर पहले उठकर कहीं गया था। पुलिस में तेरी पेशी हो गई? उसने पूछा। हाँ, बाप। मुबारक अली बोला। कैसी बीती? बढ़िया। जैसे होना चाहिए था, वैसी सब कुछ हुआ। उधर तो वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में नहीं बोला था? नहीं बोला था, बाप। हुआ बोला पर बहुत वो। मुबारक अली दांत निकालता क्या कहते हैं, अंग्रेजी में काबू करना पड़ा था, बहुत जास्ती काबू करना पड़ा था वरना जुबान का पता लगता था कि कब फिसल जाती। हमारे जमूरे का क्या हाल है? बुरा हाल है। पहाड़गंज थाने में बंद है। गला फाड़ फाड़ कर अपनी बेगुनाही की दुहाई दे रहा है, पर कोई सुनने वाला नहीं, कोई यकीन करने वाला नहीं। गुड। बाप, अली वली कहते हैं कि पुलिस का फेरा मॉडल टाउन भी लग चुका है। वहां क्या हुआ? पता नहीं क्या हुआ। वो लूथरा ही बता सकता है कुछ उस बाबत। हूँ। हाशमी कहाँ है? बाहर मेरी टैक्सी में बैठे ला है। बुला के ला है। अभी। मुबारक अली चला गया। तभी फोन की घंटी बजी। विमल ने हिचकिचाते हुए फोन उठाया तो पाया कि लाइन पर लूथरा था। उसने सविस्तार बताया कि मॉडल टाउन में क्या हुआ था। लंगड़े की बाबत पुलिस का क्या प्रोग्राम है। कल सुबह दस बजे उसे तीस हजारी कोर्ट में पेश किया जाएगा और रिमांड हासिल किया जाएगा। तुम मेरी उससे एक मुलाकात फिक्स करा सकते हो? आज तो मुश्किल होगा क्योंकि अभी तो उसकी थाने में ही लंबी इन्वेस्टिगेशन होगी। डंडा परेड भी हो जाए तो बड़ी बात नहीं। कल कोर्ट में पता नहीं कितना वक्त लग जाए। कल सुबह सवेरे? आज से पहले? ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ और फिर आपको खबर करता हूँ। विमल ने रिसीवर रख दिया। हाशमी के साथ मुबारक अली वापस लौटा। हाशमी ने विमल का अभिवादन किया। बैठो, विमल बोला। हाशमी बैठ गया। मुबारक अली उसके करीब खड़ा रहा। क्या जाना, विमल बोला। वो पंडित हाशमी बोला जिसने सर्टिफिकेट जारी किया था, मर चुका है। वहां बाल विवाह आम बात है।
नाबालिग लड़की की उम्रदराज मर्द से शादी भी आम बात है, लेकिन शादी का ऐसा कोई सर्टिफिकेट जारी करने का कोई रस्मो रिवाज वहाँ नहीं है, इसलिए ऐसा कोई रिकॉर्ड रखे जाने का या कोई डुप्लीकेट कॉपी रखे जाने का सवाल नहीं है। सवाल तो नहीं है, लेकिन फिर भी शायद रखा हो। नहीं रखा। पंडित की जिंदगी में उसके पास मंदिर के परिसर में एक कमरा था जिसमें वो कोई चालीस साल से रहता आ रहा था और जिस पर छह महीने पहले हुई उसकी मौत के बाद से ताला लगा हुआ था। मैंने वो ताला खुलवा कर पंडित के सामान की एक एक चीज टटोली थी। वहां कोई डुप्लीकेट कॉपी नहीं थी, कोई रिकॉर्ड जैसा रजिस्टर, बही खाता नहीं था। हूँ। वो सर्टिफिकेट जरूर एक स्पेशल केस के तौर पर किसी खास जरूरत को मद्देनजर रखकर जारी कराया गया था। जारी कराया गया था कि क्या गारंटी है? जब कोई रिकॉर्ड नहीं तो क्या पता हमारे आदमी ने वो सर्टिफिकेट खुद बना लिया हो। ऐसा नहीं है। फोटोकॉपी पर से उस पंडित का हैंडराइटिंग बहुत लोगों ने पहचाना है। और किसी को उस गांव में नीलम और मायाराम की शादी की खबर नहीं है। मैंने जिस किसी से भी बात की, उसने शादी की बात पर हैरानी जाहिर की क्योंकि वहां के तो बच्चे बच्चे की जुबान पर है कि मायाराम नीलम को भगा के ले गया था। आई सी। जनाब, मायाराम की उस हरकत के लिए आज भी उस गांव, उस सारे इलाके में इतनी नाराजगी है कि बकिस्मती से मायाराम कभी वहां पहुंच गया तो गांव वाले उसे जूतों से मारेंगे। जहां उस शख्स के बारे में ऐसा रोष है, वहीं के एक पुजारी ने उसकी शादी करवाई और बाकायदा सर्टिफिकेट भी जारी किया। जरूर मोटी दक्षिणा के लालच में। तभी तो अपनी जिंदगी में उस पंडित ने उस शादी का कभी जिक्र न किया। जरूर गांव वाले मुबारक अली बोला उस बेजा हरकत के लिए उसकी भी, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में तजार कर देते। तभी तो आज भी वहां यही अफवाह कायम है कि मायाराम नीलम को गांव की एक नाबालिग लड़की को भगा कर ले गया था। कमाल है। विमल बोला, ऐसा आदमी ये दावा करता है कि अगर वो मर गया तो उसके गांव से सौ पचास आदमी इधर आएंगे और उसकी बेवा को घसीट कर वापस गांव ले जाएंगे। वो झूठ बोलता है। हाशमी बोला, अब तो ऐसा ही मालूम होता है।
गांव में उसकी ऐसी कोई गुडविल स्थापित नहीं। ये बहुत अच्छी खबर लाए हो हाशमी। हाशमी खामोश रहा। विमल भी कुछ क्षण खामोश रहा और फिर बोला, लेकिन शादी तो हुई थी। वो कमीना शादी की तस्वीरें दिखाता है। चुपके से मंदिर में ही हुई होगी। हाशमी बोला, कन्यादान भी पंडित ने ही कर दिया होगा। गवाह भी पंडित ही होगा। या उधर होगा कोई उसका जिगरी। मुबारक अली ने राय पेश की जिसने कन्यादान भी किया होगा और जो शादी का गवाह भी रहा हो। हर किसी का होता है। हो सकता है। जैसे मेरा तुकाराम था। खुद मेरी शादी में तुकाराम ने कन्यादान किया था और वागले इकलौता बाराती था। हाशमी के चेहरे पर उलझन के भाव आए। तू नहीं समझेगा। मुबारक अली शान से अपने और विमल की ओर इशारा करता हुआ बोला, बड़े लोगों की बातें हैं। मामू हाशमी बोला, तुम भी बड़े लोग। ये भी भांजा है। विमल बोला। मुबारक अली दांत। बहुत बड़ा कुनबा है, बाप। निकालता बोला, मेरे को तो खुद याद नहीं रहता कि मैं किस किस का मामू हूँ। विमल हंसा, फिर वो हाशमी से बोला, और कुछ? हाशमी ने इनकार में सिर हिला दिया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। जनकराज अपने थाने पहुंचा। अब लूथरा उसके साथ नहीं था। आना वो वहां भी चाहता था, लेकिन जनकराज ने बड़ी सख्ती से उसे वो छूट देने से इनकार कर दिया था। वो नहीं चाहता था कि उसके थानाध्यक्ष को इस बात की खबर लगती कि उसकी नौकरी से बेइज्जत करके निकाले गए एक ऐसे पुलिसकर्मी के साथ जुगलबंदी थी जिस पर कोर्ट में केस था और जो आइंदा दिनों में सजा पाकर जेल जा सकता था। उसने पाया कि थानाध्यक्ष उस वक्त थाने में नहीं था। वो अपने कमरे में जाकर बैठा जहां कि उसने मायाराम को तलब किया। लाकअप से निकलकर मायाराम को उसके कमरे में लाया गया। बैठो, जनकराज बोला। मायाराम उसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। उसकी बैसाखियां भी उसके खिलाफ सबूत था, लेकिन ये पुलिस की मेहरबानी थी कि वो उसे लौटा दी गई थी। अब कैसा मिजाज है? जनकराज बोला, कोई कस बल ढीले हुए या नहीं?
मायाराम ने बेचैनी से पहलू बदला। मैं खुला खेल खेलने का आदी हूँ, इसलिए किसी मामले में भी तुम्हें अंधेरे में नहीं रखना चाहता। सुबह तुम्हारी चाल में तुम्हारे एक सवाल का जवाब मेरे पास नहीं था। मायराम की भवें उठीं। तुमने सवाल कि तुम्हारे पास कत्ल का उद्देश्य क्या था? क्यों तुमने कत्ल किया था? अब मैं इस सवाल का जवाब दे सकता हूँ। अब मैं बता सकता सकता हूँ कि अपने पार्टनर का कत्ल तुमने क्यों किया। वो मेरा पार्टनर नहीं था। मायाराम दबे स्वर में बोला। तो क्या था? वो महज मेरा मददगार था। एक अपाहिज का मददगार था वो। यानी कि वॉलंटियर था, सोशल वर्कर था, दीनहीन दुखियारों की निस्वार्थ मदद करके अपना परलोक सुधारने में विश्वास रखता था। तुम्हारे जैसे और भी लूले लंगड़े उसकी चैरिटी लिस्ट पर थे? ऐसा तो नहीं था लेकिन। क्या लेकिन? वो मेरा पार्टनर नहीं था। था, बराबर था। अलबत्ता ये कह सकते हो कि जूनियर पार्टनर था, इसलिए तुम्हारे साथ उसकी हिस्सेदारी फिफ्टी फिफ्टी की नहीं, इंटी फाइव सेवेंटी फाइव की थी। जी। उसके घर से एक पैकेट बरामद हुआ था जिसमें सवा दो लाख रुपए थे। तुम्हारे आटे के कनस्तर में से छह लाख के ऊपर की रकम बरामद हुई थी। मेरा दावा है कि वो रकम मूल रूप से पौने सात लाख थी। बरामदी वाली रकम इससे जितनी कम थी, वो तुम पिछले दिनों अपनी अय्याशियों पर, रंडीबाजी के अपने खास शौक पर खर्च कर चुके हो। हरिदत्त पंत को शायद ऐसा खर्चीला कोई शौक नहीं था, इसलिए उसका हिस्सा बरकरार था। हिस्सा नौ लाख रुपए में हिस्सा, जिसको 25 और 75 की परसेंटेज में बांटा जाए तो जूनियर पार्टनर के हिस्से सवा दो लाख रुपए आए और बड़े खलीफा का बड़ा हिस्सा पौने सात लाख का हुआ। ये रकम तुमने किसी को ब्लैकमेल करके तीन किश्तों में हासिल की थी। चौथी किश्त सात लाख रुपए की वो बड़ी रकम थी जो कि ट्रंक में बंद थी और जिस पर तुम्हारे पार्टनर ने नियत मैली की थी, जिसकी मैली नियत की सजा तुमने उसका कत्ल करके दी थी। नहीं, बिल्कुल नहीं। मैंने तुम इस बात से इनकार करते हो कि तुम दोनों किसी को ब्लैकमेल कर रहे थे? अगर मकतूल तुम्हारा पार्टनर नहीं था, वो शौकिया तुम्हारे साथ चिपका हुआ था और तुम्हारी मदद कर रहा था, तो अकेले तुम किसी को ब्लैकमेल कर रहे थे?
हाँ, इनकार करता हूँ। तुम मूर्ख हो और समझते हो कि पुलिस भी तुम्हारी तरह मूर्ख है या तुम हमें मूर्ख बना सकते हो। तुम भूल रहे हो कि जिस बात से तुम इनकार कर रहे हो उसकी तस्दीक तुम्हारी ब्लैकमेलिंग का शिकार भी कर सकता है। कर चुका है। कर चुका है? हाँ, तभी मुझे मालूम है कि तुम तीन किश्तों में नौ लाख रुपए उससे झटक चुके हो और अब सात लाख की चौथी किश्त झटकने वाले थे। वो ऐसा कहती है कि मायाराम ने अपने होंठ काटे। जनकराज ठठाकर हंसा। इसे कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका। वो बोला, मैंने तो ब्लैकमेल के शिकार के शख्स का नाम नहीं लिया था। मैंने तो नहीं कहा था कि तुम्हारा शिकार कोई मर्द था या कोई औरत थी। अभी तुमने अपनी ही जुबानी कबूल किया कि तुम्हारी शिकार कोई औरत थी। मैंने कुछ कबूल नहीं किया। अभी तुमने नहीं कहा कि वो ऐसा कहती है। जुबान किसी की भी फिसल सकती है। ठीक है, तुम्हारा शिकार कोई औरत नहीं, औरत नहीं तो मर्द होगा, लेकिन है तो सही ना ऐसा कोई। यानी कि तुम कबूल करते हो कि तुम किसी को ब्लैकमेल कर रहे थे? नहीं। जब वो तुम्हारे सामने खड़ी होकर ये बात कहेगी तो तुम कैसे मुकरोगे? मैं नहीं करूंगा। मैं हकीकत बयान करूंगा। मैं कहूंगा कि वो झूठ बोल रही है, पुलिस के सिखाए पढ़ाए झूठ बोल रही है। हमारे सिखाए पढ़ाए? आप मेरे पीछे पड़े हैं। यूं आपका केस मजबूत होता है। वो जो इतने गवाह और है तुम्हारे खिलाफ, वो होटल का वेटर नंदू, वो टैक्सी वाला मुबारक अली, वो लड़की सीमा सिकंद, क्या वो भी हमारे सिखाए पढ़ाए हैं? जवाब ये सोच के देना कि तुम्हारे जिक्र के बिना हम उनमें से किसी के वजूद से भी वाकिफ नहीं थे। आप कभी ये साबित नहीं कर सकते कि मैं किसी को ब्लैकमेल कर रहा था। मैं कोशिश करता हूँ। ये चिट्ठी देखो। जनकराज न टाइप शुदा चिट्ठी मायाराम के सामने लहराई तो उसका कलेजा लर्जा। ये चिट्ठी क्या है तुम बखूबी जानते हो, लेकिन मौजूदा हालात में हर बात से बेखबर बनकर दिखाने की तुमने कसम खाई हुई है, इसलिए मैं ही बताता हूँ कि ये क्या है। ये ब्लैकमेल का अपने शिकार को लिखा मांग पत्र है और इसे जिस टाइपराइटर पर टाइप किया गया है वो तुम्हारे जोड़ीदार के घर से बरामद हुआ है। तो वो होगा ब्लैकमेलर। उसका कुकर्म आप मेरे पर क्यों थोप रहे हैं?
तुम्हारे दसों उंगलियों के निशान हमारे पास हैं, जो कि तुमने मर्डर वेपन पर से उठाए गए उंगलियों के निशान से मिलाने के लिए अपनी राजी से हमें दिए थे। अगर तुम्हारा ब्लैकमेल से या इस चिट्ठी से कुछ लेना देना नहीं तो ऐसा क्यों कर हुआ कि उस टाइपराइटर के कैरेज सरकाने वाले लिवर पर से हमें तुम्हारे बाएँ हाथ की पहली उंगली और अंगूठे के निशान मिले? क्या? मकतूल क्योंकि तुम्हारा मददगार था इसलिए उसको वो चिट्ठी टाइप करके देकर तुमने मदद के बदले मदद की थी। ठीक। मायाराम के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। उससे जवाब देते न बना। ये चिट्ठी तुम्हारी ब्लैकमेल की करतूत का ही सबूत नहीं है, इस बात का भी सबूत है कि कैसे तुम्हारे जोड़ीदार की नीयत बद हो गई थी। कैसे पहले उसने चिट्ठी में पाँच को सात करके एन तुम्हारी निगाह के नीचे से दो लाख रुपए खिसका लेने की स्कीम बनाई थी और ट्रंक के कनाट प्लेस थाने पहुँच जाने की वजह से कैसे बाद में उसने पूरी की पूरी रकम हड़प जाने का सामान किया था। तुम्हें किसी तरीके से उसकी चालबाजी की खबर लग गई थी, इसलिए हथियार से लैस तुम चुपचाप मौकाए वारदात पर पहुँच गए थे जहाँ कि तुम्हारा जोड़ीदार रकम हासिल करने के लिए मौजूद था और तुम्हारा ब्लैकमेल का शिकार ट्रंक में बंद रकम उसे सौंपने के लिए पहुँचा हुआ था। वहाँ तुमने मकतूल को शूट करके उसे उसकी बेईमानी की सजा दी और ट्रंक अपने कब्जे में कर लिया जो कि बाद में तुम्हारे घर से बरामद हुआ। किसी ने मेरी जानकारी के बिना मेरे घर में रखा इसलिए बरामद हुआ। किसने? तुमने कई बार दुहाई दी कि तुम्हें फंसाने के लिए कोई तुम्हारे खिलाफ एक से एक खतरनाक चाल चल रहा था, लेकिन किसी का नाम न लिया। तुम नाम लो उस शख्स का, फिर हम उसकी भी तफ्तीश करते हैं। मायाराम सोचने लगा। अब जबकि ब्लैकमेल की कहानी भी खुल चुकी थी और उससे उसका रिश्ता भी जुड़ चुका था तो अब सोहल का नाम लेने में क्या हर्ज था? लेकिन उससे उसे हासिल क्या था? वो कैसे साबित कर पाता कि जो कुछ उसके खिलाफ हुआ था, सोहल के किए हुआ था? अभी पुलिस को उसके अमृतसर वाले कारनामे की खबर नहीं थी। वो सोहल का नाम लेता, सोहल पकड़ा जाता, पुलिस को उसके उस कारनामे की खबर लगती तो बतौर काशीनाथ वो ब्लैकमेल और मर्डर के इल्जाम से तो शायद बच जाता, बतौर मायाराम डकैती और डबल मर्डर के इल्जाम से हरगिज न बच पाता। उसकी अक्ल ने उसे यही राय दी कि फिलहाल उसे उस बाबत खामोश ही रहना चाहिए था।
ठीक है, मत बताओ। जनकराज बोला, तुम समझते हो कि खामोश रहकर तुम अपनी गर्दन बचा सकते हो, ऐसी कोई कोशिश करने का तुम्हें पूरा अख्तियार है। बहरहाल तुम्हारे खिलाफ मेरे केस में ये एक खामी थी कि मैं कत्ल का कोई उद्देश्य बयान नहीं कर सकता था। अब मैंने वो भी कर दिया है। कत्ल तुमने इसलिए किया क्योंकि तुम्हारा पार्टनर बेईमान हो गया था और ब्लैकमेल की नई किश्त पूरी की पूरी हड़प जाने पर आमादा था। मायाराम खामोश रहा। कल तुम्हें रिमांड के लिए कोर्ट में पेश किया जाएगा। कम से कम दो हफ्ते का रिमांड तो बड़ी आसानी से हासिल हो जाएगा। इतने टाइम में तो वहां गूंगे बोल पड़ते हैं, तुम खैर फिर जुबान वाले हो। मायाराम के जिस्म में सहरन दौड़ गई। और फिर रिमांड फिर मिल जाता है, फिर के बाद फिर मिल जाता है। ये जुल्म होगा। मायाराम ने आर्तनाद किया, गरीब मार होगी। तुम क्यों सहते हो जुल्म? क्यों खाते हो गरीब मार? कितनी बार तुमने दुहाई दी कि कोई तुम्हें फंसा रहा है। ये नहीं बताना चाहते हो कि कौन फंसा रहा है, तो कम से कम यही बताओ कि क्यों फंसा रहा है। क्यों कोई इस हद तक तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ है कि तुम्हें फांसी लगा देखने का तमन्नाई है? हर बात की कोई वजह होती है। तुम कोई ऐसी वजह ही बताओ जो किसी का तुम्हारे पीछे पड़ा होना जस्टिफाई कर सके। वजह मुझे रास्ते से हटाना है। कौन से रास्ते से हटाना है? किसके रास्ते से हटाना है? मायाराम से जवाब देते न बना। तुम कहना चाहते हो कि किसी ने तुम्हें अपने रास्ते से हटाने के लिए तुम्हारे जोड़ीदार का कत्ल कर दिया, ताकि तुम उसके कत्ल के इल्जाम में फांसी चढ़ जाओ। हाँ। एक काम को अंजाम देने के लिए जब सीधा रास्ता सामने था तो ये लखनऊ वाला सहारनपुर जैसा रास्ता किस लिए, मेरे भाई? उस शख्स की अपनी किसी दुश्वारी का हल कत्ल में दिखाई देता था, उसने कत्ल ही करना था तो चोर की माँ को क्यों न पकड़ा? उसने तुम्हारा कत्ल क्यों न किया? उसने तुम्हें कत्ल के इल्जाम में फंसाने का पेचीदा और लंबा रास्ता क्यों अख्तियार किया जिसका कोई उसके मनमाफिक नतीजा निकलते निकलते निकलता किसी करिश्मासाज तरीके से तुम संदेहला पाकर बरी भी हो सकते हो, हो तो नहीं जाओगे, लेकिन हो सकते तो हो ना। तुम्हें सीधे ही गोली मारकर उसने इंस्टेंट नतीजा क्यों न हासिल किया?
अब मैं क्या बताऊं? तुम नहीं बताओगे तो और कौन बताएगा? मायाराम खामोश रहा। अच्छा, यही बताओ कि ब्लैकमेल की बुनियाद क्या थी? तुम्हारा क्या जोर था अपने शिकार पर? मैंने कब कबूल किया कि मैं किसी को ब्लैकमेल कर रहा था? अब कोई कसर रह गई कबूल करने में? हर बात तो पुकार पुकार कर ब्लैकमेल स्टोरी की तरफ इशारा कर रही है। ये अकेली चिट्ठी ही ब्लैकमेल स्टोरी को स्थापित करने के लिए काफी है। पंत का कत्ल ब्लैकमेल के शिकार ने किया क्यों नहीं हो सकता? कौन शिकार? जो कोई भी वो था। मौके वारदात पर तो वो पहुंचा ही था ना? क्या जरूरी है? उसके बिना ट्रंक सर्कुलेशन में कैसे आता? ठीक है, पहुंचा था तो वो कातिल क्यों नहीं हो सकता? तो वजह से नहीं हो सकता। एक तो अगर उसका कत्ल का इरादा होता तो ब्लैकमेल की रकम को उसने मौके वारदात पर लाना जरूरी न समझा होता। हो सकता है घर से ही वो कत्ल का इरादा लेकर न चली हो, मेरा मतलब है न चला हो, बाद में मौके वारदात पर हाथ के हाथ कोई ऐसे हालात पैदा हो गए हो कि उसे कत्ल करना पड़ा हो। काफी चालाक हो। तब तो रकम वाला ट्रंक उसके साथ ही होता। होता, लेकिन तब वो ट्रंक जैसे वहां पहुंचा था वैसे ही उसी के साथ वापस लौटा होता। असल में तो ट्रंक तुम्हारे घर पहुंच गया, जो कि अपने आप में इस बात का सबूत है कि कत्ल तुमने किया। तुमने कत्ल करके अपने पार्टनर से वो ट्रंक वापस झटका और उसे अपने घर ले गए। उस टैक्सी ड्राइवर ने वापसी में मेरे साथ किसी ट्रंक के होने का जिक्र नहीं किया था। इसलिए नहीं किया था क्योंकि, याद करो, ये बात उससे पूछी नहीं गई थी। तुम्हारी तसल्ली के लिए उसे हम फिर बुला लेंगे और फिर सवाल करेंगे। देख लेना, जवाब यही मिलेगा कि झंडेवालान से लौटती बार तुम्हारे पास एक ट्रंक भी था जो मैं बैसाखियां संभाले उठाकर चल सकता था। प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या? कुछ तो किया ही होगा तुमने। ट्रंक को गले में लटका लिया होगा, बगल में दबा लिया होगा, सिर पर लाद लिया होगा। तुम इतने लंगड़े नहीं हो, बिना बैसाखियों के भी चल सकते हो, एक बैसाखी से भी चल सकते हो। तुमने दोनों बैसाखियां एक बगल में कर ली होंगी और दूसरे खाली हाथ में ट्रंक संभाल लिया होगा। आखिर कोई मीलों तो नहीं चलना था तुमने। ट्राली से टैक्सी तक ही तो आना था, जो कि कोई खास फासला नहीं है। तुम्हारी चाल के दरवाजे से तुम्हारे घर के दरवाजे का फासला भी कोई खास नहीं है।
आप दो वजह बता रहे थे। ब्लैकमेल के शिकार के कातिल न हो सकने की दूसरी वजह क्या है आपके ख्याल से? वो वजह मेरे ख्याल से नहीं, यकीन से है। मुझे यकीनी तौर पर मालूम है कि ब्लैकमेल का शिकार कातिल नहीं। कैसे मालूम है वो क्यों कातिल नहीं, ये मैं तुम्हें अभी नहीं बता सकता। क्यों नहीं बता सकते? बस नहीं बता सकता। तुमने और कुछ कहना है? इस बाबत तो कुछ नहीं कहना, लेकिन तो मैं हवलदार को बुलाऊं? जनकराज मेज पर पड़ी घंटी की ओर हाथ बढ़ाता हुआ बोला, ताकि वो तुम्हें वापस हवालात में बंद करके आए। एक मिनट। मायाराम हड़बड़ा कर बोला, सिर्फ एक मिनट प्लीज। ठीक है। जनकराज हाथ वापस खींचता हुआ बोला, एक मिनट। बोलो, क्या कहना चाहते हो? जनाब मायाराम बड़े दयनीय स्वर में बोला, मैं कोई पढ़ा लिखा आदमी नहीं, मैंने कोई आला दिमाग नहीं पाया जो कि मैं किसी वकील की तरह जिरह कर सकूं। मैं आपकी तरह तफ्तीश और चोर बहकाने के तौर तरीके भी नहीं सीखा हुआ। क्या कहना चाहते हो? जनकराज उतावले स्वर में बोला। आप कहते हैं कि कत्ल मैंने किया। कहते क्या है, मोहर बंद किए बैठे हैं इस बात को कि मैं ही कातिल हूँ। इसलिए आपको जो बात मेरे खिलाफ जाती लगती है उसे तो आप बढ़ा चढ़ाकर जोर शोर से खम ठोक कर कहते हैं, लेकिन जो बात मेरे हक में जाती जान पड़ती है उसको आप हल्का और कमजोर करने की कोशिश करते हैं, ये जाहिर करने की कोशिश करते हैं कि वो कोई अहम बात नहीं। ऐसी कौन सी बात हुई? कई बातें हैं। सबसे बड़ी बात तो ये ही है कि जिस आदमी का कत्ल का इरादा हो वो अपने बचाव का कोई पुख्ता इंतजाम सोच के रखता है, अपने हक में ऐसे गवाह सांट के रखता है जो उसके हक में गवाही से हिल के न दे। लेकिन मेरे साथ तो सब उल्टा हो रहा है। मैं जिस गवाह का भी जिक्र अपनी बात को दम देने के लिए करता हूँ वो कोई और ही कथा करने लगता है। मसलन वो होटल का वेटर नंदू जो मेरे सामने ट्रे में खाना लाया, आपके पूछने पर कहने लगा कि पैक करा के लाया। वो टैक्सी ड्राइवर जो मुझे निजामुद्दीन से सीधा कश्मीरी गेट लाया, बोला कि मैं झंडेवालान भी गया। वो लड़की जो निजामुद्दीन में दो घंटे मेरे साथ नंगी लेटी रही, बोली कि मेरी शक्ल नहीं पहचानती।
मैं अभी भी नहीं समझा कि तुम क्या कहना चाहते हो। हुजूर, माई बाप, अगर मुझे जरा भी इम्कान होता कि वो लोग ऐसा बयान देंगे तो क्या मैं उन्हें अपनी तरफ से अपनी हिमायत के लिए पेश करा? अगर मैं झंडेवालान गया होता तो क्या मैं खुद ये पेशकश करता कि आप उस टैक्सी ड्राइवर से इस बाबत सवाल करें? अगर मैं आठ से दस तक सीमा नाम की उस लड़की के साथ न होता तो मैं उसका नाम भी लाया अपनी जुबान पर। वो सब तुमने पहले से किए अपने इंतजामात के तहत किया था जो कि वक्त पर काम ना आए। जी। तुमने रिश्वत देकर टैक्सी ड्राइवर को सांठा की पूछे जाने पर वो तुम्हारे झंडेवालान भी गए होने का नाम न ले, मौका आया तो वो पुलिस से दहशत खा गया और पढ़ाई गई झूठी पट्टी पढ़ने की जगह हकीकत बयान कर बैठा। उस लड़की के साथ भी ऐसा ही हुआ। पहले तो वो तुम्हें एलिबाई देने के लिए हाँ कर बैठी, लेकिन असल में पुलिस से आमना सामना होने पर उससे ये कबूल करते न बना कि वो कालगर्ल थी। मेरे भाई, पढ़ाए गए गवाह मौका आने पर आम मुकर जाते हैं, खास तौर से वो जिन्हें कि झूठी गवाहियां देने का कोई तजुर्बा भी नहीं होता। इसी बात में तो तुम मात खा गए कि तुम्हारे सिखाए पढ़ाए तोतों ने तुम्हारा राग न अलापा। मायाराम हुआ से स्वर में बोला, वो मेरे सिखाए पढ़ाए नहीं थे। मैं बोला, वो किसी और के सिखाए पढ़ाए थे। किसके? नाम लो उसका। अगर ऐसा कोई शख्स है तो बताते क्यों नहीं हो कि वो कौन है और क्यों तुम्हारे खिलाफ है? मैं अभी उसे तलब करता हूँ और तुम्हारे सामने उसका बयान लेता हूँ। बोलो कौन है वो? मायाराम कुछ न बोला। ऐसा कोई शख्स हो तो कुछ बोलो न। तुम समझते हो कि ख्याली पुलाव पकाने से, हवाई घोड़े दौड़ाने से तुम बच जाओगे। मेरे पास ये साबित करने का कोई जरिया नहीं कि मेरे खिलाफ जो कुछ किया उसने किया। तुम नाम तो लो, उसका जरिया हम निकाल लेंगे। जनाब, अगर आप सच में कुछ करना चाहते हैं तो भगवान के लिए असली कातिल का पता लगाइए। वो हम लगा चुके हैं। कातिल मेरे सामने बैठा है। मैं कातिल नहीं हूं। तो कौन है? आप एक बार, सिर्फ एक बार मेरी बेगुनाही को खातिर लाइए, फिर आपको खुद ही लगने लगेगा कि कातिल कोई और है। कौन? तब आप ये पता भी लगा लेंगे। यानी कि मैं अपने महकमे के लिए काम करने छोड़ के तुम्हारे लिए काम करना शुरू करूं? थाने की ड्यूटी बजाने की जगह तुम्हारी ड्यूटी बजाऊं?
मैं ये तो नहीं कहता लेकिन चलो मैं वो भी करता हूँ, लेकिन तुम भी तो कुछ करो। मैं क्या करूं? सच बोलो, असलियत बयान करो। उस आदमी का नाम लो जिससे तुम्हें अंदेशा है कि वो तुम्हें बेगुनाह फंसा रहा है। कबूल करो कि तुम किसी को ब्लैकमेल कर रहे थे। जिस बिना पर तुम ब्लैकमेल में कामयाब हो रहे थे, वो बिना वो अपना जोर मेरे सामने रखो, ताकि ब्लैकमेलर को मैं अपने इकबालिया बयान के दम पर ही हाथ के हाथ स्थापित हो जाऊं, जबकि कत्ल का इल्जाम तो मेरे खिलाफ अभी साबित होते होते होगा। ब्लैकमेल छोटा अपराध है, कत्ल जघन्य अपराध है जिसकी सजा फांसी है। अगर छोटा गुनाह कबूलना तुम्हें बड़े गुनाह की सजा से बचा सकता है तो क्या हर्ज है छोटा गुनाह कबूलने में? बहुत हर्ज है। क्या हर्ज है? मेरे उस इकबाल जुर्म को आप मेरे कत्ल के गुनाह की बुनियाद बना लेंगे कि एक ब्लैकमेलर ने दूसरे ब्लैकमेलर को अपने रास्ते से हटाने के लिए उसका कत्ल कर दिया। काफी चालाक हो। अभी कहते हो कि पढ़े लिखे नहीं हो, आला दिमाग नहीं पाया तुमने। मायाराम ने जोर से थूक निगली। तुम फंसे हुए हो और बुरी तरह फंसे हुए हो, और देख लेना फंसे ही रहोगे। इस जहान में कहीं इंसाफ है तो एक बात मुझे बचा सकती है। क्या? ये कि असल कातिल कोई और है, शायद उसका पता लग जाए। कैसे? जादू के जोर से? शायद कोई जादू ही हो जाए, शायद कोई अनहोनी हो जाए। ख्वाब देखते रहो, मैं अभी तुम्हें तुम्हारी ख्वाबगाह में भिजवाता हूँ। उसने मेज पर रखी घंटी बजाई। चैप्टर पाँच। एक काफी बड़ा कमरा था, लेकिन उसमें एक गोल मेल और चार कुर्सियों के अलावा कुछ नहीं था। विमल ने भीतर कदम रखा तो हवलदार ने उसके पीछे दरवाजा बंद कर दिया। उस वक्त दो बजने को थे। सुबह आठ बजे कचहरी में हाजिरी से पहले मायाराम से उसकी मुलाकात फिक्स कराने की लूथरा की कोशिश नाकाम रही थी। उस वक्त जनकराज भी उनकी कोई मदद नहीं कर सका था क्योंकि उसके एसएचओ के मुताबिक तब अहमतरीन काम मायाराम को मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना और उसका रिमांड हासिल करना था। तब विमल को अपने मेहरबान दोस्त योगेश पांडे से मदद की गुहार करनी पड़ी थी, जिसने कि उसकी इच्छापूर्ति का इंतजाम किया था, जो उसके साथ ही वहां पहुंचा था और उस घड़ी एसएचओ के कमरे में उसके पास बैठा हुआ था।
विमल ने कुर्सी पर ढेर पड़े हुए मायाराम पर निगाह डाली। मायाराम का सिर उसकी छाती पर झुका हुआ था और वो बहुत निढाल और थका हुआ लग रहा था। कुर्सी के एक हत्थे के साथ टिकी उसकी दोनों बैसाखियां उसके करीब पड़ी थी। विमल उसके करीब पहुंचा तो उसने सिर उठाया। विमल पर निगाह पड़ते ही उसके चेहरे पर हैरानी के भाव आए। कैसे हो उस्ताद जी? विमल धीरे से बोला। तुझे क्या दिखाई देता है? मायाराम जले भुने स्वर में बोला। फंस गए आखिरकार। फंसा दिया गया। अरे, किसने किया ऐसा? तू तो मुंबई वापस चला गया था। हाँ, अखबार में छपी तुम्हारी खबर पढ़ के लौटा हूं। जले पर नमक छिड़कने, हमदर्दी जताने। हमदर्दी से तकदीर पर लगे ताले नहीं खुलते। विमल हंसा। बहुत बढ़िया फिट किया मुझे। विमल फिर हंसा। कैसे किया? रिमोट कंट्रोल से? मैंने बोला था मेरे हजार हाथ हैं। अब कैसे आया? इजाजत हो तो मैं बैठ जाऊं? बैठ भाई, मैं कौन होता हूं इजाजत देने वाला। विमल उसके सामने एक कुर्सी पर ढेर हो गया। मैंने कई जुर्म किए। मायाराम अवसादपूर्ण भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, किसी जुर्म में गिरफ्तार हुआ तो किसी में पकड़े जाने से बच गया। पांच बार जेल गया जबकि पचास बार जा सकता था। इस लिहाज से हमेशा खुशकिस्मत समझता था अपने आप को। लेकिन अब देखो किस्मत की कैसी मार पड़ रही है। अब मैं उस जुर्म में गिरफ्तार हुआ जो मैंने नहीं किया। सब उसकी माया है। रब रूठे तो यही होता है। जब किसी पर परमात्मा की कृपा नहीं होती तो संसार में भी उसे कोई नहीं पूछता। जे तिसु नदरी न आवई ता वात न पूछे के। शायद तू ठीक कह रहा है। तू? विमल खामोश रहा। उस सब इंस्पेक्टर ने जब मुझे कहा था कि मेरे से कोई मिलना चाहता था तो मैंने समझा था कि कोई अखबार वाला होगा। मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मेरे से मिलने तू आया होगा। विमल मुस्कुराया। कैसे आया? तुम्हारा हालचाल जानने आया, मिजाज परखने आया। ये देखने आया कि मिजाज में पहले वाली तुर्शी अभी बाकी या खत्म हो गई थी या घट गई थी या और बढ़ गई थी। उड़ा ले खुश्की, लेकिन ये न भूल कि बुरा वक्त किसी का भी आ सकता है।
उस्ताद जी, तुम्हारा बुरा वक्त आया नहीं है। तुमने खुद उसे न्योता दे के बुलाया है। ऐसा नहीं है। ऐसा ही है। मैंने कत्ल नहीं किया। मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ। मुझे मालूम है। तुझे मालूम है? हाँ। लेकिन मौजूदा हालात में सात जन्म अपने आप को बेगुनाह साबित नहीं कर पाओगे। वो कसमसाया, उसने बेचैनी से पहलू बदला। तू कहता है फिर वो बोल कि तुझे मालूम है कि कातिल मैं नहीं? हाँ। यानी कि कातिल कोई और है? ये भी कोई कहने की बात है। जो काम तुमने नहीं किया वो किसी ने तो किया ही होगा। तू कैसे इतने यकीन से कहता है कि कत्ल मैंने नहीं किया? गलत तो नहीं कहता। लेकिन कैसे कहता? तू जानता है कातिल को? हाँ। तभी तो इतना बड़ा फतवा दिया कि तुम बेगुनाह हो। कौन है कातिल? और तू कैसे जानता है उसे? जरा कान इधर लाओ। बड़े सस्पेंस भरे अंदाज से से मायाराम ने अपना सिर आगे बढ़ाकर अपना एक कान उसके करीब किया। क्योंकि कत्ल मैंने किया है। विमल धीरे से बोला। मायाराम चौंका। सच कह रहा है, वो संदिग्ध भाव से बोला। ऐसी बात पर कोई झूठ बोलता है, विमल बोला। मुझे ये तो अंदेशा बराबर था कि जो कुछ हो रहा था तेरी शाह पर हो रहा था, लेकिन ये मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि कि कत्ल ही तूने किया होगा। मायाराम एक क्षण ठिका और फिर बोला, यानी कि कहीं गया नहीं था, शुरू से ही यही था। हाँ। मुझे भरमाने के लिए कह रहा था कि मुंबई जा रहा था। यही समझ लो। तुझे सामने पाकर अब मुझे ये भी सूझ गया है कि आलाइकल पर मेरी उंगलियों के निशान कैसे बने। बढ़िया। क्या उम्दा ड्रामा किया तूने सोमवार शाम को मेरे घर पर। शहीदी हुलिया बनाकर फरियाद करते करते फुल उल्लू बना लिया मुझे। वही रिवाल्वर मेरे पर थोप दी जिससे बाद में कत्ल हुआ। खुदकुशी नहीं कर सकता। मैं ही मार दूं तुझे। एहसान होगा मेरा तेरे पर। कोई साथ नहीं देता। कोई मददगार नहीं बनता। वाह, तुझे तो फिल्मों में होना चाहिए था।
सोचूंगा मैं इस बाबत। वो सारा ड्रामा तूने रिवाल्वर पर मेरी उंगलियों के निशान हासिल करने के लिए किया था। मेरा जूता भी तब इसीलिए उतरवाया था कि तू देख समझ सकता कि वो कैसा था और बाद में वैसा ही सीमेंट लगा जूता मेरे जूते की जगह तू मेरे पर थोप सकता। कितने समझदार हो गए हो। वो टैक्सी ड्राइवर, वो रेस्टोरेंट का वेटर, वो कालगर्ल तेरे पिट्ठू थे। हाथ थे। हजार में से कुछ। मैंने अभी तक पुलिस के सामने तेरा जिक्र करने से परहेज रखा है, जो कि तुम्हारा एहसान है मेरे ऊपर। क्यों नहीं है? पुलिस यकीन कर लेगी तुम्हारी बात पर। तुम्हारा जिक्र करूंगा तो कर लेगी। आजमा देखो। मैं चला जाता हूँ। कामयाब हो गए तो बात ही क्या है, न हो सके तो फिर लौट आऊंगा। तू आया क्यों है? सोचो, अक्ल पर जोर दो। आखिर इतने सयाने हो, उस्ताद जी हो। वो खामोश रहा। एक बात ध्यान रखना उस्ताद जी, अभी मैंने तुम्हारे खिलाफ कुछ ही हाथ आजमाए हैं। हजार हाथों का जोशोजलाल देखने अभी तुम्हें नसीब नहीं हुआ। तुमने मेरी बाबत जुबान खोली तो मेरे हजार हाथों की ताकत देखोगे, देखोगे और झेलोगे। तुम्हारी वाहिद आवाज नक्कारखाने में तूती की आवाज बन के रह जाएगी। जितना मर्जी भौंक लेना, कोई कान नहीं देगा। तू ऐसा सलूक करेगा मेरे साथ? और कैसे सलूक का हकदार समझते हो अपने आप को? जैसा सलूक तुमने मेरे साथ किया, नीलम के साथ किया, उसकी रूह में कौन सा बुरा सलूक हो रहा है तुम्हारे साथ? हो रहा है तो उसकी दुहाई देने का मुंह बनता है तुम्हारा? अपनी ताकत आजमा रहा है मेरे पर। जिसके हाथ में ताकत होती है वो उसे आजमाता ही है। जब तुम्हारा वक्त था तो क्या तुमने नहीं आजमाई थी? मायाराम ने जोर से थूक निगली। जिस हथ जोर कर देखे सोई, नानक उत्तम नीच न कोई। एक बात बता, तेरे बारे में तो मशहूर है कि तूने कभी किसी बेगुनाह की जान नहीं ली, फिर पंत को मार डालना तुझे कैसे गवारा हुआ? वो बेगुनाह किधर से था? वो ब्लैकमेलर था। वो यारमार शख्स तुम्हें धोखा देकर वहां सात लाख की रकम कलेक्ट करने आया था। ब्लैकमेलर की सजा मौत तो नहीं होती।
बलात्कारी की होती है। वो शख्स मेरी आंखों के सामने ब्याहता बीवी के साथ जबर जना पर आमादा था, वो मौत की सजा का ही हकदार था। उसने ऐसी कोई नीयत न दिखाई होती, वो रकम से ही तसल्ली कर लेता तो क्या तू उसे छोड़ देता? क्या पता क्या करता। जो हुआ नहीं, उसका जिक्र किस लिए? कैसे छोड़ देता? उसे मारकर उसका कत्ल तो तूने मेरे सिर मंडना था। इतनी तैयारी की हुई थी तूने इस बात की। कैसे छोड़ देता? जिसका बुरा वक्त आया होता है, ऊपर वाला उसकी मति पहले हर लेता है। उसने वही करना था जो उसने किया, मैंने भी वही करना था जो मैंने किया। जिस तिसु भावे तिवे चलावे, जिव होवे फरमानु। तू इसे मेरा एहसान नहीं मानता कि इतना फंसा होने के बावजूद मैं तेरा नाम जुबान पर न लाया। उस पुलिस वाले ने बार बार मेरे से पूछा कि कौन मुझे फंसा रहा था, मैंने एक बार भी तेरा जिक्र न किया। तो तुम इसे मेरा एहसान नहीं मानते कि मैंने पुलिस तक ये खबर नहीं पहुंचाई कि तुम वो मायाराम बावा हो जो भारत बैंक अमृतसर की डकैती का सरगना था, जिसने अपने ही दो साथियों का पूरी बेरहमी के साथ कत्ल किया था और जिसकी गिरफ्तारी पर मुझे अब मालूम हुआ है कि पंजाब पुलिस ने पच्चीस हजार रुपए के इनाम की घोषणा की हुई है। मुझे जरा तो सोचने दे। जरा सोच लो। जरा सोचने में कौन से महीनों लगते हैं? वही तो। तुम्हारी सोच को परवाज देने के लिए मैं एक बात और भी कहना चाहता हूँ। वो क्या? तुम्हारे से पिछली मुलाकात के बाद से मैं कुल्लू का चक्कर लगा आया हूँ। मैं उस गांव में हो आया हूँ जहां से तुम नीलम को भगा के लाए थे। उसके नेत्र फैल गए। तुम्हारी जानकारी के लिए वो पंडित जिसने की शादी का सर्टिफिकेट जारी किया था, मर चुका है। अरे, उपाध्याय जी मर गए और गांव में तुम्हारी शादी की किसी को खबर नहीं है। वहां बच्चे बच्चे की जुबान पर एक ही बात है कि मायाराम नीलम को भगा के ले गया था। आज भी उस गांव में तुम्हारी इस करतूत पर इतना रोष है कि अगर भूले भटके कभी तुम वहां पहुंच गए तो गांव वाले तुम्हें जूतों से मारेंगे। इसलिए ये ख्याल अपने जेहन से निकाल दो कि तुम्हारी मौत की खबर सुनकर गांव से कोई सौ पचास लोग आएंगे और तुम्हारी विधवा को जबरन अपने साथ ले जाएंगे। तुम्हारी खबर लगने पर तुम्हारी लाश पर थूकने को भले ही चंद लोग वहां से आ जाएं, इस काम के लिए कोई नहीं आने वाला। ये भी तेरी कोई साजिश है। मायाराम भड़का।
क्या साजिश है? छह महीने पहले हुई तुम्हारे पुजारी की मौत का सामान मैंने किया। तूने भोले भोले गांव वालों को मेरे खिलाफ भड़काया होगा। विमल हंसा और फिर बोला, तरस आता है मुझे तेरी अक्ल पर। तू तस्वीरों को नहीं झुठला सकता। मैंने की कोई ऐसी कोशिश? तो फिर उन तस्वीरों का जब कोई वजूद ही बाकी नहीं रह जाएगा तो उनको झुठलाना क्यों जरूरी रह जाएगा मेरे भाई? ओ, तो ये मंशा है तेरी। शुक्र है देर से समझा लेकिन समझा। तो मेरी रिहाई की तेरी ये शर्त है कि वो तस्वीरें मैं तुझे वापस दूं? तस्वीरें ही नहीं, उनके नेगेटिव भी, शादी के सर्टिफिकेट की मूल प्रतिलिपि भी। तस्वीरें और नहीं है। तस्वीरें वो ही थी जो मैंने तुझे दे दी थी। तो नेगेटिव और सर्टिफिकेट मेरे हवाले कर। यहां से निकले बिना कैसे करूं? बातें मत बना, उस्तादी मत दिखा। मैं सच में ही तेरा शागिर्द नहीं। तू कहाँ शागिर्द है? तू तो उस्तादों का उस्ताद हो गया है। बोला न, बातें न बना। मुझे यहां से निजात दिला, फिर मैं तेरी मांग पूरी करता हूं बटा। पहले कर। पहले कैसे करूं? तो फिर सतश्री अकाल। विमल ने उठने का उपक्रम किया। अरे अरे, मायाराम हकबकाया सा बोला, रुक जा। अच्छी बात है, रुक गया। यहां से बाहर निकले बिना कैसे मैं वो चीजें तुझे सौंप सकता हूँ? उस जगह का पता बोल जहां कि तूने उन्हें छुपाया है। वो मेरे चाल वाले घर में है, लेकिन मैंने उन्हें ऐसी खुफिया जगह छुपाया हुआ है कि मेरे सिवाय उन्हें कोई तलाश नहीं कर सकता। बकवास मत कर। पहले तो तेरे घर की पुलिस ही भरपूर तलाशी ले चुकी है, उसके बाद सुई तलाश करने जैसी बारीकी से मैंने वहां का एक एक कोना खुदरा टटोला है। वहां कुछ नहीं रखा। लेकिन वहां कुछ नहीं रखा। कोई दूसरा ऐसा ठिकाना हो तो बोल। अब मैं तुझे कैसे समझाऊं? कोशिश भी मत कर। उस्तादी हर जगह नहीं चलती, तू मुझे कैसे बचाएगा? जब वक्त आएगा तो देखना। पहले बता, मेरी जगह खुद को तो बतौर कातिल पेश कर नहीं देगा। पागल हुआ है। वही तो।
तेरे खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं है। सब परिस्थितिजन्य सबूत हैं, जिन्हें कि अंग्रेजी में सरकमस्टांशियल एविडेंस कहते हैं। मेरे खिलाफ जो गवाह हैं, वो मुकर जाएंगे? मुकर नहीं जाएंगे, मुकर जाने से तो वो फंस जाएंगे, गायब हो जाएंगे। ऐसे गायब हो जाएंगे कि किसी को ढूंढे नहीं मिलेंगे। रिवाल्वर पर मेरी उंगलियों के निशान वैसे ही बने थे जैसे कि अभी तुझे सूझा है। वो कहानी पुलिस को तू अब सुनाएगा, सिर्फ मेरा नाम नहीं लेगा तो फिर किसका नाम लूंगा? कोई भी फर्जी नाम जिसे तू अपना और पंत का वाकिफकार बताएगा। ऐसा चल जाएगा? जब वो कालगर्ल तेरी इस बात को झुटलाने वाली नहीं होगी कि शाम आठ से दस तक तू निजामुद्दीन में था, वो टैक्सी ड्राइवर ये कहने वाला नहीं होगा कि निजामुद्दीन से कश्मीरी गेट के रास्ते में तू झंडेवालान भी गया था, होटल का वेटर ये कहने वाला नहीं होगा कि शायद पंत ने साढ़े सात बजे खाना नहीं खाया था तो चल जाएगा। तेरे खिलाफ जो सबूत हैं वो ऐसे हैं कि एक सबूत दूसरे सबूत को बल देता है और एक कड़ी दूसरी कड़ी को जोड़ती है। जब एक सबूत नहीं रहेगा तो दूसरे सबूत को बल मिलना अपने आप ही बंद हो जाएगा। बीच की कुछ कड़ियां गायब हो जाएंगी तो वो जंजीर ही गायब हो जाएगी जो इस घड़ी तेरे गले में फंदे की तरह पड़ी हुई है। कत्ल का उद्देश्य तूने बताया कुछ इस बाबत पुलिस को? मैंने नहीं बताया, लेकिन पुलिस अपनी तफ्तीश से इस नतीजे पर पहुंच चुकी है कि कत्ल की बुनियाद वो ब्लैकमेल थी जिसमें कि मेरा पार्टनर पंत बेईमान हो गया था और जिसकी बेईमानी की मैंने उसका कत्ल करके उसे सजा दी थी। मुझे सुमन से मालूम हुआ है कि नीलम ने ब्लैकमेल की कोई वजह बयान नहीं की है, पुलिस के बहुत जोर देने के बावजूद बयान नहीं की है। लेकिन पुलिस कहती है कि उसने कबूल किया है कि उसे ब्लैकमेल किया जा रहा था, पंत कर रहा था। वो टाइपराइटर भी उसी के कमरे में से बरामद हुआ है जिस पर कि ब्लैकमेल वाली चिट्ठी टाइप की गई थी। जब हल्फिया बयान देने की नौबत आएगी तो नीलम इसी बात पर जोर देगी कि ब्लैकमेलर पंत था और सिर्फ पंत था। अगर पहले किसी संदर्भ में उसने तेरा नाम लिया होगा तो वो अब मुकर जाएगी, कह देगी कि पुलिस को उसकी बात समझने में गलती हुई थी। वो चिट्ठी मैंने टाइप की थी। टाइपराइटर की कैरेज पर से पुलिस ने मेरी उंगलियों के निशान उठाए हैं। तो क्या हुआ? उससे सिर्फ ये साबित होता है कि तूने टाइपराइटर इस्तेमाल किया था, लेकिन खास वो चिट्ठी टाइप करने के लिए इस्तेमाल किया था, ये पुलिस साबित नहीं कर।
सकती? तूने किसी के सामने तो चिट्ठी टाइप की नहीं होगी। पंत के सामने की थी। वो अब किसी गिनती में नहीं आता। वो मर चुका है। मुर्दा उठकर तेरे खिलाफ बयान देने के लिए खड़ा नहीं हो सकता। मेरे से पूछा नहीं जाएगा कि मैंने वो चिट्ठी टाइप नहीं की थी तो क्या टाइप करने के लिए टाइपराइटर इस्तेमाल किया था? इसके दर्जनों जवाब मुमकिन है। तू काले चोर के लिए चिट्ठी टाइप की होनी बता सकता है। तू ये तक कह सकता है कि तुम्हें तो टाइप आती ही नहीं, तू तो महज टाइपराइटर के साथ खिलवाड़ कर रहा था या टाइप सीखने की कोशिश कर रहा था। हूँ। ये मत भूल कि पुलिस को पहले से ही शक है कि चिट्ठी पाँच को सात पंत ने किया था। चिट्ठी टाइप भी उसी ने की हो, ये बात कोई बहुत ज्यादा दूर की कौड़ी नहीं साबित होगी। टाइप के वक्त वो तेरे पास मौजूद था। वो ये कहने के लिए उपलब्ध नहीं है कि असल में चिट्ठी तूने टाइप की थी, लेकिन तू ये कह सकता है कि चिट्ठी उसने टाइप की थी। मुर्दा तेरी बात को नहीं झुठला सकता या झुठला सकता है। नहीं झुठला सकता। दुरुस्त। लिहाजा ब्लैकमेल के मामले में फोकस उसी पर बना रहेगा। ब्लैकमेल के इल्जाम से फिर भी मेरी खलासी न हुई तो होगी। अकेला ये इल्जाम तब तक कोर्ट में तेरे खिलाफ नहीं टिक सकता जब तक कि नीलम तेरे खिलाफ गवाह न हो। अब जब मैं कहता हूँ कि वो तेरे खिलाफ गवाह नहीं होगी तो नहीं होगी। फिर पुलिस को भी इस बात के लिए तैयार किया जा सकता है कि वो ब्लैकमेल के केस को कोर्ट में वाटर डाउन करके पेश करे और पहली ही पेशी में तेरी जमानत पर कोई हुज्जत न करे। ये जो पुलिस को दो हफ्ते का रिमांड मिला है, जरूरी नहीं पुलिस दो हफ्ते बाद ही तुझे अदालत में पेश करे, वो पहले भी पेश कर सकती है। करेगी। करेगी? उन्हें उसकी कीमत चुकाई जाएगी तो क्यों नहीं करेगी? कीमत कौन चुकाएगा? चुकाएगा तुम्हारा कोई हमदर्द, कोई खैरख्वाह, कोई सखी हातिम। विमल एक क्षण ठिठका और फिर बोला, कोई हजार हाथ वाला। मैं फौरन तो रिहा नहीं हो सकता ना? क्या कहने, सपने देख रहा है। फिर क्या फायदा हुआ? कोई और फायदा है तेरी निगाह में? वो खामोश रहा। तसल्ली से फैसला कर ले। विमल उठता हुआ बोला, फिर मुझे चिट्ठी लिख देना। तू तू क्या चाहता है?
कौन सी जुबान समझता है? विमल चिढ़कर बोला, अभी तक क्या मैं फारसी बोल रहा था जो तेरे पल्ले ये नहीं पड़ा कि मैं क्या चाहता हूँ? मैं यहाँ से निकले बिना वो चीजें तुझे नहीं सौंप सकता। वो चीजें मुझे सौंपे बिना तू यहाँ से नहीं निकल सकता। लेकिन वो चीजें तेरे घर पर नहीं हैं। जहाँ है उस जगह का पता बोल। मैं पता बोलूंगा, तू उन्हें वहां से हथियाएगा और फिर ताजिंदगी मुझे तेरी सूरत देखना नसीब नहीं होगा। अरे बेवकूफ, अब उन चीजों की वो पहले जैसे अहमियत नहीं रही जैसी कि तूने सोमवार को खड़ी करके दिखाई थी। तब तेरी होशियारी और चालाकी ने मेरी डरपोक और जहालत भी कैफियत पर जो रंग जमाया था, मौजूदा हालात में वो अब फीका पड़ चुका है। कोई माई का लाल किसी औरत पर जबरन काबिज नहीं हो सकता, भले ही वो उसकी ब्याहता बीवी हो। अब वो पोजीशन नहीं रही जिसमें कि तू मियाँ बीवी को राजी बताता था और मुझे काजी बताता तू था। तेरी सारी ताकत इस बात में थी कि तू सच में ही मुझे यकीन दिलाने में कामयाब हो गया था कि तू मर गया तो तेरी विधवा को तेरे घर वाले, तेरे गांव वाले आकर जबरन अपने साथ ले जाएंगे और सिर मूंड कर कोरा लट्ठा पहना कर जबरन घर पर बिठा देंगे। आजकल के तरक्की के जमाने में भी बहुतेरे गांव में ऐसे रस्मो रिवाज होते हैं, इसलिए मैं तेरी बातों में आ गया था और खौफ खा गया था। लेकिन अब मुझे मालूम है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अब तू कल मरता आज मर जा। अव्वल तो नीलम तेरी बीवी है नहीं है, बराबर है। तो तू जल्दी फांसी लग, मैं तेरी विधवा से शादी कर लूंगा। मैं उस शादी को भूलकर जिसे तू नाजायज कहता है फिर शादी कर लूंगा। मेरे बच्चे को जिसे तू हराम का बताता है, हम फिर शादी करने के बाद कानूनी तौर से गोद ले लेंगे। वो सकपकाया। अब एक सेकंड में बोल, क्या मर्जी है तेरी? बैठ। किस लिए? बैठ तो। विमल बैठ गया। अनमने भाव से उसने अपनी जेब से पाइप निकाला और उसमें तंबाकू भरने लगा। मायाराम ने अपनी बैसाखी उठाई। जा रहा है? विमल हकबकाकर बोला। एक मिनट चुप बैठ। अच्छी बात है। मायाराम ने बैसाखी को अपने सामने करके उसका वो हिस्सा उमेटना शुरू किया जो कि चलते वक्त उसकी बगल में आता था। थोड़ी कोशिश के बाद वो गद्दीदार हैंडल सा उसके हाथ में आ गया। विमल अपलक उसके हर एक्शन को नोट करता रहा।
मायाराम ने एक बार परे बंद दरवाजे की तरफ देखा और फिर बैसाखी में दो उंगलियां डाली। तब विमल ने उचक कर देखा तो पाया कि उस सिरे की तरफ से बैसाखी का वह डंडा खोखला था। एक बारीकी नलकी सी बैसाखी के खोखले हिस्से से निकलकर मायाराम के हाथ में पहुंची। उसने वो नलंकी विमल के सामने मेज पर डाल दी और बैसाखी का हैंडल वापस मायाराम को देने लगा। विमल ने वो नलकी सी उठाई और उसे खोलकर सीधा करने लगा। सीधा होने पर वो एक आयताकार कागज और एक ब्लैक फिल्म के टुकड़े में तब्दील हो गई। उसने कागज का मुआयना किया तो पाया कि वो शादी के सर्टिफिकेट की मूल प्रतिलिपि थी। उसने फिल्म को रोशनी की तरफ करके देखा तो पाया कि वो उन तीन तस्वीरों के नेगेटिव थे जो कि मायाराम ने उसे दी थी। उसने मायाराम की तरफ निगाह उठाई। उसे लगा कि उससे इस बाबत कोई सवाल पूछना बेकार था। उसकी सूरत बता रही थी कि शादी के सबूत के तौर पर जो कुछ उसके पास था, उसे वो सोहल को सौंप चुका था। विमल ने जेब से लाइटर निकाला और उसे जलाकर उसकी लो नेगेटिव फिल्म को दिखाई। पलक झपकते ही फिल्म जलकर राख हो गई। फिर उसने सर्टिफिकेट को नलकी की सूरत में वापस गोल लपेटा और उसने एक सिरे को लौ दिखाई। सिरा लपट पकड़ गया तो उसने लाइटर बंद करके जेब में रख लिया। फिर जलते कागज से वो अपना पाइप सुलगाने लगा। जब तक पाइप सुलगा, तब तक कागज भी मुकम्मल तौर पर जलकर राख हो चुका था। उसने पाइप को तिरछा कर राख पर थोड़ा जला हुआ तंबाकू झाड़ा, पाइप वापस मुंह में लगाकर एक लंबा कश खींचा, ढेर सारा धुआं उगला और फिर बोला, मैं आऊंगा। आएगा? मायाराम सपकाया, क्या मतलब? पत्थर से बेहिस लोगों के इस शहर में पता नहीं तेरा कोई होता सोता है या नहीं, एक पंत था जो मर गया, इसलिए मैं आऊंगा। जहां कहीं भी होऊंगा, सौ काम छोड़ के आऊंगा। क्या क्या करने आएगा? तेरी अर्थी को कंधा देने, तेरी चिता को अग्नि देने, तेरी गति कराने। जिस दिन अखबार में तेरी फांसी की खबर छपेगी, उसी दिन तू मुझे दिल्ली शहर में तेरी लाश क्लेम करने के लिए खड़ा पाएगा। तेरी अस्थियां प्रवाहित करने में हरिद्वार भी जाऊंगा। तू जहन्नुम में पहुंचे या जन्नत में, कम से कम तेरी आत्मा नहीं भटकेगी।
मायाराम के चेहरे ने कई रंग बदले। उसे समझते देर न लगी कि विमल क्या कह रहा था। उसने चुटकी से फिल्म और सर्टिफिकेट की राख को मसलते विमल को देखा और फिर धीरे से बोला, ये सब ड्रामा तूने नेगेटिव और सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए किया। मुझे बचाने का तेरा कोई इरादा नहीं था। मैं कौन होता हूँ बचाने वाला या मारने वाला? विमल उदासीन भाव से बोला, ये सब तो वाहेगुरु के खेल हैं। वो जैसा चाहता है, जैसा उसे अच्छा लगता है, वैसा करता है। कौन उसे हुक्म दे सकता है? जो तिसु भावे सोई करसी, हुक्म न करना जाई। भौंक मत, कुत्ती दिया। मायाराम दांत पीसता हुआ बोला, मैं तेरे बारे में इसलिए खामोश था क्योंकि तेरे जिक्र से मेरी ब्लैकमेल वाली हरकत की पोल खुल सकती थी। अब जब वो पोल खुल ही चुकी है तो मेरा खामोश रहना जरूरी नहीं। मेरा भी खामोश रहना जरूरी नहीं। तू भौंक ले, भौंक ले और मालूम होने दे दुनिया को कि मैं कौन सा मायाराम बावा हूँ। अब जब मैं फंसा ही हुआ हूँ तो मेरे कितने भी गुनाह उजागर हो जाएं, क्या फर्क पड़ता है। फांसी एक खून की भी सजा है और तीन खून की भी। गुड। काफी सयानी बातें सोचने लगा है जिंदगी के आखिरी दिनों में। लेकिन तू भी अब उसी अंजाम को पहुंचेगा जिसको कि तू मुझे पहुंचाना चाहता है। अभी मैं चिल्ला चिल्ला कर सारी दुनिया को बताता हूँ कि तू सोहल है। तू ऐसा करेगा, मैं जरूर करूंगा। तू कहेगा मैं सोहल हूँ और लोग तेरी बात मान जाएंगे। मैं तेरी मुकम्मल केस हिस्ट्री जानता हूँ, मैं तेरी गुजरी जिंदगी के बखिए उधेड़ कर रख दूंगा, फिर कैसे नहीं मानेंगे लोग मेरी बात? तेरे से ज्यादा गुणी ज्ञानी लोग तेरे से पहले ये कोशिश करके देख चुके हैं और फेल हो चुके हैं। मुझे सब मालूम है। सरदार समझ ले कि अब तेरी कहानी खत्म है। ठीक है, खत्म है तो खत्म है। मैं चलता हूँ। सत श्री अकाल। विमल दरवाजे के तरफ बढ़ा। मायाराम तत्काल उठा और गला फाड़कर चिल्लाया, हवलदार, इंस्पेक्टर साहब, एसएचओ साहब। दरवाजा खुला और बौखलाए से हवलदार ने भीतर कदम रखा। क्या है? वो डपट कर बोला, क्यों चिल्ला रहे हो? इस आदमी को रोको। मायाराम पूर्ववत चिल्लाया, क्यों? ये सोहल है। कौन सोहल?
मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल है ये जिसकी गिरफ्तारी पर तीन लाख रुपए का इनाम है। हवलदार भौचक्का सा कभी मायाराम का तो कभी विमल का मुंह देखने लगा। हवालात में बंद रहने की वजह से विमल मुस्कराता हुआ बोला, दिमाग हिल गया मालूम होता है बेचारे का। हवलदार ने सहमति में सिर हिलाया। अरे इसकी बातों में न आओ। मायाराम बोला, इसे गिरफ्तार करो, हथकड़ियां पहनाओ। इसकी गिरफ्तारी पर तीन लाख रुपए का इनाम है जो कि तुम्हें मिलेगा। साहब, हवलदार अदब से बोला। बोलो भाई। आप बराए मेहरबानी एक मिनट रुकिए। जरूर। लेकिन क्यों? क्योंकि ये आदमी कहता है कि मैं कोई इश्तिहारी मुजरिम हूं। सवाल न कीजिए, बहस न कीजिए, सिर्फ एक मिनट रुकिए। ठीक है। हवलदार ने एक सिपाही को करीब बुलाया और उसके कान में फुसफुसलाकर कुछ कहा। तत्काल वहां सब इंस्पेक्टर जनकराज पहुंचा। हवलदार ने जल्दी जल्दी उसे बताया कि क्या माजरा था। जनकराज ने उलझनपूर्ण भाव से विमल की तरफ देखा और फिर बोला, मेरे साथ आइए। कहाँ? विमल बोला, एसएचओ साहब के कमरे में। वहीं तो मैं जा रहा हूँ। मैं जिनके साथ आया हूँ वो एसएचओ साहब के पास ही तो बैठे हुए हैं। किनके साथ आए हैं आप? मिस्टर योगेश पांडे के साथ। वो कौन हुए? सीबीआई में उच्चाधिकारी हैं। उसके एंटी टेररिस्ट स्क्वाड नाम के विभाग में डिप्टी डायरेक्टर हैं। उस ऊंचे ओहदे का जनकराज पर तत्काल रौबी गालिब हुआ। ये डिप्टी डायरेक्टर पांडे साहब एसएचओ साहब के पास बैठे हुए हैं। हाँ, मैं अभी आया। राज दौड़ा दौड़ा वहां से गया और थोड़ी देर बाद वैसे ही दौड़ा दौड़ा वापस लौटा। उस दौरान विमल बड़े इत्मीनान से खड़ा पाइप के कश लगाता रहा। वेल, जनकराज को लौटा पाकर वो बोला, आप यहाँ कैसे तशरीफ लाए? जनकराज बोला, मैं उस शख्स से मिलने आया था जो चिल्ला चिल्लाकर मुझे कोई सोहल नाम का इश्तिहारी मुजरिम बता रहा है। क्यों मिलने आए थे?
मैं उसे अपना कोई वाकिफकार समझा था। अखबार तस्वीर देखी थी तो सूरत पहचानी लगी थी। साथ ही हैरानी हुई थी कि वो कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार था। लेकिन रूबरू देखा तो वो कोई अजनबी निकला। मैं उसे नहीं पहचानता था। दाढ़ी से धोखा खा गया। मैंने उस शख्स से इखलाकी तौर पर हमदर्दी दिखाई तो वो उसका नाजायज फायदा उठाने पर उतर आया। बोला, दिल्ली में उसका कोई नहीं था इसलिए मैं उसकी जमानत भर दूं। मैं भला ऐसा कैसे कर सकता था। मैंने इनकार किया तो भड़क गया। फिर चिल्ला चिल्लाकर पता नहीं क्या वाही तबाही बकने लगा। आपका शुभ नाम? कौल। अरविंद कौल। अपना परिचय मैं एसएचओ साहब को दे चुका हूँ। आप जरा जाकर एसएचओ साहब के कमरे में बैठिए और मेरे लौटने तक वहीं रहिएगा। प्लीज। विमल ने सहमति में सिर हिलाया। रामधन जनकराज सिपाही से बोला, इन्हें साहब के पास लेके जा। सिपाही ने सहमति में सिर हिलाया। पाइप के कश लगाता विमल उसके साथ हो लिया। जनकराज उस कमरे में घुसा जहां गुस्से में थर थर कांपता मायाराम खड़ा था। अभी क्या हंगामा मचा रहे थे? जनकराज दपट कर बोला, वो सोहल है। पागल हो क्या? थाने में सोहल की फोटो लगी है। मैं क्या उसकी सूरत नहीं पहचानता? नहीं पहचानते। वो प्लास्टिक सर्जरी से अपनी सूरत तब्दील कर चुका है। ऐसा कहीं होता है? होता है। हुआ है। वो मुंबई की खबर है जो 800 मील दूर दिल्ली तक नहीं पहुंची मालूम होती। मुंबई के अंडरवर्ल्ड का बच्चा बच्चा इस बात से वाकिफ है कि मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल प्लास्टिक सर्जरी से अपनी सूरत तब्दील करा चुका है। तुम कैसे जानते हो? तुम्हारा मुंबई के अंडरवर्ल्ड से क्या मतलब? मैं सब जानता हूँ। मैं उसके पीछे लगा, उसकी पिछली जिंदगी को ट्रेस करता मुंबई पहुंचा था। दस महीने की अनथक मेहनत से मैंने इस सोहल नाम के सुपर गैंगस्टार की सारी जिंदगी का कच्चा चिट्टा जाना है। क्यों? क्योंकि क्योंकि थी कोई वजह? मुझे बताओ। बताऊंगा। पहले मुझे इतने बड़े गैंगस्टर को पकड़वाने की एवज में इसके खिलाफ वादा माफ गवाह बनाओ। मुझे तीन लाख के उस इनाम का हकदार मानो जो कि उसकी गिरफ्तारी पर है।
इनाम की बात दीगर है, लेकिन वादा माफ गवाह तुम्हें कैसे बनाया जा सकता है? तुम्हारे पर कत्ल का इल्जाम है। मैंने कोई कत्ल नहीं किया। वो कत्ल भी इसी शख्स ने किया है और इसने मेरे सामने अपने मुंह से ये बात कबूल की थी। क्यों किया कत्ल? क्योंकि जिस औरत को मैं ब्लैकमेल कर रहा था उसे ये अपनी बीवी बताता है। बताता है? असल में वो मेरी ब्याहता बीवी है जिसे वो भगा कर ले गया था। वो कहता है कि उसने भी नीलम से विधिवत शादी की है। अगर ऐसा है तो वो शादी नाजायज है। एक पति के होते कोई औरत दूसरी शादी नहीं कर सकती। उस औरत के तो एक बच्चा भी है, लिहाजा उसने इस शख्स में कोई कल ही तो शादी की नहीं होगी। सोहल से उसकी पुरानी जुगलबंदी है। सोहल ने जब मुंबई में राजबहादुर बखिया के खिलाफ जंग छेड़ी थी तो वो सोहल के कंधे से कंधा भिड़ाकर उस जंग में शामिल हुई थी। वो औरत जिसका नाम नीलम है। हाँ, वो कोई मामूली औरत नहीं। वो ऐसी औरत है जिसे विदेशों में गैंगस्टर्स मॉल कहते हैं। ऐसी औरत को तुम ब्लैकमेल कर रहे थे? हाँ। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। वो सच में किसी गैंगस्टर की संगिनी होती तो तुम्हारे छत्तीस टुकड़े करके दरिया में बहा देती। वो ऐसा नहीं कर सकती थी। क्यों नहीं कर सकती थी? क्योंकि उसके मन में चोर था। क्योंकि उसने सच में मेरे से शादी की थी। क्योंकि वो अपने पति का अहित नहीं चाह सकती थी। क्या कहने? मैं जो कह रहा हूँ सच कह रहा हूँ। तुम साबित कर सकते हो कि तुमने उससे शादी की थी। कर सकता था लेकिन अब नहीं कर सकता। क्यों? अब क्या हो गया? सबूत सोहल ने नष्ट कर दिए हैं। उसने धोखे से मेरे से वो दस्तावेज निकलवा लिए जो साबित करते थे कि मैं नीलम का पति था। उसने अभी आपके यहाँ आने से पहले वो दस्तावेज जला दिए थे। ये देखिए टेबल पर उनकी राख। ये तो जले हुए तंबाकू की राख है। कागजात की राख भी है। कागजात तुम्हारे पास थे? हाँ। कैसे थे? हवालात में बंद किए जाने से पहले तुम्हारी तो जामातलाशी हुई थी। वो कागजात मेरी एक बैसाखी के खोखले हिस्से में थे। मैं दिखाता हूँ कहाँ थे। उसने फिर एक बैसाखी पर से उसका ऊपर का हैंडल अलग किया। ये देखिए वो खोखली।
जगह जहाँ की मैंने वो कागजात छुपाए हुए थे। तुम ये कहना चाहते हो कि वो तुम्हारे पीछे इसलिए पड़ा हुआ था क्योंकि तुम उसकी बीवी को ब्लैकमेल कर रहे थे? हाँ। और कत्ल की नौबत भी इसी वजह से आई? हाँ। उसने कत्ल ही करना था तो तुम्हें मारने का आसान काम क्यों न किया? उसने तुम्हारे जोड़ीदार को मारकर उसके कत्ल का इल्जाम तुम्हारे सिर थोप कर तुम्हें रास्ते से हटाने का पेचीदा तरीका क्यों अख्तियार किया? क्योंकि वो बहुत चालाक है। क्या मतलब है तुम्हारा? मैं मरता तो नीलम मेरी विधवा कहलाती, फिर वो उसके कब्जे में न आती। क्यों? मायाराम ने वजह बताई। पागल हुए हो? ऐसा कहीं होता है? आज के जमाने में एक बालिग औरत की मर्जी के खिलाफ कोई उसे कहीं ले जा सकता है? वो भी ऐसी औरत को जिसे तुम गैंगस्टर्स मॉल बताते हो। कोई ऐसी कोशिश करेगा तो अपहरण का अपराधी होगा। मेरे गांव में यही रिवाज है विधवा के साथ पेश आने का। किसे उल्लू बना रहे हो? आप न मानिए। नहीं ही तो मान रहा हूँ। इंस्पेक्टर साहब, आप यकीन मानिए, वो सोहल है। मेरे से बेहतर ये बात कोई नहीं जानता। तुम कैसे जानते हो? बताऊंगा। मुझे ये अभयदान मिलेगा तो बताऊंगा कि जो कुछ आप मेरी जुबानी सुनेंगे उसे आप मेरे खिलाफ इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऐसा कैसे होगा? क्या मुश्किल है? क्या पुलिस ने आज से पहले कभी कोई वादा माफ गवाह नहीं बनाया? वो तो ठीक है, लेकिन आप इतना बड़ा मगरमच्छ पकड़ेंगे, सारे हिंदुस्तान में दिल्ली पुलिस की जय जयकार होगी। वैसी ही जय जयकार होगी जैसी कि मुंबई पुलिस की तब हुई थी जबकि उनके आप सरीखे ही एक सब इंस्पेक्टर ने चार्ल्स शोभराज को पकड़ा था। बल्कि उससे कहीं ज्यादा जय जयकार होगी क्योंकि सोहल के सामने तो चार्ल्स शोभराज कुछ भी नहीं। सोहल से बड़ा मगरमच्छ तो क्राइम की हिस्ट्री में हुआ ही नहीं जिसे कि आप फांसेगे। तुम्हारा मतलब है दिल्ली पुलिस? दिल्ली पुलिस की तरफ से आप। जनाब, इतने बड़े यश का भागी बनने के लिए आप एक छोटी मछली को नजरअंदाज नहीं कर सकते। वो सब अरेंज किया जा सकता है, लेकिन पहले मुझे तुम्हारी बात पर यकीन तो आए। वो सोहल है।
जानते हो वो कितने बड़े आदमी के साथ यहाँ आया हुआ है? जिसके साथ वो आया है उसके सामने मेरी और मेरे एसएचओ की तो कोई बिसात ही नहीं, हमारा एसीपी भी उसके सामने कुछ नहीं। वो शख्स योगेश पांडे आई के एक महकमे का डिप्टी डायरेक्टर है। उसका रुतबा दिल्ली पुलिस के डीसीपी के बराबर है। उसका ससुर SP Dubey narcotics control bureau का चीफ है। तुम ये कहना चाहते हो कि इतने बड़े रुतबे वाला सरकारी आदमी एक इश्तिहारी मुजरिम का दोस्त है, वो भी सोहल जैसे इश्तिहारी मुजरिम का। तुम्हारी बातों में आकर हमने उस पर हाथ डाला तो ऐसी बेभाव की पड़ेगी कि सालों याद रहेंगी। क्या एसएचओ? क्या एसएचओ साहब? क्या मैं, क्या मेरे जैसे बाकी सब इंस्पेक्टर सब लाइन हाजिर होंगे? वर्दियां भी उतर जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं। यानी कि आप कुछ नहीं करेंगे? हिम्मत का काम है, कर सकते हैं, बशर्ते कि तुम सब कुछ बिना कोई शर्त लगाए साफ साफ बताओ। ठीक है, बताता हूँ। मरता क्या न करता जान के। बताता हूँ। अपना मुंह फाड़ने के बाद मैं शायद न बचूं, लेकिन ये जान भी मेरे कलेजे को ठंडक पड़ेगी कि सोहल भी न बचा। मैं सुन रहा हूँ। इंस्पेक्टर साहब, मैं वो मायाराम बावा हूँ जिसे इश्तिहारी मुजरिम करार देकर पंजाब पुलिस ने जिसकी गिरफ्तारी पर पच्चीस हजार रुपए के इनाम का ऐलान किया हुआ है। मैंने अपने जिन साथियों के साथ अमृतसर में वहां के भारत बैंक का वाल्ट खोला था और पैंसठ लाख रुपए लूटे थे, उनमें से एक साथी सोहल भी था जिसने कि तब अपना नाम रमेश कुमार रखा हुआ था और खुद को छुपाने के लिए वहां के एक लाला के ड्राइवर की नौकरी की हुई थी। मेरे ये कबूल कर लेने के बाद आपको ये पता लगे बिना नहीं रहेगा कि डकैती के दौरान हमारा एक साथी गुरानदित्ता बैंक की इमारत के टॉप फ्लोर तक की ऊंचाई से नीचे गिरकर मर गया था और कर्मचंद और लाभ सिंह नाम के अपने ही दो साथियों को मैंने एक वैन की चपेट में लेकर मार डाला था। मैं सोहल को भी मारना चाहता था, लेकिन वो कमीना किसी तरीके से बच निकला था। क्यों मारा था तुमने अपने साथियों को? क्योंकि मैं डकैती की रकम में किसी से हिस्सा नहीं बंटाना चाहता था, क्योंकि सारी रकम में खुद हड़प जाना चाहता था। हड़प पाए?
नहीं। क्यों? सोहल मेरे पीछे लग गया। पंजाब का एक माना हुआ बदमाश हरनाम सिंह गरेवाल मेरे पीछे लग गया। हालात ऐसे पैदा हो गए कि पैंसठ लाख रुपए की रकम किसी के भी हाथ न लगी। मैं अपनी लाख कोशिशों के बावजूद आज तक न जान पाया कि वो रकम कहाँ गर्क हो गई। फिर गरेवाल मारा गया और मैं चंडीगढ़ में इसी औरत नीलम की दगाबाजी की वजह से सोहल के चंगुल में जा फंसा जिसने मेरी हड्डियां तोड़कर मुझे सरेरा डाल दिया ताकि मैं गिरफ्तार हो जाता। लेकिन मेरी तकदीर अच्छी थी कि पुलिस से पहले मेरे पर पंत की निगाह पड़ी जिसने मुझे संभाला। उस सोहल के बच्चे ने मुझे पूरी जिंदगी के लिए अपाहिज बना दिया और मेरी बीवी को भी ले उड़ा। एक साल में कहीं जाकर मैं इस काबिल हुआ कि मैं अपने पैरों पर खड़ा हो सकता और बैसाखियों के सहारे चल फिर सकता। तब मैं सोहल के पीछे पड़ा। किस लिए? उससे बदला लेने के लिए, उसकी उससे ज्यादा बुरी हालत बनाने के लिए जैसी कि उसने मेरी बनाई थी। आगे दस महीने की अनथक मेहनत से मैं सोहल के कारनामों का मनका मनका चुनकर उन्हें एक धागे में पिरो पाया। इतना तो उससे अमृतसर में हुई मुलाकात से पहले से मुझे मालूम था कि पहले वो इलाहाबाद में एरिक जॉनसन नाम की एक फर्म में अकाउंटेंट की नौकरी करता था, जहां की गबन के इल्ज़ाम में उसे दो साल की सज़ा हुई थी, लेकिन वो जेल तोड़ के भाग गया था। फिर दाढ़ी मूछ और केश कटाकर मुंबई पहुंच गया था, जहां कि उसने विमल कुमार खन्ना बनकर सर गोकुलदास के यहाँ नौकरी की थी और जहां उसने लेडी शांता गोकुलदास का कत्ल किया था और उसका कीमती मोतियों का हार लेकर फरार हो गया था। मुंबई से भागकर वो मद्रास पहुंचा, जहां गिरीश माथुर बनकर और कुछ लोकल बदमाशों के साथ मिलकर अन्ना स्टेडियम से पचपन लाख रुपए की रकम लूटी। मद्रास से दिल्ली पहुंचा, जहां की बनवारी लाल बनकर तांगा चलाने लगा और एक बैंक वैन रॉबरी में शामिल हुआ। अपने साथियों की दगाबाजी से गिरफ्तार हुआ, लेकिन फिर पता नहीं कैसे तिहाड़ जेल से निकल भागने में कामयाब हो गया। अमृतसर पहुंचा तो इत्तफाक से मेरे से टकरा गया और मैंने उसे पहचान लिया कि वो तो सोहल था। वहां जैसा कि मैंने बताया, भारत बैंक की पैंसठ लाख की डकैती में मेरा साथी बना। मुझे अधमरा करके अपनी तरफ से मुझे पुलिस के रहमोकरम पर छोड़ वह खुद भाग के गोवा पहुंच गया, जहां कैलाश मल्होत्रा बन के लोकल गैंगस्टर्स में घी में खिचड़ी की तरह जा मिला और मुंबई के मशहूर स्मगलर विशंभरदास नारंग, उसके सहायक रंजीत चौगुले और वहां के सोनवलकर नाम के एक पुलिस इंस्पेक्टर का कत्ल किया। पुलिस इंस्पेक्टर का भी? जनकराज हैरानी से बोला।
जी हाँ। फिर? फिर गोवा से भागकर जयपुर पहुंचा जहां की बसंत कुमार मोटर मैकेनिक बनकर बीकानेर बैंक की वैन लूटी। जयपुर से आगरा पहुंचा जहां रत्नाकर स्टील मिल के पे सेल वाली बख्तरबंद गाड़ी लूटी। आगरे से भागा तो राजनगर पहुंच गया जहां नितिन मेहता बनकर सिडनी फोस्टर नाम के अमरीकी डिप्लोमेट का फिरौती की रकम की खातिर अपहरण किया। उसके बाद मुंबई पहुंचा और एक लंबे अरसे तक वहीं डेरा जमाए रहा। मुंबई में तब राजबहादुर बखिया नाम के अंडरवर्ल्ड के सुपर बॉस का बोलबाला था, जिसकी क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन कंपनी के नाम से जानी जाती थी और मुंबई का होटल सीव्यू जिसका हेडक्वार्टर था। वहां पता नहीं किस बात पर उसकी बखिया से ठन गई। नतीजतन उसने बखिया के जान रोड्रिगुएज, ज्ञान प्रकाश शिवाजीराव पालकीवाला, कांति देसाई, मोटलानी, दडवते, मोहम्मद सुलेमान, शांतिलाल और जोजो जैसे बड़े ओहदेदार मार गिराए और रतनलाल जोशी, अमीरजादा आफ्ताब खान और मैक्सवेल परेरा नाम के तीन और बड़े ओहदेदारों की मौत की वजह बना। इसके अलावा और भी बखिया के कई आदमी मार गिराए और कई ठिकानों पर हमला किया। उसने बखिया की कायनात तो उजाड़ी ही, आखिर में बखिया का भी काम तमाम कर दिया। एक अकेले आदमी ने। तब तक कुछ लोकल स्मगलर और गैंगस्टर उसका रौब खाकर उसके हिमायती बन गए थे, लेकिन मोटे तौर पर उसने जो कुछ किया था अकेले ही किया था। इसीलिए वो आज भी मुंबई के अंडरवर्ल्ड में वन मैन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से मशहूर है। One man organisation. फिर मुंबई में ही आलमगीर म्यूजियम से बेशकीमती फ्रांसीसी पेंटिंग चुराई। जौहरी बाजार में प्रीमियर वाल्ट सर्विस का अभेद्य वाल्ट खोल तो लिया, लेकिन किसी वजह से लूट न सका। उसकी जगह वहीं बनी सुनारों की मार्केट लूट ली। तब तक कंपनी की गद्दी पर बखिया का एक लेफ्टिनेंट इकबाल सिंह काबिज हो चुका था। उसने इकबाल सिंह के खिलाफ कंपनी के दुश्मन इब्राहिम कालिया से जुगलबंदी की और स्वैन नेक आइलैंड पर स्थित कंपनी के बराबर के पार्टनर बादशाह अब्दुल मजीद दलवई का कैसीनो लूटा। उस दौरान उसने जो बड़ा करतब किया था वो ये था कि उसने अपने चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी करा ली थी, जिससे कि उसकी सूरत ही नहीं, आवाज भी बदल गई थी। आवाज भी? हाँ। मैं नहीं मानता। मैं तो ये ही नहीं मानता कि सर्जरी से सूरत बदली जा सकती है, लेकिन आवाज नामुमकिन।
मत मानो। तुम्हारे मानने या न मानने से हकीकत थोड़े ही बदल जाएगी। खैर, आगे। उसके बाद कुछ अरसे के लिए वो मुंबई से गायब हो गया। वो गायब होकर कहाँ चला गया, ये मैं न जान पाया, लेकिन फिर बाद में जैसे एकाएक वह गायब हुआ था, वैसे ही एकाएक वापस मुंबई पहुँच गया था। उसी दौरान कंपनी का सुपर बॉस और बखिया का उत्तराधिकारी इकबाल सिंह भी अपनी खूबसूरत पारसी बीवी लवलीन समेत कहीं गायब हो गया था और उसकी जगह कंपनी का दूसरे नंबर का ओहदेदार व्यास शंकर गजरे कंपनी की गद्दी पर काबिज हो गया था। इस बार सोहल कंपनी का समूल नाश कर देने की घोषणा करता है। तब वो अपना अगला वार मुंबई से 300 किलोमीटर दूर स्थित गजविलास फोर्ट पर करता है, जहां की डिस्टिलरी की ओट में कंपनी की हेरोइन बनाने फैक्ट्री चलती थी। डिस्टिलरी के अकाउंटेंट सुबीर बापट और एक भूतपूर्व कर्मचारी शिंदे के साथ मिलकर उसने वहां से 20 करोड़ रुपया लूटा और कंपनी के तत्कालीन सुपर बॉस को आमने सामने होकर अल्टीमेटम दिया कि वो गजरे समेत कंपनी के तमाम ओहदेदारों को खत्म कर देगा। कर दिया? बिल्कुल कर दिया। उसने बारी बारी से कंपनी के जिन टॉप के ओहदेदारों का खात्मा किया, वो थे दशरथ किलेकर, भाई सावंत, रशीद पावले, कावस बिलिमोरिया, किशोर पिंगले और आखिर में खुद व्यास शंकर गजरे। आज की तारीख में अकेले सोहल की वजह से कंपनी नेस्तनाबूद हो चुकी है। और तुम्हारा ये कहना है कि जो शख्स अभी तुमसे मिल यहाँ से गया है और इस घड़ी एसएचओ साहब के पास बैठा हुआ है, वो सोहल है। हाँ, वो वो सोहल है जिसके इतने कारनामों का तुमने बखान किया, जो इश्तिहारी मुजरिम है और जिसकी गिरफ्तारी पर तीन लाख रुपए के इनाम की घोषणा है। हाँ। और मॉडल टाउन में रहती वो औरत नीलम, जिसे तुम ब्लैकमेल कर रहे थे, सोहल की संगिनी है। गैंगस्टर्स मॉल है। हाँ। उस तक कैसे पहुंचे? उसकी खोज खबर कैसे जानी? इत्तफाक से जानी। कैसे? गजरे से अपनी आखिरी लड़ाई के दौरान, जबकि गजरे के तमाम ओहदेदार मारे जा चुके थे और वो अकेला बाकी बच रहा था, सोहल महालक्ष्मी के उस यतीमखाने में गजरे के आदमियों द्वारा घेर लिया था जहां कि वो पनाह पाए था। वहां उसकी मौत निश्चित थी, लेकिन फिर एक करिश्मे की तरह नीलम वहां पहुंच गई थी और उसने सोहल को बचा लिया था। नीलम वहां पहुंच गई थी? मुंबई में? हाँ। और उसने गजरे के आदमियों द्वारा घिरे हुए सोहल को बचा लिया था? हाँ। उस अकेली औरत ने?
उसके भी वहां कई हिमायती थे जो कि उसके साथ वहां पहुंचे थे। वो लोग कौन थे ये मैं नहीं जान पाया। और वो नीलम वो ही नीलम है जो कि एक मामूली गृहिणी की तरह मॉडल टाउन में रहती है और अपना बच्चा पालती है। हाँ। तुम्हें नीलम की खबर कैसे लगी? तुम महालक्ष्मी में हुए उस वाक़े के दौरान वहां मौजूद थे? नहीं, क्योंकि गजरे की मौत के बाद मुंबई के अंडरवर्ल्ड में बच्चे बच्चे की जुबान पर था कि सोहल को नीलम ने बचाया था। उसी नीलम ने बचाया था जो कि तब भी सोहल के साथ थी जबकि वो बखिया से भिड़ा था। तब मैं फौरन नीलम की टो में लग गया था। नीलम की? सोहल की नहीं? जहां नीलम होती वहां सोहल भी होता। कहाँ थी नीलम? होटल सीव्यू में। अगले रोज नीलम और वो लड़की सुमन हवाई जहाज से दिल्ली रवाना हो गई तो मैं खुद उसी जहाज में सवार होकर दिल्ली आने में कामयाब न हो सका। लिहाजा मैंने यहाँ पंत को फोन कर दिया, उसे नीलम और सुमन का हुलिया समझा दिया, उसकी फ्लाइट का नंबर वगैरह लिखवा दिया और उनके पीछे लगने के लिए उसे एयरपोर्ट पहुंचने को कहा जहां से कि उनका पीछा करता वो मॉडल टाउन पहुंचा और यूं मुझे नीलम की खोज खबर लगी। और सोहल, वो कहाँ गया? वो पीछे मुंबई में ही रह गया। क्यों? क्योंकि काफी अरसे से वही उसका फील्ड ऑफ ऑपरेशन है। यानी कि वो मुंबई में रहता है? हाँ। और उसकी बीवी दिल्ली में? हाँ। अब दिल्ली कैसे पहुंच गया? किसी तरह से उसे भनक लग गई कि मैं उसकी बीवी को ब्लैकमेल कर रहा था। कैसे लग गई? बीवी ने बताया? नहीं, बीवी ने तो नहीं बताया होगा। नीलम की तो ऐसी मजाल नहीं हो सकती। उसने बताना होता तो। एग्जैक्टली। तो तभी बता देती जबकि तुमने पहली बार उस पर अपनी ब्लैकमेल की मंशा जाहिर की थी। ब्लैकमेल की तीन किस्तें चुका चुकने के बाद वो अपने ऐसे सुपर गैंगस्टर पति को मुंबई से न बुलाती। मायाराम खामोश रहा। मैंने गलत कहा? जनकराज बोला। गलत तो नहीं कहा, लेकिन। क्या लेकिन? सोहल को किसी और तरीके से इन वाकयात की खबर लगी होगी। बहरहाल खबर उसे थी।
हाँ। वो बाकायदा मेरे पास आया था और उसने गिड़गिड़ाकर मुझे कहा था कि मैं नीलम का पीछा छोड़ दूँ, भले ही मैं कितनी ही बड़ी रकम एकमुश्त उससे ले लूँ। लेकिन मैंने उसकी पेशकश कबूल नहीं की थी। वो क्या किस्सा है? मायाराम ने बयान किया। जनकराज के चेहरे पर विश्वास के भाव न आए। तुम कहते हो कि प्लास्टिक सर्जरी से सूरत तब्दील हो है। तुम कहते हो कि ऐसी तब्दीली सोहल भी अपनी सूरत में ला चुका था तो फिर तुमने उसे कैसे पहचाना? एक तो नीलम की वजह से पहचाना। वो नीलम के साथ था, इसलिए सोहल था। हाँ। क्या कहने? इंस्पेक्टर साहब, ये न भूलिए कि जो शख्स मैंने मुंबई नीलम के साथ देखा था, वही बाद में पिछले सोमवार रोता गिड़गिड़ाता, फरियाद करता मेरे पास पहुँचा था और उसने अपनी जुबानी कबूल किया था कि वो सोहल था। वो सोहल था तभी मेरी मायाराम बावा की पिछली ज़िंदगी को जानता था। सोहल के सिवाय और किसी को मालूम नहीं था कि अमृतसर में मैंने क्या किया था। कबूल। कबूल। सब कबूल। लेकिन इससे ये कैसे साबित हो गया कि जिस शख्स को तुम अपने से मिलने आया बताते हो, वो वही था जो अभी यहाँ मौजूद था? मायाराम गड़बड़ाया। मूर्खों की तरह पलके झपकाते उसने जनकराज की तरफ़ देखा। तुम्हारी जानकारी के लिए उस शख्स का नाम अरविंद कौल है। वो यहाँ की एक बड़ी कंपनी, गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन में अकाउंट्स ऑफिसर की नौकरी करता है और वो कोई सरदार नहीं, कश्मीरी ब्राह्मण है, जो कि कश्मीर से विस्थापित होकर दिल्ली पहुँचा है। वो सब उसका मायाजाल है। वो बहुत मायावी आदमी है। वो कुछ भी बन सकता है, कुछ भी कर सकता है। अपने आप को बचा के रखने का उसका यही स्टाइल है, जो कि वो शुरू से आजमाता आ रहा है। शुरू से? हाँ। वो जहाँ भी जाता है, वहाँ हमेशा अपना कोई फॉल्स फ्रंट बनाकर रखता है। इसी वजह से जब वो मुझे अमृतसर में मिला था तो वो वहाँ एक रईस लाला का ड्राइवर बना हुआ था। दिल्ली में वो बनवारी लाल बनकर तांगा चलता रहा था। गोवा में एक नाइट क्लब का कैशियर जा बना था। जयपुर पहुँचा था तो वहाँ मोटर मैकेनिक बन गया था और बाकायदा एक मोटर वर्कशॉप चलने लगा था।
मुंबई में वो अपने एक बड़े रिटायर्ड स्मगलर तुकाराम का गांव से आया भांजा आत्माराम बताता था। फिर बड़ौदा से आया पीएन घड़ीवाला बताने लगा। पिछले दिनों गजरे के साथ छिड़ी जंग के दौरान तो मैंने सुना था कि वो फिर सरदार बन गया था और अपने आप को नैरोबी से आया कोई एनआरआई बताने लगा था। वो आदमी पक्का बहुरुपिया है। जिस आदमी के इतने बहुरूप पहले से स्थापित हों, वो अब क्या दिल्ली में आपका अरविंद कौल नहीं बन सकता? जनकराज सोचने लगा। और उसकी पहचान उन इश्तिहारों से हो सकती है जो कि मुंबई में कंपनी के ऊंचे ओहदेदारों ने उसकी तलाश में वक्त वक्त पर मुंबई के अंडरवर्ल्ड में बंटवाए थे। ऐसे कई इश्तिहार मेरे पास हैं। पास हैं? जनकराज सकपकाया। जैसे वो कागजात पास थे जो अभी उस कमीने ने मेरे से हथियाए थे और मेरे सामने जला डाले थे। बैसाखी में? दूसरी बैसाखी में। निकालो। पहली बार की तरह ही दूसरी बैसाखी का हैंडल उमेट कर मायाराम ने उसके खोखले हिस्से में से कागजों की एक लकीसी निकाली। फिर उसने उसे सीधा करके जनकराज को पेश किया। ये है वो इश्तिहार? जनकराज एक एक पर निगाह हुए बोला। हाँ मायाराम बोला, ये उसकी सिख वाली असली सूरत है। ये उसकी तब की सूरत है जब वो अपना हुलिया छुपाने के लिए दाढ़ी मूछ और केश मुंडा चुका था और अपने नए बहुरूप को और भी बल देने के लिए सिगरेट वगैरह पीने लगा था। ये फ्रेंच कट दाढ़ी मूछ वाली तस्वीर भी उसी की है और ये आखिरी तस्वीर उसके नए चेहरे की है। ये तस्वीरें सिर्फ अंडरवर्ल्ड में बंटवाई गई थी? हाँ, कंपनी को उम्मीद थी कि ओहदे और इनाम के लालच में कोई सोहल की मुखबिरी करेगा, लेकिन तब तक वो अंडरवर्ल्ड में इतना पॉपुलर हो चुका था और मुंबई में इतने उसके हमदर्द पैदा हो गए थे कि कोई उसकी मुखबिरी के लिए तैयार न हुआ। हैरानी है। अब बोलिए, क्या कहते हैं आप? ये आखिरी तस्वीर जिसे तुम सोहल के नए चेहरे की तस्वीर बताते हो, मिलती तो है इन कौल साहब से कुछ कुछ। कुछ कुछ? जनाब, मुकम्मल तौर से मिलती है, तुम तो ऐसा कहोगे ही। माई बाप, ये ये बात मुझे हजम नहीं हो रही, मेरे गले से नहीं उतर रही कि इतना बड़ा इश्तिहारी मुजरिम अपनी मर्जी से यहाँ थाने में बैठा है। ये सब उसकी माया है। इन्हीं बातों से तो वो लोगों का विश्वास जीतता है और उन्हें ये सोचने पर मजबूर करता है कि जो दिखाई दे रहा है वो नहीं हो सकता।
जनकराज कुछ क्षण सोचता रहा और फिर एकाएक उठकर खड़ा हो गया। क्या हुआ? मायाराम हकबकाया सा बोला। मैं अभी आता हूँ। लेकिन तुम थोड़ी देर यहीं टिक कर बैठो। मैं हवलदार को बोल देता हूँ कि वो तुम्हें लॉकअप में न ले जाए। लेकिन उसकी बाकी बात सुनने को जनकराज वहां न रुका। कॉल बेल बजी। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। नीलम ने दरवाजा खोला तो अपने सामने उसी सब इंस्पेक्टर को खड़ा पाया जो कि पहले भी वहां आ चुका था, लेकिन इस बार वो अकेला वहां पहुंचा था। आप फिर आ गए? नीलम अप्रसन्न भाव से बोली। मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा। जनकराज हांफता सा बोला। आंधी तूफान की तरह अपनी मोटरसाइकिल चलाता वो वहां पहुंचा था। आपसे सिर्फ चंद सवाल। ब्लैकमेल की बाबत जो कुछ मैंने कहना था कह दिया। ब्लैकमेल की बाबत नहीं। जनकराज जल्दी से बोला, ब्लैकमेल की बाबत नहीं। तो मैं आपसे चंद दुनियादारी के सवाल पूछना चाहता हूँ। क्या? एकदम सिंपल सवाल जिनका किसी केस से, किसी क्राइम से कुछ लेना देना नहीं। आइए। शुक्रिया। ड्राइंग रूम में पहुंचते ही जनकराज बोला, आप कब से दिल्ली में हैं? पिछले साल अगस्त के महीने से। कहाँ से आना हुआ? चंडीगढ़ से। वहां रिहायश कहाँ थी? वहां के सत्रह सेक्टर में, इमारत नंबर पच्चीस में, उसकी पहली मंजिल के एक फ्लैट में। मैं चंडीगढ़ से ज्यादा वाकिफ तो नहीं, लेकिन सत्रह सेक्टर तो तमाम का तमाम कमर्शियल है। कुछ रिहायशी फ्लैट है उसमें। कमर्शियल फ्लैट्स को ही रिहायशी बना लिया होगा। इस बाबत मुझे कोई जानकारी नहीं। बहरहाल आप वहां के सत्रह सेक्टर के एक फ्लैट में रहती थी? हाँ। फ्लैट अपना था। अपना होता तो क्या मुझे खबर न होती कि वो कमर्शियल से रिहायशी बना था या था ही रिहायशी? यानी कि अपना नहीं था। अपना कहाँ से होता? हम तो शरणार्थी लोग हैं। किराए का था। दिल्ली कैसे आना हुआ था?
मेरी प्रेगनेंसी का केस बिगड़ गया था। वहाँ के डॉक्टर ने दिल्ली जाने की सलाह दी थी। फिर यहाँ इनकी नौकरी लग गई थी, इसलिए हम यहीं टिक गए थे। यानी कि चंडीगढ़ लौट के गए ही नहीं। क्या करने जाना था? हम तो वहाँ भी परदेसी थे, यहाँ भी परदेसी हैं। यहाँ दाना पानी बन गया, यहाँ टिके गए। असल में कहाँ के हैं आप? सोपोर के। वहाँ उग्रवादियों ने हमारा सब कुछ फूंक डाला। बड़ी मुश्किल से जान बचाकर भागे। शादी सोपोर से हुई? नहीं, माता वैष्णो देवी के दरबार में, जहाँ हम खास शादी कराने के लिए ही गए थे। जब से दिल्ली में है, यहीं किसी कोठी में रह रहे हैं? नहीं, पहले हम गोल मार्केट के इलाके में कोविल हाउसिंग कॉम्प्लेक्स में रहते थे, किराए के फ्लैट में। वो लड़की सुमन जो आपके साथ रहती थी, वो आपकी क्या लगती है? कुछ नहीं लगती। वो भी कोविल हाउसिंग कॉम्प्लेक्स में हमारे पड़ोस में रहती थी। वहाँ उसके साथ एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो गई थी। दिन दहाड़े कुछ बलात्कारी उसके घर में घुस आए थे और उसकी माँ और छोटी बहन के साथ बलात्कार करने के बाद उन्होंने उन माँ बेटी को मार डाला था। सुमन अकेली रह गई थी, इसलिए उसे हमने अपने साथ रख लिया था। ये कोठी किराए की है? नहीं। तो पिपलोनिया साहब की थी एक कोठी जो कि अब इस दुनिया में नहीं है। वो मेरे पति को अपना वारिस बनाकर मरे थे, बाकायदा वसीयत करके। वसीयत मेरे पास है, दिखाऊं? जरूरी नहीं। आपने कल भी कहा था कि आपके पति पिपलोनिया साहब के कानूनी वारिस थे। पिपलोनिया साहब की आप लोगों से कोई रिश्तेदारी है? नहीं, सिर्फ दोस्ती। उनका अपना होता सोता कोई नहीं था। नहीं था, तभी तो मेरे पति को वारिस बनाया। सोपोर में भी आपके पति मुलाजमत में थे? नहीं, वहां उनका टिम्बर का अपना कारोबार था, लेकिन सब बर्बाद हो गया, सब जल फूंक गया। आप भी कश्मीरी हैं? नहीं, मैं हिमाचल की हूँ। मेल कैसे हुआ? हो गया, किसी तरह से करा दिया किस्मत ने। कहाँ? हिमाचल में या कश्मीर में? चंडीगढ़ में। शादी हुए कितना टाइम हुआ? डेढ़ साल होने को आ रहा है। आप कभी मुंबई गई हैं? क्यों पूछते हैं? गई हैं।
हाँ, हाल ही में गई थी। अकेली? नहीं, सुमन भी साथ गई थी। क्या करने? सैर करने, उनसे मिलने। वो तब मुंबई में थे? हाँ। मुलाकात हुई? लो तो न होती। कौल साहब अभी भी मुंबई में है या आपके साथ लौट आए थे? हमारे साथ नहीं लौटे थे। यानी कि अभी भी मुंबई में है? हाँ, लेकिन आते जाते रहते हैं। तब से तो वहीं है। हाँ। मुंबई में उनका पता? कोई अपना पता तो है नहीं। होटल में ठहरते हैं। जब आपसे मिले थे तब भी होटल में थे? हाँ। कौन से होटल में? मराठा नाम है, कोलीवाड़े में है। मालिक का नाम सलाउद्दीन है। आप तो बहुत कुछ जानती हैं उस होटल के बारे में, इसलिए क्योंकि वो जब भी मुंबई जाते हैं वहीं ठहरते हैं। नौकरी के सिलसिले में जाते हैं मुंबई? हाँ। क्या नौकरी है उनकी? गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन में, जो कि केजी मार्ग पर है, अकाउंट्स ऑफिसर हैं। काफी मोटी तनख्वाह की नौकरी होगी उनकी। क्या मतलब? जिस शख्स की बीवी एक महीने में नौ लाख रुपए पल्ले से ब्लैकमेलर के हवाले कर सकती हो, वो मोटी तनख्वाह ही कमाता होगा। फिर पहुंच गए एक आने वाली जगह पर। आपने कहा था आप काशीनाथ उर्फ मायाराम से पहले से वाकिफ थी। आपने भी कहा था कि आप इस बाबत कोई सवाल नहीं पूछेंगे। मैंने यह भी कहा था कि मैं ब्लैकमेल का सिरा दूसरी तरफ से पकड़ूंगा। तो पकड़ा क्यों नहीं? पकड़ा, बराबर पकड़ा। आपकी जानकारी के लिए मायाराम कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार है और गागा के सब कुछ बता रहा है। नीलम सपकाई। ये भी कि मुझे किस बिना पर मुझे ब्लैकमेल कर रहा था? जी हाँ। जनकराज बोला, ये भी। जब आप बात को जान ही चुके हैं तो मेरे से क्यों पूछते हैं? वो क्या कहता है?
वो आपको अपनी ब्याहता बीवी बताता है। मैं मिसेस कौल हूँ। वो कौल साहब से आपकी शादी को नाजायज बताता है। वो कहता है आप पहले से उसकी ब्याहता बीवी हैं। नीलम खामोश रही। ये बात बेबुनियाद तो नहीं हो सकती। जनकराज तनिक जिदभरे स्वर में बोला, क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि बुनियाद तो आपने खुद ही बना दी है। आप उसकी ब्लैकमेल को कामयाब बना रही हैं। उसका मुंह बंद रखने के लिए आप उसे मुतवातर बड़ी बड़ी रकमें दे रही हैं। अब नहीं दे रही हूँ। अब तो कहनी ही खत्म हो गई। अब तो वो गिरफ्तार हो गया। लेकिन जब दे रही थी तब तो दे ही रही थी। जो देना था दे चुकी थी। वो फिर भी बाज न आता तो आप क्या करती? तो खून कर देती उस कमीने का। कैसे? गोली मार देती। कैसे मार देती? जो गोलियां आपके घर में मौजूद हैं, वो तो नकली हैं। मुझे नहीं मालूम था। अब आप चाहें तो असली गोलियां हासिल कर सकती हैं। मैं कहाँ से कर सकती हूँ? मुझे क्या पता गोलियां कहाँ से मिलती हैं, कैसे मिलती हैं। अगर आप कत्ल का हौसला रखती हैं, तो ये कदम पहले ही क्यों न उठाया? तभी क्यों न उठाया जब मायाराम ने अपनी पहली मांग की थी? क्योंकि पहले कुत्ता फासले से भौंक रहा था, हड्डी डालने से चुप हो जाता था। मैं हड्डी डालना अफोर्ड कर सकती थी, इसलिए लाठी लेकर उसे मारने के लिए उसके पीछे दौड़ना मैंने जरूरी न समझा। जब करीब आके भौंकता और काटने की धमकी देता तो हड्डी भी न मिलाती और लाठी भी पड़ती। लिहाजा अब के बाद कोई मांग करने पर मायाराम की मौत निश्चित थी। नीलम खामोश रही। हैरानी है कि आप इतने सहज भाव से कत्ल का इरादा कर सकती हैं। सहज भाव से नहीं, मरता क्या न करता के भाव से। मरते के इलाज का एक रास्ता पुलिस की तरफ भी जाता है। ब्लैकमेल एक गंभीर अपराध है। आप पुलिस की शरण में पहुंचती तो मायाराम और उसके जोड़ीदार का वैसे ही काम हो जाता। मैं कुत्ते का मुंह बंद देखना चाहती थी। ऐसे तो वो और भौंक कर दिखाता, बात अखबारों तक पहुंच जाती। वो तो अब भी पहुंचेगी। जी। वो तो अब ऐसी जगह बैठकर भौंकेगा जहां आप उसे चुप भी नहीं करा सकेंगी, न हड्डी से न लाठी से। ये तो नीलम असहाय भाव से बोली, बहुत बुरा होगा। आपके लिए और किसके लिए?
आप असलियत बयान करें तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मैं उसका भौंकना भी बंद कर सकता हूँ। आप कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकता? मैंने उसे गिरफ्तार किया है। मेरे पास उसके खिलाफ कत्ल का ओपन एंड शट केस है। ऐसा फंसा हुआ आदमी पुलिस को कोऑपरेट करने से इनकार नहीं कर सकता। ऐसा? जी हाँ, ऐसा। तो वो असलियत ये है कि वो मुझे मेरे गांव से तब भागा कर लाया था जबकि मैं नाबालिग थी, नादान थी। वो मुझे फिल्म स्टार बना देने का झांसा देकर भगा कर लाया था। फिल्म स्टार तो मैं बन न सकी, कोई और ही स्टार बन गई। और कौन सी स्टार? बस इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं बता सकती। मैंने खामखा मुंह फाड़ा। मुझे अब उसका भी अफसोस है। बीच में शादी वाली बात कहाँ से आ घुसी? मैं कुछ नहीं बता सकती। कुछ बताइए मत। कुछ हाँ न तो कीजिए शादी की बाबत। शादी की बात से हाँ नहीं तो इनकार ही कीजिए। अब कुछ और पूछना चाहते हैं? लिहाजा नोटिस दे रही है आप मुझे। कुछ और पूछना चाहते हैं? एक आखिर सवाल। आपने कहा कि आपके पति साहब आजकल मुंबई हैं। हाँ। पक्की बात? हाँ। ऐसा हो सकता है वो लौट आए हो और आपको खबर न हो? ऐसा कैसे हो सकता है? जब आएंगे तो पहले घर ही आएंगे। अगर मैं कहूं कि वो आजकल दिल्ली में है तो मैं कहूंगी कि आप झूठ बोल रहे हैं। आजकल बड़े शहरों में घरवाली बाहरवाली के कॉम्बिनेशन का बहुत रिवाज हो गया है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके केस में घरवाली को किसी बाहरवाली की खबर न हो? पागल हुए हो। यानी कि ऐसा नहीं है। वो इतने अच्छे हैं कि ऐसा सोचना भी गुनाह है। फिर तो बहुत अच्छी बनती होगी आपकी उनसे? हाँ, बहुत अच्छी बनती है। कभी कोई रंजिश नहीं? कोई शिकायत नहीं? नहीं। उन्हें आपसे? नहीं। कोर्टशिप कितनी देर चली? वो क्या होती है? मुलाकात और शादी के बीच का वक्फा। आप पढ़ी लिखी हैं? कौन से सवाल का जवाब पहले दूं? पहले का ही दीजिए। ठीक से याद नहीं लेकिन काफी लंबी चली थी ये थे। कोर्टशिप। कोई अंदाजा? मसलन एक साल, दो साल, तीन साल। एक साल। क्यों?
अपने व्यापार के सिलसिले में वो अक्सर चंडीगढ़ आते थे। और अब आप लोग दिल्ली में बसे हुए हैं? हाँ। लेकिन कौल साहब अक्सर दिल्ली से बाहर जाते रहते हैं। नौकरी के सिलसिले में। आप कभी किन्हीं गैंगस्टर्स की गिरफ्त में आईं? कभी बलात्कार की शिकार हुई? उस दौरान आप कहाँ पाई जाती थी? चंडीगढ़। और कील साहब? सोपोर। मुलाकातें कैसे होती थी? कौन कुत्ता ऐसा कहता है? आप कभी अभी दो मिनट नहीं हुए आपके? हो गए। जनकराज उठता हुआ बोला, चलता हूँ। शुक्र है। लेकिन जाने से पहले एक बात कहना चाहता हूँ। वो भी कहिए। आप या तो बहुत ही सीधी और भली औरत है, या बहुत चालाक और खतरनाक है। बहुत मौलिक सूझबूझ पाई है आपने। मेरी बधाई कबूल कीजिए। एक सवाल का जवाब रह गया। कौन से का? आप पढ़ी लिखी है? नहीं। निरी फूलन देवी हूँ। जितने उलझे दिमाग के साथ जनकराज वहां पहुंचा था, उससे ज्यादा उलझे दिमाग के साथ वो वहां से वापस लौटा। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। थाने में जनकराज की अपने एसएचओ से लंबी मंत्रणा हुई। आखिरकार एसएचओ ने पांडे को अलग बुलाया और खेदपूर्ण स्वर में बोला, एक बड़ी विकट समस्या आ खड़ी हुई है, सर। समझ में नहीं आता कि क्या करूं और क्या न करूं। ऐसा क्या हो गया है? पांडे विनोदपूर्ण स्वर में बोला, थाने के लॉकअप में एक आदमी बंद है। उस पर कत्ल का इल्जाम है, लेकिन वो अपने आप को बेगुनाह बताता है। कहता है उसे सोहल ने फंसाया है। सोहल? वो कई नामों वाला मशहूर इश्तिहारी मुजरिम। जी हाँ। साथ में वो ये भी कहता है कि आपके साथ आए मिस्टर कौल ही असल में वो इश्तिहारी मुजरिम सोहल है। कौल? पांडे ठठाकर हंसा, सोहल है। वो दावे के साथ ऐसा कहता है। भाई, आपके थाने में सोहल की तस्वीर लगी है। आपको कौल की शक्ल उससे मिलती लगती है। वो कहता है कि सोहल प्लास्टिक सर्जरी से शक्ल तब्दील करा चुका है। वो सोहल की नई शक्ल की तस्वीर दिखाता है जो कि जो कि मिस्टर कौल से मिलती है। एकदम मिलती है। एकदम तो नहीं मिलती, लेकिन फिर भी मिलती है।
इंस्पेक्टर साहब, आपने सुना नहीं कि इस सृष्टि में भगवान ने हर किसी का कहीं न कहीं कोई डबल पैदा किया है। हर किसी का कोई न कोई हमशक्ल होता है। हर किसी थोड़ी बहुत शक्ल किसी न किसी से मिलती होती है। आपने फिल्मों में नहीं देखा कि कैसे स्टार्स के हूबहू डुप्लीकेट निकल आते हैं। खुद मुझे बहुत लोग कहते हैं कि मेरी शक्ल सईद जाफरी से मिलती है। आप बताइए क्या नहीं मिलती? कद का फर्क है, आप लंबे हैं। उम्र का फर्क है, आप छोटे हैं। लेकिन मिलती है। मिलती तो है लेकिन। तो फिर कौल की शक्ल थोड़ी बहुत सोहल से मिलती होना क्या बड़ी बात है? सर, मैं ये बात समझ सकता हूँ लेकिन वो शख्स समझने को तैयार नहीं जो कि गारंटी से कहता है कि आपका दोस्त सोहल है। मैं उसकी बात पर कान नहीं दूंगा तो वो चिल्ला चिल्ला कर आसमान सिर पर उठा लेगा जो कि मेरे लिए जहमत की बात होगी। कमाल है। आप एक मामूली अपराधी का मुंह बंद नहीं करा सकते? वो रिमांड पर है। उसे फिर कोर्ट में पेश किया जाना है। मैं उसकी नहीं सुनूंगा तो वो अपनी बात मैजिस्ट्रेट को सुनाएगा। फिर बात अखबारों तक पहुंचेगी तो मेरी बहुत थुक्का फजीहत होगी। इसलिए जरूरी है कि मैं अभी करूं। आप क्या करना चाहते हैं? हेडक्वार्टर में सोहल की उंगलियों के निशानों का रिकॉर्ड है। हेडक्वार्टर करीब ही है। बड़ी हद पंद्रह मिनट में वो रिकॉर्ड यहाँ पहुंच सकता है। पांडे ने मन ही मन चैन की सांस ली। उस रिकॉर्ड से कल की शिनाख्त नहीं होने वाली थी क्योंकि खुद वो पुलिस के रिकॉर्ड से सोहल की उंगलियों के निशान गायब करवाकर उनकी जगह कोई और निशान रखवा चुका था। ओ प्रत्यक्ष, वो बोला तो साफ कहिए न कि आप सोहल की उंगलियों के निशानों को कौल की उंगलियों के निशानों से मिलाकर देखना चाहते हैं। मैं बहुत संकोच से कह रहा हूं कि मैं यही चाहता हूं, आप चाहते हैं या आपका वो मुजरिम चाहता है? वो भी चाहता है। वो तो ये भी चाहता है कि निशानदेही उसके सामने सामने हो, मिलान उसके सामने हो। कमाल है। लिहाजा इस शहर में गुंडे बदमाशों की सुनवाई ज्यादा है, नेक शहरियों की काम। आपके उस मुजरिम का ये कहना काफी है कि कौल सोहल है, कौल का ये कहना काफी नहीं कि वो सोहल नहीं है। अब मैं क्या कहूँ? सर, ऐसी दुश्वारी में मैं पहले कभी नहीं फंसा। अगर आप न होते तो। आप समझिए मैं नहीं हूँ। जी।
आप मेरी बिल्कुल परवाह न कीजिए। आप शौक से जो करना चाहते हैं कीजिए। ओ एसएचओ ने चैन की लंबी सांस ली। Thank you sir, thank you very much. Not at all. तो मैं हेडक्वार्टर फोन करूं? हाँ जरूर। हेडक्वार्टर से सोहल के उंगलियों के निशानों का चार्ट पहाड़गंज थाने पहुंचा। मायाराम की मौजूदगी में विमल की उंगलियों के निशान लिए गए, जिनका सोहल की उंगलियों के निशानों से मिलान का काम खुद एसएचओ ने किया। उस दौरान मायाराम यूं विजेता की तरह विमल को देखता रहा जैसे विमल का फांसी चढ़ जाना अब महज वक्त की बात थी। कितनी दी देर एसएचओ के कमरे में मरघट का सा सन्नाटा छाया रहा। आखिरकार एसएचओ ने कागजात परे सरका दिए और हाथ में थमा मैग्नीफाइंग ग्लास मेज पर रख दिया। नहीं मिलते, वो निर्णायक स्वर में बोला। मायाराम जैसे आसमान से गिरा। नहीं हो सकता, वो चिल्लाया। क्या नहीं हो सकता? एसएचओ उसे घूरता हुआ बोला। कि ये सोहल न हो। मैंने तेरे सामने निशानों का मिलान करके नहीं देखा? आपसे जरूर कोताही हुई है या या क्या? या आपने इन साहब का रौब खाकर जानबूझकर कोताही की है? क्या बकता है साले, आप तरफदारी कर रहे हैं। ये हो ही नहीं सकता कि। ठहर जा कमीने। बड़ी मुश्किल से पांडे ने एसएचओ को मायाराम पर झपट पड़ने से रोका। देखो भाई, पांडे मायाराम को समझाता हुआ बोला, इन्होंने तरफदारी करनी होगी तो ये इतना बड़ा कदम उठा दे कि हेडक्वार्टर से सोहल की उंगलियों के निशानों का रिकॉर्ड तलब करते। ये तुम्हारी बात भी सुनने को राजी होते? तुम जबरन सुनाते तो ये वैसे ही तुम्हारी बोलती न बंद कर देते। तो फिर निशान क्यों नहीं मिलते? मायाराम कलप कर बोला। तुम बताओ कोई वजह? इसमें इसमें भी इसी कोई साजिश है। मिस्टर कौल की? सोहल की, जो अपने आप को कौल कहता है। ये बहुत मायावी आदमी है। ये कैसा भी मायाजाल फैला सकता है। ऐसा ये एक बार पहले भी कर चुका है।
पहले भी कर चुका है? हाँ। मुंबई में वहां के पुलिस कमिश्नर के ऑफिस में एन कमिश्नर साहब की नाक के नीचे। तब भी कई बड़े अफसरान के सामने एक बड़ा अफसर ही सोहल को पकड़कर वहां लाया था। वो बड़ा अफसर अपने कैदी के उंगलियों के निशान पहले ही सोहल की उंगलियों के निशानों से मिलाकर देख चुका था और तसल्ली कर चुका था कि उसका कैदी सोहल था। लेकिन जब वही मिलान कमिश्नर के सामने किया गया था तो निशान मिलते नहीं पाए गए थे। कैदी को उसकी बात पर यकीन करके छोड़ दिया गया था कि वो कोई पीएन घड़ीवाला था जिसकी शक्ल इत्तफाक से सोहल से मिलती थी। ऐसा इत्तफाक दोबारा नहीं हो सकता। लेकिन अरे खरदिमाग, वो बड़ा अफसर मैं था जिसने मुंबई में सोहल के मुगालते में उस शख्स को गिरफ्तार किया था और इस बात पर जिसकी वहां कमिश्नर के सामने इतनी किरकिरी हुई थी कि आज तक नहीं भूलती। आ आप थे? हाँ, मैं था। योगेश पांडे, सीबीआई का उच्चाधिकारी। और वो कैदी सच में कोई पीएन घड़ीवाला था जिसके पास अपनी आइडेंटिटी साबित करने के लिए पक्का ड्राइविंग लाइसेंस तक मौजूद था। उसकी बीवी फिरोजा, उसका लड़का आदिल, उसकी लड़की यास्मीन यानी कि उसकी पूरी फैमिली मुंबई में उसके साथ थी और पत्नी ने अपने पति की और बच्चों ने अपने बाप की शिनाख्त की थी। पीएन घड़ीवाला के तौर पर न कि सोहल के तौर पर। क्या समझा? लेकिन आ आपने खुद कहा कि निशान पहले मिलते थे। आ आप खुद इस बात की तसल्ली कर चुके थे। मेरे पास उपलब्ध निशान प्रमाणिक नहीं पाए गए थे। निशान हासिल करने का मेरा तरीका ही गलत पाया गया था, उसमें चूक हो जाना मामूली बात थी। ओ, इतनी किरकिरी हुई थी वहां मेरी, जैसी जैसी कि इस वक्त तुम्हारी हो रही है। मायाराम ने जोर से थूक निगली। तुम एसएचओ सख्ती से बोला, कुछ और कहना चाहते हो? मैं क्या कहूँ? मायाराम रुआ से स्वर में बोला, आप लोगों ने मेरे सामने स्याह को सफेद कर दिखाया। हम लोगों ने नहीं। एसएचओ डपट कर बोला, जो हकीकत है वो ही सामने आई है। ये साहब न सोहल है, न सोहल हो सकते हैं। ये मिस्टर कॉल है जो कि एक लोकल फर्म में अकाउंट्स ऑफिसर की जिम्मेदारी की नौकरी करते हैं।
कब करते हैं? कब करते हैं? क्या मतलब? सोहल मुंबई में था। एक लंबा अरसा मुंबई में था और वहां के अंडरवर्ल्ड के सुपर बॉस व्यास शंकर गजरे और उसके ओहदेदारों से खूनी जंग लड़ रहा था, जहां उसने हाल ही में सबको मार गिराया था और कंपनी का समूल नाश कर दिया था। ऐसा कुछ वहां हुआ था और ये सब सोहल ने किया था, तो क्या ये बात अपने आप में सबूत नहीं है कि कौल साहब सोहल नहीं हो सकते? आप पता तो कीजिए कि ये जो अपने आप को कौल कहता है, पिछले महीने कहाँ था? एसएचओ ने विमल की तरफ देखा। मैं हाल ही में विमल बड़ी मासूमियत से बोला, चंद दिनों के लिए मुंबई जरूर गया था, लेकिन गैलेक्सी की नौकरी करने, न कि कोई जंग लड़ने। आपके ऑफिस से इस बात की तस्दीक होगी? एसएचओ बोला। जरूर होगी। आप अभी मेरे एम्प्लॉयर मिस्टर शुक्ला से बात कीजिए। नंबर बोलिए। विमल ने बोला। अगले कुछ क्षणों में एसएचओ ने फोन पर शुक्ला से लंबा वार्तालाप किया। जब उसने फोन रखा तो उसके चेहरे पर संतुष्टि के भाव थे। मिस्टर शुक्ला यहाँ आ रहे हैं, वो बोला। यहाँ आ रहे हैं, विमल सपकाया। आपकी हाजिरी का रिकॉर्ड साथ लेकर। अरे, इतनी जहमत उठा रहे हैं वो मेरी खातिर। आपको उन्हें यहाँ नहीं बुलाना चाहिए था। पांडेय बोला। मैंने नहीं बुलाया। एसएचओ तत्काल बोला, उन्होंने खुद ऑफर किया। वो अपनी मर्जी से यहाँ आ रहे हैं। ओ, तुमने एसएचओ अप्रसन्न भाव से मायाराम से संबोधित हुआ, अभी कुछ और कहना है? मायाराम के मुंह से बोल न फूटा। फिर खड़े हो जाओ जनाब। तब मायाराम एकाएक यूं बोला जैसे अपनी बात जल्दी न कह चुका तो उसका मुंह दबोच लिया जाएगा। हुजूर, माई बाप, एक मिनट, एक मिनट, अब क्या है? नूरपुर समुद्र तट पर जबकि अगवा किए गए अमरीकी डिप्लोमेट की धरपकड़ के लिए कई पार्टियां आपस में जूझ रही थी, तो पीटर नाम के एक मवाली ने सोहल की छाती में सुआ घोंप दिया था, जिसकी वजह से सोहल मरते मरते बचा था। अगर ये सोहल है तो इसकी छाती में सुए से बने जख्म का खास निशान जरूर होगा। अगर ये वो है जो ये अब कहता है कि वो है तो खास निशान नहीं होगा। आप मुआयना कीजिए। एसएचओ ने विमल की तरफ देखा।
नॉनसेंस। पांडे बोला, ये कोई शिनाख्त हुई? ऐसे कहीं किसी की आइडेंटिटी कंफर्म होती है? ऐसी कोई बात किसी तरीके से पहले वो निशान देखकर बाद में गढ़ी जा सकती है। सोहल की बाबत कोई प्रमाणिक गाइड, कोई रेडी कनर नहीं छपा हुआ जो उसके जिस्म के किन्हीं शनाख्ती निशानों की तस्दीक कर सकता हो। वो खास निशान है। मायाराम बोला, क्या खासियत है उसमें? सुआ अभी भी उसमें पैबस्त है। ऐसा कैसे हो सकता है? तो फिर क्या खासियत है उसमें? और एसएचओ बोला, तुम इतनी बातें कैसे जानते हो? तुम उस वारदात के चाश्मदीद गवाह थे। नहीं। तो? मायाराम ने बेचैनी से पहलू बदला। मदद की गुहार करती निगाहों से उसने जनकराज की तरफ देखा। ये कहता है, जनकराज दबे स्वर में बोला कि पूरे दस महीने से ये सोहल की क्राइम लाइफ को सीन टू सीन का कंस्ट्रक्ट करता रहा है। इसी वजह से ये सोहल की हर हरकत से, उसके हर कारनामे से वाकिफ है। एसएचओ ने हैरानी से मायाराम की तरफ देखा। साहब, मायाराम बोला, मैं सोहल को जानता हूँ। मेरे से अलग होने के बाद सोहल पर क्या क्या बीती मैं ये भी जानता हूँ। मैं जानता हूँ कि सोहल की छाती में सुआ घुपा था जिसके जख्म का निशान गायब नहीं हो सकता। अगर ये साहब सोहल नहीं है तो मैं इन्हें नहीं जानता। तो मैं नहीं जानता कि इनको कब कहाँ कैसे चोट लगी। कभी कोई चोट भी या नहीं लगी। इसलिए इनकी बाबत किसी जाति वाकफियत की बिना पर मैं ये बात नहीं गढ़ सकता। अगर ये साहब सोहल नहीं है तो मैं इन्हें नहीं जानता। तो ये मुझे नहीं जानते। अब बड़े साहब ये बताएं कि जिस शख्स को मैं जानता नहीं, उसकी नंगी छाती पर कोई खास निशान मैंने कैसे देख लिया? कब को देख लिया? काफी होशियार आदमी मालूम होते हो। पांडेय बोला, अगर ये कोई कौल साहब है तो मेरा इनसे क्या लेना देना है? मेरी इनसे क्या अदावत है? मैं क्यों इनके बारे में कोई गलत बयानी करूंगा? करूंगा तो मुझे क्या हासिल होगा? तुम बताओ। कुछ हासिल नहीं होगा। तो फिर क्यों कौल के पीछे पड़े हो? क्योंकि ये सोहल है। तुम कोई गवाह पेश कर सकते हो जो ये कहे कि सोहल की छाती में कभी कोई सुआ घुपा था? नहीं पेश कर सकता। कैसे पेश कर सकता हूँ?
जैसे सोहल को तलाश कर लिया, वैसे पीटर को भी तलाश कर लेते जिसने कि बकौल तुम्हारे सुआ घोंपा था, नहीं कर सकता था। क्यों? पीटर मर चुका है। वो राजनगर से मुंबई चला गया था और वहां टैक्सी चलाने लगा था, लेकिन वहां उसका कत्ल हो गया था। किसने किया? पता नहीं, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं कि इसी ने किया हो। क्यों? क्योंकि उसने इसकी छाती में सुआ घोंप कर इसकी जान लेने की कोशिश की थी। ऐसे आदमी को ये कैसे जिंदा छोड़ सकता था? कोई और गवाह? और गवाह पीटर का जोड़ीदार चार्ली था। वो भी पीटर की तरह राजनगर छोड़ गया था और जैसे पीटर मुंबई जाकर टैक्सी चलाने लगा था, वैसे चार्ली यहाँ दिल्ली आकर पहाड़गंज में पिज्जा पार्लर चलाने लगा था। हाल ही में चार्ली को उसके पिज्जा पार्लर में ही किसी ने शूट कर दिया था। मैं उस चार्ली को जानता था। जनकराज बोला, वो लोकल गैंगस्टर गुरुबख्शलाल का आदमी था और अपने पिज्जा पार्लर की ओट में ड्रग्स का धंधा करता था। मैंने उसके पिज्जा पार्लर पर रेड भी की थी, लेकिन कुछ बरामद नहीं हुआ था। मुझे पक्के तौर से मालूम है कि उसका कत्ल गुरुबख्शलाल ने करवाया था क्योंकि उसने उसका ड्रग्स का धंधा चलाए रखने से इनकार कर दिया था। यानी कि पांडेय बोला, उस शख्स की मौत का सोहल से कुछ लेना देना नहीं। मेरे ख्याल से तो नहीं। कोई और गवाह? एसएचओ बोला। और गवाह तो मायाराम बोला, सुनी सुनाई बातें कहने वाले हैं। उनकी बातों पर आप कहाँ विश्वास करेंगे? लेकिन तुमने कर लिया। वो सच है, जिसे तुम अब साबित नहीं कर सकते। सबूत सामने बैठा है, इसे कहिए अपनी छाती दिखाए। तभी वहां शुक्ला के कदम पड़े। पांडे ने उठकर उससे हाथ मिलाया तो एसएचओ और जनकराज स्वयं में ही उठ खड़े हुए। विमल भी अदब से उठा। केवल मायाराम ढीठ बना बैठा रहा। मैं शुक्ला। शुक्ला एसएचओ से हाथ मिलाता हुआ बोला, गैलेक्सी से आया, अभी फोन पर बात हुई थी। यस सर। एसएचओ बोला, मैंने की थी। तशरीफ रखिए। सब जने बैठ गए। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? शुक्ला विमल से बोला। Good deed of the day करने आया था। विमल खेदपूर्ण स्वर में बोला, झमेला गले पड़ गया। क्या हुआ? विमल ने बताया।
कमाल है। शुक्ला एसएचओ से संबोधित हुआ, आप इस आदमी की बातों पर जाएंगे जो कि एक ब्लैकमेलर है, एक खून के इल्जाम में गिरफ्तार है और जो शक्ल से ही टॉप का मवाली लगता है। मायाराम तिलमिलाया। आप इस इस निम्न कोटि के व्यक्ति की वजह से मेरे अकाउंट्स ऑफिसर पर शक कर रहे हैं। सर एसएचओ बोला, वो क्या है कि क्या है? आप बताइए क्या है? आप ये कहना चाहते हैं कि मैं एक इश्तिहारी मुजरिम को अपनी कंपनी में अकाउंट्स ऑफिसर की जिम्मेदारी की पोस्ट पर बिठाऊंगा। मेरे दिल्ली ऑफिस में सत्तर आदमी काम करते हैं, फिर तो बाकी भी ऐसे ही होंगे। नहीं नहीं, वो बात नहीं। कौल इतना काबिल अकाउंटेंट है, मैं इसके काम से इतना खुश हूँ। जिस आदमी को, जिस सोहल को आप इतना बड़ा अंडरवर्ल्ड डॉन बताते हैं, वो मेरे यहाँ अकाउंटेंट की नौकरी करेगा। सोहल भी पहले अकाउंटेंट था। मायाराम बोला, इलाहाबाद में एरिक जॉनसन में उसकी नौकरी अकाउंटेंट की ही थी और तब भी वो करोड़ों रुपए लूट चुका इश्तिहारी मुजरिम था। न, नहीं। सो देयर यू आर. क्यों करेगा इतना बड़ा गैंगस्टर इतनी मामूली नौकरी, और वो भी इतनी मेहनत और लगन से कि एम्प्लॉयर फूला न समाए। ओट के लिए, कवर के लिए, ओट, कवर, माई फुट। तो एसएचओ बोला, आप तस्दीक करते हैं कि मिस्टर अरविंद कौल आपके यहाँ मुलाजिम है? जी हाँ। शुक्ला बोला, तस्दीक करता हूँ। मैं ये भी तस्दीक करता हूँ कि ये कश्मीर से विस्थापित व्यक्ति है जिसका सब कुछ पीछे सोपोर में रह गया था। उग्रवादियों ने इसके टिम्बर वार्ड पर हमला करके इसका टिम्बर यार्ड जला दिया था, घर बार जला दिया था और परिवार के सारे सदस्यों मार डाला था। ये खुद भी बुरी तरह से जख्मी हुआ था, लेकिन किसी तरह से जान बचाकर बच निकलने में कामयाब हो गया था। कौल, कैसे जख्मी हुए थे तुम? मेरे ख्याल से तुम्हारी छाती में किसी ने केवल एक क्षण के लिए शुक्ला की बाई आंख हौले से झपकी स्टिलेटो उतार दिया था। स्टिलेटो? एसएचओ उलझनपूर्ण स्वर में बोला। ऐसे खंजर को कहते हैं, कौल बोला, जिसका फल बहुत ही पतला होता है। ओ।
बेचारे की जिंदगी में इतनी ट्रेजेडी हो चुकी है। शुक्ला बोला, उग्रवादियों के हाथों मां मर गई, बाप मर गया, भाई मर गया, बहनें मर गई, घर बार व्यापार सब कुछ फूंक गया, अपने ही देश में शरणार्थी बन गया और अब जब कमाल की हिम्मत दिखाकर अपने पैरों पर खड़ा हो पाया है तो आप इसे हलकान कर रहे हैं। एक नॉन बैड कैरेक्टर की शह पर आप इसे इश्तिहारी मुजरिम, खूनी, डकैत और पता नहीं क्या क्या साबित कर दिखाने पर आमादा है। पॉइंट। नो सर। एसएचओ हड़बड़ाया सा जल्दी से बोला, नो सच थिंग। मायाराम चमत्कृत सा कभी किसी का तो कभी किसी का मुंह देख रहा था। उसे बड़ी शिद्दत से एहसास हो रहा था कि माहौल बड़ी तेजी से विमल के हक में तब्दील होता जा रहा था। अब मैं अपने कपड़े उतारूं? विमल ने मासूमियत से बोला। वो किस लिए? शुक्ला हैरानी से बोला। ये मेरी छाती पर कोई खास जख्म का निशान तलाशना चाहते हैं। अरे, जिसके सीने में उग्रवादियों ने स्टिलेटो उतारा होगा वो जख्मी तो होगा ही। जख्मी होगा तो पीछे जख्म का निशान भी रहेगा। उसे एसएचओ साहब को क्यों दिखाना चाहते हो? मैं नहीं दिखाना चाहता, ये देखना चाहते हैं। क्यों भला? वो वो क्या है कि एसएचओ अनिश्चित भाव से बोला, जाने दीजिए, अब जरूरत नहीं। अब जरूरत नहीं, मायाराम भौचक्का सा बोला, लेकिन वो इसके खिलाफ एक पुख्ता सबूत है जो ये साबित करेगा कि ये सोहल है। शटअप साहब, आप इन लोगों की बातों में आ रहे हैं। आपको बहकाया जा रहा है। जब ये खुद कबूल करता है कि इसकी छाती पर जख्म का वैसा निशान है तो। हवलदार हवलदार दौड़ता हुआ उस कमरे में दाखिल हुआ, इसे ले जाकर लॉक अप में बंद कर दो। अपाहिज होते हुए भी चीखते चिल्लाते मायाराम को काबू में करने के लिए एक और हवलदार बुलाना पड़ा। ये मैं पीछे शुक्ला एक रजिस्टर एसएचओ को पेश करता हुआ बोला, कॉल का अटेंडेंस रिकॉर्ड साथ लाया था, अब उसकी जरूरत नहीं, फिर भी देख लीजिए जरा, मैं एक निगाह डालना चाहता हूँ, जनकराज व्यग्र भाव से बोला। एसएचओ ने अचरज से जनकराज की तरफ देखा और सहमति में सिर हिला दिया।
जनकराज ने रजिस्टर का मुआयना किया और फिर बोला, इसके मुताबिक पिछले हफ्ते चंद दिनों के लिए आप टूर पर थे, लेकिन सोमवार से आप ऑफिस में हाजिरी भर रहे। हाँ, विमल सशंक भाव से बोला। यानी कि दिल्ली में है। भाई, दिल्ली में होऊंगा तो ही तो दफ्तर जाके हाजिरी भर सकूंगा ना। आपकी बीवी को इस बात की खबर क्यों नहीं? आपकी बीवी का तो आज भी यही कहना है कि आप मुंबई है। क्योंकि क्योंकि मैं लौटने के बाद घर नहीं गया। वजह? क्योंकि आज ही मैंने फिर टूर पर जाना है। हैदराबाद। शुक्ला जल्दी से बोला। मेरी बीवी विमल बोला, मेरे इतने इतने दिन टूर पर रहने के खिलाफ है, लेकिन नौकरी नौकरी की ही तरह होती है, इसलिए जाना पड़ता है। मैं घर चला जाता तो इतनी जल्दी फिर वो मुझे टूर पर न चला जाने देती। क्लेश से बचने के लिए मैंने यही जाहिर करना मुनासिब समझा कि मैं मुतवातर टूर पर था, मैं मुंबई से लौटा ही नहीं था। इस दौरान कहाँ रहे आप? मेरे घर। पांडे बोला, इतवार शाम से ये मेरे यहाँ है। ओ, तो अब हमें इजाजत है? जी हाँ। एसएचओ बोला तकलीफ की माफी के साथ। कॉल को भी? शुक्ला बोला। ये भी कोई कहने की बात है। Thank you. अभिवादनों के आदान प्रदान के बाद विमल, पांडे और शुक्ला वहां से रुखसत हुए। बड़ी फसादी आदमी हो यार। थाने से दूर पार्किंग में पहुंच जाने के बाद पांडे बोला, बाल बाल बचे, मैं चलता हूँ। शुक्ला जल्दी से बोला। सर विमल बोला, स्टिलेटो वाली बात कहकर तो अपने मेरी डूबती नैया बचा ली। कैसे सूझा कहना? जब मैं वहां पहुंचा था, शुक्ला धीरे से बोला, तो भीतर बहुत जोर शोर से ये चर्चा चल रहा था कि तुम्हारी छाती में कोई सुए के जख्म का निशान होना चाहिए था जो कि तुम्हें कोई और शख्स साबित कर सकता था। मुझे एहसास हुआ कि उसकी जवाबदेही तुम्हें भारी पड़ा रही थी, लिहाजा मैंने स्टिलेटो वाली बात कही। कमाल कर दिया शुक्ला। पांडे बोला, सीधे सीधे खंजर कहते तो इतना अच्छा असर न होता, सुआ कहते तो बेड़ा ही गर्क था। मैं चलता हूँ, मेरे लिए ऐसी बातों की ज्यादा जानकारी ठीक नहीं। कभी कभी अज्ञान भी वरदान होता है। कौन, तुम्हें याद है सोमवार को मैंने क्या कहा था? Yes sir.
जो मैंने कहा था, वो अब भी स्टैंड करता है। I lay my faith in the axiom that ignorance is bliss. इसलिए मैं चला। शुक्ला लंबे डग भरता अपनी कार की तरफ बढ़ गया। यहाँ ठहरना हमारे लिए भी ठीक नहीं, पांडे विमल की बाह थामता हुआ बोला। दोनों जाके पांडे की कार में सवार हुए। पांडे ने कार आगे बढ़ाई। कार थाने से काफी परे निकल गई तो पांडे ने उसे एक साइड लेन में ले जाकर रोका। सच पूछो तो पांडे संजीदगी से बोला, तुम्हारा अब दिल्ली में ही बने रहना ठीक नहीं। वक्ती तौर पर मेरी पोस्ट और शुक्ला के सोशल स्टेटस का रौब उन पुलिस वालों पर गालिब हो गया है, लेकिन बात खत्म नहीं हो गई है। वो आदमी मायाराम चुप नहीं रहने वाला। वो फंसा हुआ है। उसके पास खोने के लिए कुछ नहीं ही has nothing to lose. Understand? Vimal ने सहमति में सिर हिलाया। वो जाती तौर पर तुम्हारे खिलाफ है, तुमसे बदला उतारना चाहता है, इसलिए उसकी ये तोता रटत बंद नहीं होने वाली की गैलेक्सी का कथित अकाउंटेंट अरविंद कौल असल में सोहल है। उसकी बात को कोई माने या न माने, लेकिन उसका प्रचार भी तुम्हारे लिए घातक है। तुम्हारे बारे में कोई बारीकी जांच हुई? किसके द्वारा? पुलिस के द्वारा या प्रेस के द्वारा? कोई खुराफाती रिपोर्टर भी किसी सेशन स्टोरी की संभावना में तुम्हारी बीती जिंदगी के ये उधेड़ने की कोशिश कर सकता है। मेरी? सोहल की? कौल की पहले। ओ, ऐसा हुआ तो न तुम्हारी सोपोर के विस्थापित शरणार्थी वाली स्टोरी स्टैंड करेगी और न तुम्हारी गैलेक्सी की बाई प्रॉक्सी मुलाजमत वाली स्टोरी स्टैंड करेगी। कोई और गहरा उतरा तो ये गड़ा मुर्दा भी खोद निकालेगा कि असली खबरदार शहरी पिपलोनिया नहीं, तुम थे। एक बार तुम शक के दायरे में आ गए तो पुलिस सुने या न सुने, प्रेस जरूर मायाराम की हाल दुहाई को कान देने लगेगी। फिर पुलिस को मजबूरन तुम्हारे बारे में फिर से गौर करना पड़ेगा। हूँ। वो आदमी सजायाफ्ता मुजरिम है। उसका जो पिछला मेजर गुनाह है, जिसकी कि उसे सजा मिलना अभी बाकी है, वो अमृतसर वाली डकैती है, जिसका इकबाल मौजूदा हालात में वो कर करता है, कर चुका है। अपने साथ मेरा सोहल का नाम भी जोड़ चुका है।
फिर तो तुम्हारे पर पुलिस की फिर से नजरेनायत होना महज वक्त की बात है। मायाराम को फिट करने के लिए ये लोग पंजाब पुलिस से उस डकैती की केस हिस्ट्री जरूर मंगाएंगे। उस फाइल में मायाराम के साथ साथ तुम्हारी उंगलियों के निशान भी उपलब्ध हैं, जिनको पंजाब पुलिस पहले ही बाकायदा आइडेंटिफाई कर चुकी है। तुम्हारी उंगलियों के निशान सात राज्यों की पुलिस के पास है। सात के पास ही है ना? हाँ। यूपी, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली, पंजाब, गोवा और राजस्थान। इसमें से मुंबई के रिकॉर्ड से अपनी उंगलियों के निशान उस केशव राव भोंसले नाम के एफपी डिपार्टमेंट के हवलदार के जरिए तुमने खुद गायब करा लिए थे और यहाँ दिल्ली में तुम्हारी ये खिदमत मैंने कर दी थी। अभी भी पांच और राज्यों की पुलिस के पास तुम्हारी उंगलियों के निशान मौजूद हैं और उनमें से पंजाब पुलिस के रिकॉर्ड से वो निशान तो समझो कि बस दिल्ली पहुंचे ही पहुंचे। भाई मेरे, वो तुम्हारे खिलाफ ऐसा सबूत होगा जिसकी कोई काट न तुम निकाल पाओगे, न तुम्हारा कोई हिमायती निकाल पाएगा। आप ठीक कह रहे हैं। वो सुए के जख्म के निशान वाली बात भी तुम्हारे खिलाफ कोई कम खतरनाक नहीं थी। हैरानी है कि वो बात आज तक किसी और को न सूझी, न किसी बड़े गैंगस्टर को, न किसी पुलिस वाले को सूझी, तो मायाराम जैसे मामूली अक्ल वाले आदमी को सूझी। मानते हो न कि वो भी तुम्हारी पक्की शिनाख्त का एक जरिया है? हाँ। पीछे थाने में उसकी पालिश महज इसलिए उतर गई क्योंकि उंगलियों के निशान न मिले, क्योंकि शुक्ला ने बड़ी खूबसूरती से तरह दे दी कि सोपोर में तुम स्टिलेटो से घायल हुए थे। पीछे जो कुछ हुआ उससे तुम हमेशा के लिए बरी नहीं हो गए और सिर पर मंडराते खतरे से बाहर नहीं हो गए। यूं समझो कि इस घड़ी तुम ऐसी पतंग हो जिसे लंबी डोर के सहारे छोड़ दिया गया हुआ है, लेकिन जिसकी डोर का सिरा अभी भी पुलिस के हाथ में है। लिहाजा वो जब चाहेंगे पतंग को वापस खींच लेंगे। ठीक। मायाराम को चुप करा नहीं सकते। वो कहाँ चुप होगा अब? वो तो निश्चय किए बैठा है कि हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। सो देयर. आपकी राय में मुझे अब क्या करना चाहिए? ये भी कोई पूछने की बात है। क्या करना चाहिए?
गायब हो जाना चाहिए। वक्त रहते गायब हो जाना चाहिए। मैंने इतनी मुश्किल से दिल्ली में अपने पाँव जमाए थे। बीवी की खातिर, बच्चे की खातिर। मेरी किस्मत में तो एक कुत्ते जैसी दुरदुर करती आवारागर जिंदगी लिखी हुई है। दिली अभिलाषा थी कि इस जिंदगी की परछाई मेरी बीवी पर न पड़े, मेरे बच्चे पर न पड़े। लेकिन कहाँ होता है वो जो कि कोई सोच के रखता है। सोचे सोची न होवई जे सोची लखवार। पांडेय खामोश रहा। गुनाह के अंधड़ में खूंटे से उखड़े सोहल को आप ही ने कौल बनाकर पुनर्स्थापित करके दिखाया था। अब आप ही बताइए मैं कहाँ जाऊं? अभी ये अहम बात नहीं है कि कहाँ जाओ, अभी ये अहम बात है कि कहाँ न पाए जाओ। कहीं भी जाओ लेकिन दिल्ली से निकलो। और ये कदम जितनी जल्दी उठाओगे उतने ही फायदे में रहोगे। मेरे ऊपर सुमन की जिम्मेदारी है, उसका क्या करूं? वो जिम्मेदारी तुमने खुद ओढ़ी है। वो जवान जहान बालिग लड़की है, अपने पैरों पर खड़ी है। वो अपनी जिम्मेदारी खुद उठा लेगी। उसे कहो कि वो वापस अपने कोविल हाउसिंग सोसाइटी वाले फ्लैट में जाके रहे और पूछे जाने पर यही कहे कि उसने अपनी मर्जी से वापस शिफ्ट किया था। वजह? गैलेक्सी के ऑफिस सारे हिंदुस्तान में हैं। वो कह तुम्हारी किसी और शहर में, मसलन हैदराबाद में ही ट्रांसफर हो गई थी। अपनी नौकरी की वजह से वो तुम्हारे साथ जा नहीं सकती थी और पीछे मॉडल टाउन वाली कोठी रहने के मुकाबले में उसे अपने पुराने फ्लैट में रहना ज्यादा सेफ लगा था। ये ठीक है। शुक्ला तुम्हारे हैदराबाद जाने की बात कर रहा था। वो कह देगा कि ट्रांसफर के बाद तुम वहां रहने के लिए कोई मकान वगैरह ठीक करने गए थे और फिर पता नहीं क्या हुआ था कि लौट कर ही नहीं आए थे। हूँ। या ये कह देना कि दिल्ली का रहन सहन तुम्हें रास नहीं आया था, यहाँ नित नई परेशानियां थी, तुम्हारी बीवी तुम्हारे अक्सर टूर पर जाने से तंग थी, इसलिए तुमने वापस अपने होम टाउन सोपोर जाने का फैसला कर लिया था। आजकल विस्थापित कश्मीरी ब्राह्मण उधर वापस भी लौट रहे हैं। ये बेहतर रहेगा। लेकिन जो भी कहानी चुनो उसकी शुक्ला को खबर जरूर कर देना ताकि वो भी वो ही बात कहे। मॉडल टाउन वाली कोठी का क्या करूं? उसके तुम कानूनी मालिक हो, बेच दो। यूं कोठी बेचकर पैसा खड़ा किया होना तुम्हारी सोपोर लौट जाने वाली कहानी से मैच भी करेगा। प्रॉपर्टी बेचने में टाइम लगता है।
औने पौने में बेचना कबूल कर लोगे तो क्या टाइम लगेगा? तुमने कौन सा उसे रकम के लिए बेचना है या प्रॉफिट के लिए बेचना है? औने पौने में तो कोई ग्राहक नहीं लगेगा तो देख लेना उसे कोई प्रॉपर्टी डीलर ही खरीद लेगा। मेरे बारे में आपसे पूछ हुई तो आप क्या कहेंगे? वही जो शुक्ला कहेगा। मैं उसके टच में रहूंगा। तुम इत्मीनान रखो, हम दोनों कोई जुदा बातें नहीं कहेंगे। बहरहाल यहाँ से तो जाना ही होगा। हाँ। पत्ते की तरह डाल से टूटा, हालात की आंधी में उड़ता अब कहाँ जाकर गिरूंगा? इतना जज्बाती होने की जरूरत नहीं। ऐसी कोई तुम्हारे साथ पहली बार नहीं बीत रही। पहले जो बीतती थी मेरे साथ बीतती थी। इस बार नीलम के साथ भी, सूरज के साथ भी। मियाँ बीवी दुधमुहे बच्चे का नसीब साझा होता है। मांस से नाखून अलग नहीं किया जा सकता। विमल खामोश रहा। और फिर वो एक बहादुर इंसान की बहादुर बीवी है, सूरज शेर बच्चा है, उनकी वजह से तुम्हारी दुश्वारियों में कोई इजाफा नहीं होने वाला। पांडे ने हाथ बढ़ाकर उसका कंधा थपथपाया सो देयर। विमल का सिर स्वयं में सहमति में हिला। पांडे कुछ क्षण उसका चेहरा देखता रहा और फिर झिड़कता सा बोला, अरे ऐसी सूरमा और जांबाज कौम से ताल्लुक रखता है जो सरदार कहलाती है और फिर भी जज्बात की रौ में बह रहा है। ऐसा था तो नहीं लेना था पंगा। जब दस से पाँच की नौकरी करने वाले, मेहनत से रिजक कमाने वाले वाइट कॉलर एम्प्लाई बन गए थे तो क्यों खबरदार शहरी बन बैठे? क्यों खड़े पैर उठ के खूनियों बलात्कारियों से जूझ पड़े? क्योंकि मैं जुल्म होते नहीं देख सकता। क्योंकि मैं मजलूम की तरफ से ये सोच के आंखें नहीं बंद कर सकता कि जो बीती थी मेरे साथ नहीं बीती थी। जुल्म सहने से भी जालिम की मदद होती है। मेरा धर्म मुझे जालिम का मददगार बनने की सीख नहीं देता। तब मैंने अपने गुरुओं की सीख पर अमल किया था जो कहती है कि सूरा सो पहचानिए जो लड़े दीन के हित। मैं दीन के हित में लड़ा। मेरे भाई पहले घर में चिराग जलाते हैं, फिर मस्जिद की सुध लेते हैं। तुम्हारी प्रॉब्लम ये है कि जब तुम पर जुनून सवार होता है तो तुम घर की क्या अपनी सुध भी भूल जाते हो। इस वक्त तुम ऐसे किसी जुनून के हवाले नहीं हो, इसलिए तुम्हें नीलम की फिक्र है, सूरज की फिक्र है। देख लेना नई जगह पर अभी तुमने चार दिन चैन से नहीं गुजारे होंगे कि फिर कोई नया पंगा ले बैठोगे और फिर भूल जाओगे कि तुम्हारे पर अपनी बीवी की, अपनी औलाद की भी जिम्मेदारी है।
शायद आप ठीक कह रहे हैं। खबरदार शहरी बने सो बने, बीवी बच्चे को सोता छोड़कर वापस मुंबई क्यों खिसक गए? पिपलोनिया की मौत के बाद जब उसे खबरदार शहरी मान लिया गया था तो तुम्हारे वाली कहानी खत्म हो गई थी। फिर क्यों छलांग मारकर मुंबई पहुँच गए? वो मेरे फर्ज की पुकार थी जिसे मैं नजरअंदाज नहीं कर सकता था। जिसने पुकारा था वो कोई आपके ही जैसा मेहरबान और करीबी था। कभी आप भी पुकार कर देखना, सिर हथेली पर रखकर हाजिर होऊँगा। सिर दे दिया, पांडे उपहासपूर्ण स्वर में बोला, तो बाकी क्या बचा? बाकी सिर बचा। सिर दीने सिर रहत है, सिर राखे फिर जाए। पांडे तत्काल संजीदा हुआ। जब जो कुछ करना है जल्दी करना है। विमल कार का अपनी तरफ का दरवाजा खोलता हुआ बोला, तो वक्त बर्बाद करना बेकार है। मैं यहीं उतर रहा हूँ। कहाँ जाओगे? मॉडल टाउन जाऊंगा और कहाँ जाऊंगा? मैं छोड़ के आता हूँ। जरूरत नहीं, मैं ऑटो कर लूंगा। फिर भी बोला न, जरूरत नहीं। और फिर मैं वहां आपको साथ नहीं ले जाना चाहता। क्यों भला? क्योंकि अभी मैंने वहां भी एक कन्फ्रंटेशन से गुजरना है। किसके साथ? नीलम के साथ। Asterisk asterisk asterisk. Vimal Model Town पहुंचा। नीलम दौड़कर गले लगकर उससे मिली। उसकी पीठ थपथपाता विमल उसे दरवाजे से भीतर लाया। सूरज कहाँ है? वो बोला। सो रहा है। हमेशा सोता ही रहता है। नन्हा बच्चा सोता ही है। वो या तो भूख लगने पर उठता है या नेचर काल पर। नेचर काल? तू साली मिडिल फेल इतना फैंसी लफ्ज कहाँ से सीखी? सुमन से। और मैंने सौ बार बताया है मैं मिडिल फेल नहीं, मिडिल पास हूँ। सुमन कहाँ है? तुम अभी सीधे मुंबई से आ रहे हो? क्यों पूछती है? एक कोई खसमामखाना कहता था कि तुम कई दिनों से दिल्ली में थे। ऐसा कहीं हो सकता है? एक बात मुझे भी बता। पहले मेरी बात का तो जवाब दो। देता हूँ, पहले तू बता। क्या जानती है पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहते हैं?
मार्केट गई है। सब्जी लेने। ओ, मैं चाय बनाऊं तुम्हारे लिए? नहीं, अभी नहीं। अभी बैठ मेरे सामने। जो हुक्म, सरदार जी। शाबाश। एक बात बताओ। दो पूछ। हाँ। यानी कि पति का आधा अंग। हाँ। जो कि मैं हूं। और पति को परमेश्वर का दर्जा दिया जाता है? हाँ। कोई औरत दो जनों का आधा अंग हो सकती है। उसके दो परमेश्वर हो सकते हैं। कैसी बातें करते हो जी? ऐसा नहीं हो सकता। नहीं हो सकता। हो सकता हो तो? तो डूब मरने का मुकाम है। डूब मरने का न सही, छुपाने लायक बात तो है ही, हाँ। इसीलिए छुपाई? किसने? तुझे नहीं मालूम? कई क्षणों तक नीलम के मुंह से कुछ न फूटा। तो वो फिर वो दबे स्वर में बोली, पुलिस वाला तुम्हारी बात ठीक कहता था। विमल चुप रहा। कब से हो दिल्ली में? नीलम बोली, इतवार शाम से। घर न आने की वजह? मेरी अर्धांगिनी के सिर पर संकट था जिसे दूर करना मेरा फर्ज था। मेरे होते उसे किसी संकट का मुंह देखना पड़े, मेरी मर्दानगी पर तोहमत है। संकट दूर हुआ, मैं आ गया। ओ, यानी कि वो मुसलमान भाई अपना वादा न निभा सका। कितने अफसोस की बात है कि जो बात मुझे अपनी अर्धांगिनी से मालूम होनी चाहिए थी, एक तीसरे शख्स से मालूम हुई। एक गैर ने अपना फर्ज समझा, अपने ने अपना फर्ज न समझा। वो रोने लगी। विमल ने उसे चुप कराने की कोशिश न की। वो बात जुबान पर लाने के काबिल नहीं थी। वो रोती हुई बोली, मेरा कलेजा हिलाता था इस ख्याल से भी कि उसकी तुम्हें खबर लग सकती थी। यानी कि बात सच थी? नहीं। तू मेरी बीवी नहीं? मेरा बच्चा हरामी है। नहीं नहीं नहीं। वो बिलक कर बोली, भगवान के लिए इतना बुरा बोल न बोलो। मुझे जो कहना है कहो, सूरज को कुछ न कहो। जब तुझे कहूंगा तो सूरज को कहना जरूरी रह जाएगा। मैंने तुमसे कभी कुछ नहीं छुपाया। छुपाया कि मायाराम मुझे भगाकर लाया था। छुपाया कि चंडीगढ़ में मैं कालगल का धंधा करती थी। जब मुझे तू हर सूरत में कबूल थी तो ये बात क्यों छुपाई? इसलिए क्योंकि ये कुछ ज्यादा ही कड़ुआ सच था।
नहीं नहीं। यानी कि विमल ने मायाराम ने हासिल हुई सभी तस्वीरें उसके सामने फेंकी, ये तस्वीरें झूठी है। का कहाँ से मिली? खुद मायाराम ने दी। ओ, झूठी है ये तस्वीरें? नहीं, तस्वीरें झूठी नहीं है, लेकिन ये जो कहती जान पड़ती है वो झूठ है। इनसे जो नतीजा निकलता है वो झूठा है, गुमराह करने वाला है। इसीलिए इनका अस्तित्व तुम्हारे से छुपाना जरूरी था। छुआए रख पाती? हाँ, वो पैसे का तलबगार था। मैं एक हद तक उसे पैसा देने को तैयार थी। उसके बाद? उसके बाद या वो नहीं या मैं नहीं। तू खून कर देती उसका? हाँ। फिर तू जेल में होती, सूरज यतीम खाने में होता और मैं पागल खाने में होता। नहीं, नहीं, ऐसा कुछ न होता। मैं ऐसा न होने देती। न रोक पाती तो? वो खामोश हो गई। मैं रोक पाती। फिर वो बोली, एक निर्मल मन वाली सच्ची औरत की लाज रखते वाहेगुरु। सच्ची औरत इन तस्वीरों को झुठला रही है। सरदार जी, जो दिखाई देता है हमेशा वो ही सच नहीं होता। मैंने कहा न कि ये तस्वीरें झूठी नहीं हैं, इनसे निकलने वाला नतीजा झूठा और गुमराह करने वाला है। ऐसे पहेलियां बुझाने से बात मेरी समझ में नहीं आने वाली। ये तस्वीरें शादी की नहीं है। नहीं है, नहीं है। मायाराम की बातों में आकर मैं शादी का पाखंड करने के लिए, बल्कि यूं कहो कि तस्वीरें खिंचवाने के लिए तैयार हो गई थी। क्यों? वो मुझे भगाकर ले जा रहा था, मेरी मर्जी से मुझे भगा कर ले जा रहा था। मैं नाबालिग थी, वो मेरे से दुगनी से ज्यादा उम्र का था। बाप लगता था मेरा देखने में। कहता था इसी वजह से हिमाचल से मुंबई तक के रास्ते में जगह जगह पुलिस हमें तंग कर सकती थी और ऐसी नौबत आ सकती थी कि मुंबई तो हम क्या पहुंचते, रास्ते में ही पुलिस वाले उसे तो पीट के भगा देते या किसी फर्जी जुर्म के इल्जाम में हवालात में डाल देते और मुझे मुझे वो फिर रोने लगी। आगे बढ़, विमल बेसब्रेपन से बोला। ऐसी नौबत आने से रोकने के लिए उसने वो तरकीब की। वो मुझे ये गलत पट्टी पढ़ाने में कामयाब गया कि अगर हम झूठ मूठ की शादी की दो चार तस्वीरें खिंचवा लेते तो वो ही सबूत होती इस बात का कि हम पति पत्नी थे। मैं कर्मामारी उसकी बातों में आ गई और वो तस्वीरें खिंचवा बैठी।
बस इतनी सी बात है उन तस्वीरों के पीछे? हाँ। उन तस्वीरों की तो मुझे क्या याद रहती, मैं तो मायाराम को भी चंडीगढ़ वाली उस वारदात के बाद से कब का भूल चुकी थी जबकि पिछले महीने वो गोलीवजना प्रेत की तरह मेरे सामने आ खड़ा हुआ। ये तस्वीरें देख के मेरे छक्के छूट गए। मेरे दिल ने तब ये ही गवाही दी कि मेरे सरदार जी को इन तस्वीरों की खबर नहीं लगनी चाहिए थी। खबर लगती तो तुम कूदकर उसी नतीजे पर पहुँचते जिसका कि मुझे अंदेशा था, जिस पर कि मैं देख रही हूँ कि तुम पहुँचे हुए हो। ऊपर से मायाराम नाम का वो महारामी, महाचालाक आदमी ऐसे दीनहीन अपाहिज की तरह गिड़गिड़ाता, फरियाद करता पेश आया था कि मैं समझी थी कि वो माली इमदाद का ही अभिलाषी था, जबकि ऐसा नहीं था। वो तो बाद में मुझे पता चला कि सब उसकी चालाकी थी, ड्रामा था। एक बार उससे दबकर तब तक मैं ही ब्लैकमेल का वो सिलसिला ऐसा स्थापित कर चुकी थी कि वो शेर हो गया था। मैं समझी थी कि कुत्ते को हड्डी डालूँगी तो वो चुप हो जाएगा और फिर दुम दबा के चला जाएगा, लेकिन वो हड्डी से चुप हो जाने वाला कुत्ता न निकला। वो तो ज्यादा भौंकने लगा, काटने की धमकी देने लगा। मैंने फिर भी उसे बर्दाश्त किया। इसी वजह से दो बार मुबारक अली से पैसा लेना पड़ा। लेकिन सिलसिला काबू में आने की जगह ऐसा बिगड़ा कि बिगड़ता ही चला गया। ये ही समझ में आना बंद हो गया कि आखिर हो क्या रहा था। आखिरकार नौबत खून खराबे तक पहुँची, लेकिन फिर पता लगा था कि खून मेरे हाथों नहीं हुआ था, हो ही नहीं सकता था। घर में असली गोलियों की जगह नकली गोलियाँ मैंने रखी थी। यहाँ खुद आकर? हाँ। मैं घर होती तो? सुमन घर होती तो? उसने गौर से विमल की सूरत देखी और फिर बोली, ओ तो ये बात है। क्या बात है? वो छोकरी भी तुम्हारी तरफ थी? तुमसे मिली थी? हाँ। मुझे उस पर शक होना चाहिए था। जैसे वो ट्रंक हाथ से निकल गया बताती थी, उससे नहीं तो जैसे वो उसे थाने से वापस क्लेम कर लाई थी, उससे तो होना ही चाहिए था। उसने असहाय भाव से गर्दन हिलाई, गोलियाँ क्यों बदली? क्योंकि मुझे यकीन था कि तू रिवाल्वर लेकर खून करने चल देगी। लेकिन खून तो हुआ। वो तो है। किसने किया? तब विमल पहली बार मुस्कराया।
हे भगवान, नीलम विस्फारित नेत्रों से उसे देखती हुई बोली, तुमने? क्या नई बात है? क्या पहली बार किया? लेकिन वो आदमी मेरी आंखों के सामने तेरी इज्जत लूटने पर आमादा था, मैं उसे कैसे छोड़ देता? तुम वहां थे? हाँ। वो सारा कुचक्र ही तुम्हारा रचा हुआ था। हाँ। मेरी खातिर? हाँ। फिर भी तुम्हें यकीन था कि शादी की बाबत मायाराम जो कहता था सच था? यकीन अपनी जगह था और अपनी भार्या के लिए मेरा फर्ज अपनी जगह था। मैंने माता वैष्णोदेवी के सामने तुझे अपनी अर्धांगिनी स्वीकार किया था, मैंने तुझे अपना आधा अंग माना था, अपने अंग की रक्षा करना मेरा फर्ज था। कोई अपनी मर्जी से अंग भंग होने नहीं दे सकता। तुमने मेरी खातिर खून किया, एक ब्लैकमेलर का, एक बलात्कारी का। मैं तेरी खातिर सौ खून कर सकता हूँ, मैं तेरी खातिर दुनिया मिटा सकता हूँ। वो फिर रोने लगी। विमल ने उसे रोने दिया। वो कहता रहा, वो कमीना मुझे पूरी तरह से विश्वास दिलाने में कामयाब हो गया था कि तेरी नादानी में ही सही उसने तेरे से शादी की थी। उन हालात में उसका वही इलाज था जो मैंने किया। मैं उसे कत्ल के झूठे इल्जाम में न फंसाता तो वो कभी मुझे शादी के वो सबूत सौंपता जो कि उसके पास थे। सबूत? इन तस्वीरों के नेगेटिव किसी पंडित उपाध्याय का जारी किया हुआ शादी का सर्टिफिकेट वो उसने तुम्हें सौंप दिए? हाँ, और मैंने नष्ट भी कर दिए। वो पंडित से झूठा सर्टिफिकेट कैसे हासिल कर पाया? तब तो ये बातें मेरी समझ से बाहर थी क्योंकि मैं बहुत छोटी थी, लेकिन अब मैं समझ सकती हूँ कि उसने क्या किया होगा। या तो रुड़जाने ने पंडित के मुंह पर चांदी का जूता मारा होगा या फिर या फिर क्या? क्या पता उस पंडित का उस सर्टिफिकेट से कुछ लेना ना ही ना हो, वो उसने खुद ही लिख लिया हो। ये कि मिडल पास वाली बात। तब पहली बार नीलम के होठों पर हंसी आई। लेकिन ऐसा नहीं था। विमल बोला, कैसा नहीं था? वो सर्टिफिकेट मायाराम ने खुद नहीं लिख लिया था। मैं तस्दीक कराई है इस बात की कि वो सर्टिफिकेट उस पंडित के ही हैंडराइटिंग में था।
फिर तो पैसे की खातिर ही ईमान बेचा खसमानखाने ने। हाँ। विमल ने नीलम की गोद में से तस्वीरें उठाई और जेब से लाइटर निकालकर उन्हें सुलगा दिया। ये तस्वीरें अब नहीं दिखाई देनी चाहिए। नीलम ने सहमति में सिर हिलाया और फिर कातर भाव से बोली, सरदार जी, अब अपनी जुबानी मुझे ये कह के तसल्ली तो दे दो कि तुम्हें मुझ पर यकीन आ गया है। मुझे सदा ही तेरे पर यकीन है, लेकिन तूने जो हरकत की, बहुत गलत की, बहुत नाजायज की। तेरी उस हरकत की वजह से ही मुझे ये सोचने पर मजबूर होना पड़ा कि शायद मायाराम की शादी वाली बात सच थी। और फिर सीधे कान पकड़ने की जगह मुझे गर्दन की तरफ से हाथ घुमाकर कान पकड़ने की विकट तरकीब सोचनी पड़ी। मैं क्या करती? खसमानखाने ने मेरे पर ऐसा एकाएक हल्ला बोला था कि मेरी मत मारी गई थी। ऊपर से मुबारक अली के आगे नाक नीची हुई। उसे वादा निभाना चाहिए था, मेरा राज राज रखना चाहिए था, तुम्हें खबर नहीं करनी चाहिए थी। जरूर करनी चाहिए थी। न करता तो मैं समझता कि जैसी अहमक तू थी, वैसा ही अहमक वो था। वो तेरे से भी ज्यादा अनपढ़ है, लेकिन सयाना निकला। एकदम सही कदम उठाया उसने। मैं उसका शुक्रगुजार हूँ और हमेशा रहूंगा। अब मेरी तरफ से मन साफ है तुम्हारा? हाँ, लेकिन मेरा वाहेगुरु जानता है कि जब पहली बार उन तस्वीरों पर मेरी निगाह पड़ी थी तो कैसे मेरा खून खौला था, कैसे मैं अंगारों पर लोटा था, कैसे मेरा दिल चाहा था कि मैं मायाराम को भी मार डालूं, तुझे भी मार डालूं और खुद भी मर जाऊं। हाय रब्बा, सूरज का न सोचा, तब न सोचा। तुम मेरे से इतनी मोहब्बत करते हो, तेरी उम्मीद से कहीं ज्यादा। नीलम के फिर आंसू बह निकले। उसने खींचकर विमल को अपने कलेजे से लगा दिया। एक बात याद रखना, आइंदा जिंदगी में काम आएगी। क्या? नीलम बोली। पॉन्ट। पति पत्नी का सुख दुख साझा होता है, उनमें कोई दुई का भेद नहीं होता, उनमें कोई पर्दादारी नहीं होती। एक जना दूसरे का पूरक होता है, इसलिए। मैं समझ गई सरदार जी, जो गलती इस बार हुई आइंदा कभी नहीं होगी। मैं माता भगवती भवानी की कसम खाकर कहती हूँ। अब तुम भी मेरे दिल की तसल्ली के लिए एक बार दो लफ्ज कह दो। कौन से?
खता माफ। ठीक है, माफ। नीलम ने और कसकर विमल को अपने साथ लिपटा लिया। तभी पीछे हल्की सी आहट हुई। दोनों ने घूमकर देखा। दरवाजे पर सब्जी के दो झोले उठाए सुमन खड़ी थी। मैंने कुछ नहीं देखा। वो हंसती हुई बोली, मेरी आंखें बंद हैं। बंद ही रख। नीलम मुदित मन से बोली, खोली तो खून कर दूंगी। जो हुक्म। विमल ने जबरन उसे अपने से अलग किया और धीरे से बोला, अभी दुश्वारियों की मुकम्मल दास्तान खत्म नहीं हो गई। हम गुनाहगार बंदों के वाहेगुरु के दरबार में अभी बहु इम्तिहान बाकी है। अभी और भी? नीलम के मुंह से निकला। हाँ। अब क्या हुआ? अब इस शहर से हमारा दाना पानी उठ गया। समझ लए नीड नष्ट हो गया और एक नए नीड के निर्माण की जिम्मेदारी हमारे ऊपर आ पड़ी। हाय राम, अब क्या हुआ? विमल बताने लगा। समाप्त।